Hello everyone, a very good evening. Am I audible and visible? Good evening everyone, कैसे हैं आप सभी? सो, उस पर्सपेक्टिव से लेक्चर डिजाइन किया है। Footprints Without Feet के चैप्टर और First Flight के चैप्टर आपके सामने लिखे हुए हैं। जितने भी चैप्टर रेड से हैं वो कट चुके हैं, ग्रीन वाले चैप्टर्स जो हैं उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको कराने वाली हूं। सो, हमेशा हम लोग लेटर टू गॉड से शुरू करते हैं, बट इस बार ही हम लोग उल्टा शुरू करेंगे। उल्टा मतलब पहले दो चैप्टर मैं आपको नीचे के कराऊंगी क्योंकि ये आपके हाफ ईयरली में भी नहीं आए थे, है ना, और फिर मैं आपको लेटर टू गॉड से कराऊंगी। समझ में आया, मगज में आ गया सभी के? शुरू करें? हाँ जी, यस और नो? चलो जी, बहुत बढ़िया। सो, मुझे लग रहा है कि हमें शुरू अब कर देना चाहिए, ठीक है। तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, क्लास बोरिंग लग रहा है, नींद आ रहा है, ये आ रहा है, वो आ रहा है, वो सब मत बोलना क्योंकि सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, एमसीक्यू नहीं है। जो आपको पेपर में लिख कर आना है वो मैं आपको कराने वाली हूँ, तो एक एक क्वेश्चन को समझना आपका मोटिव होना चाहिए कि मैम क्या समझा रही है। Okay, all right, so let's start with the chapter Madam Ride the Bus. So first question is, why was Valli amazed to hear herself a child? जब वल्ली को बच्चा बच्चा करके बुलाया जा रहा था तो वो इतनी शॉक्ड क्यों हो गई, इतनी ज्यादा अमेज क्यों हो गई, ये आप लोगों को यहाँ पर बताना है। अच्छा, ये सारे के सारे क्वेश्चंस की जो पीडीएफ है आपको आज रात तक ही टेलीग्राम पर मैं दे दूंगी। सो, जिन बच्चों ने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करा है वो डिस्क्रिप्शन में पहले नंबर पर लिंक है टेलीग्राम का, उसे ज्वाइन कर सकते हैं और इन क्वेश्चंस को याद कर सकते हैं। अभी के लिए वो क्वेश्चंस को समझ लें ताकि जब वो याद करे तो कम टाइम जाएगा, ठीक है। अगर जहां एक घंटा लगना है वहां आपके पंद्रह बीस मिनट ही लगेंगे और आपको बहुत जल्दी वो चीज याद हो जाएगी, ठीक है। बहुत बढ़िया अनूप शुक्ला, ये कोई शाबाशी देने की बात नहीं है बेटा कि आपने कुछ नहीं पढ़ा, आपका प्री बोर्ड है और आपको डर नहीं लग रहा। अगर मुझे नहीं पता आप क्या चाहते हैं कि मैं आपकी बेइज्जती करूं, आप ये चाहते हैं, कोई शाबाशी वाली बात नहीं है ये। अगर आपको बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा, आपने कुछ नहीं पढ़ा, कल आपका प्री बोर्ड है, आप मुकद्दर के सिकंदर हो, तो बहुत बढ़िया बात है, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया बात है। ये बात अब मुझे मत बताओ, अपने तक ही रखो। चलो, so why was Valli amazed? Valli did not consider herself a child. पहले सबसे पहले आप लिखोगे वल्ली खुद को बच्चा बिल्कुल नहीं समझती थी, खुद को कंसीडर ही नहीं कर रही थी कि वो बच्ची है। She had paid full fare of thirty पैसे, उसे लग रहा था कि उसने पूरे पैसे दिए हैं दूसरों की तरह, तो भाई मुझे बच्ची क्यों बोला जा रहा है, जैसे बड़े लोगों ने पैसे दिए वैसे ही मैंने भी पैसे दिए। अगर मैं बच्ची हूं तो मैं फ्री में ट्रैवल थोड़ी कर रही हूं, राइट और रॉन्ग। आगे उसने बोला कि uh, when elderly man called her a child and requested to sit down, she was amazed and said that there was none a child. तो जब उसको एल्डरली आदमी यानी कि एक बुजुर्ग आदमी ने, बड़े आदमी ने बोला कि बैठ जाओ तुम्हें लग जाएगी बच्चा या बेटा, तो वो बहुत ज्यादा शॉक्ड हो गई और उसने बोला यहाँ पर बच्चा कोई भी नहीं है, मैं एक बड़ी हूं और मैंने भी अपना फेयर कंप्लीट दिया है। ठीक है, next is what was Valli's deepest desire. Valli का डीपेस्ट डिजायर क्या था, ये आप लोगों को इस चैप्टर के अंदर बहुत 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 अच्छे से पता होना चाहिए। यार मुझे एक सेकंड देना, ये जैकेट मुझे सही में बहुत परेशान कर रही है। Give me one second. All right, चलो सो आगे बढ़ते हैं। What was Valli's deepest desire? अब वल्ली का डीपेस्ट डिजायर क्या था, वो क्या पूरा करना चाहती थी, ये अपने को बताना है। सो, आप सबसे पहले बोलोगे कि भाई वल्ली एक आठ साल की बच्ची है, she is an eight year old girl and she had listened to people who had traveled by bus and had gathered some details about the trip. अब उसने देखा लोगों को आते जाते बस से, उसने उनकी बातें भी सुनी है ना कि भाई ये लोग आ, कितने पैसे में आ रहे हैं, कितनी दूर है टाउन, सारी इंफॉर्मेशन बच्चों उसने कहीं ना कहीं गैदर अप करी एंड यहीं से उसके मन में एक डिजायर आया to undertake a bus ride, कि मुझे बस में घूमना है, मुझे बस पे राइड करना है। गॉट इट एवरीवन? एक बार सारे बच्चे बता दो समझ में आया, यस और नो, जल्दी बताओ। ठीक है बेटा दिव्यांश ओझा, अभी मैं जो पढ़ा रही हूँ ना उस पर फोकस किया करो। अभी फिलहाल तो मैं तुम्हारे क्वेश्चन का आंसर कर रही हूँ मेरी जान, पर मैंने हमेशा बोला है अगर जो मैं पढ़ा रही हूँ उससे अलग आपका कोई क्वेश्चन है, अभी मैं मैडम राइड द बस पढ़ा रही हूँ, आप पूछ रहे हो भोली का क्वेश्चन, ठीक है, तो आपका अगर ऐसा कोई क्वेश्चन होता है ना तो लास्ट तक वेट किया करो, स्पैम मत किया करो एक ही कमेंट, वो बहुत इरिटेटिंग लगता है, ऐसा लगता है आप सुन भी नहीं रहे हो मैं क्या बोल रही हूँ, बस अपना कॉपी पेस्ट कर रहे हो, ठीक है, क्योंकि आपकी मेहनत नहीं जाती कॉपी पेस्ट करने में। सो, भोली को पूरे चैप्टर में भोली बोला गया है, लास्ट में सुलेखा क्यों बोला गया है, क्योंकि लास्ट में उसने अपने लिए एक स्टैंड लिया है, है ना, लास्ट में उसने खुद को एज अ कॉन्फिडेंट लड़की दिखाया है कि हाँ भाई मेरे पास भी एक आवाज है और अगर मेरे साथ गलत होगा तो मैं वो आवाज उठा सकती हूँ। तो उसने सीख लिया है कि कैसे उसे खुद के लिए खड़ा होना है और इस सोसाइटी के खिलाफ उसको खड़ा होना है अगर उसे जरूरत पड़े तो। ठीक है, चलो next question is what details did Valli pick up about the bus journey. बस जर्नी के बारे में उसने कौन कौन सी डिटेल्स पता करी एंड वो डिटेल्स उसे कैसे पता चली ये आपको बताना है। तो सबसे पहले आप बोलोगे अबाउट द डिस्टेंस, उसने पहले ये पता करा कि भाई डिस्टेंस क्या है जो बस ट्रैवल करती है, ठीक है। उसके बाद उसने ड्यूरेशन पता करी कि कितना टाइम लगता है आने जाने में, और फेयर उसके बाद टिकट पता करी कि भाई कितनी टिकट है, कितना फेयर है, कितने पैसे मेरे लगेंगे अगर मैं आऊंगी जाऊंगी। उसके बाद शी गैदर्ड दैट इंफॉर्मेशन, कैसे गैदर करी, by hearing the conversation of others, दूसरों की कॉन्वर्जेशन सुन के उसने सारी की सारी डिटेल्स अपनी गैदर अप करी एंड उसने एक दो क्वेश्चंस भी पूछे जहां पर उसको लगा कि हाँ ये मुझे क्रॉस चेक करना चाहिए।
ठीक है? Okay Jenny, okay okay, I read your message. ठीक है, next is give examples from the text to show that Valli was a meticulous planner. यानी कि वल्ली मेटिकुलस क्या होता है, एक एक चीज पे ध्यान देना, ठीक है, बहुत ही डिटेल्ड तरीके से वल्ली ने प्लानिंग करी थी, ये हमको बताना है, ये हमको यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। Okay, so Valli was a keen observer. Keen observer मतलब हर चीज को अच्छे से ऑब्जर्व करना वल्ली के नेचर में था, वरना आप खुद ही सोचो इतनी छोटी सी बच्ची बस राइड करने कैसे जाएगी, तो वो हर चीज को अच्छे से ऑब्जर्व किया करती थी। Her desire to experience a bus ride was realized by systematic and organized planning. ऐसा नहीं है कि अरे यार मन किया चल दिया, है ना। हम में से कितने बच्चे होते हैं, आपके साथ भी हुआ होगा, आप गली के बाहर खड़े हो, दोस्त ने बोला आजा भाई चलते हैं साइड तक, आप चले गए, ऐसे बिना सोचे समझे, कहाँ जा रहा हूँ, कितना टाइम लगेगा, कैसे वापस आऊंगा, कुछ नहीं पता, बस चल रहे हैं, दोस्त ने बुला लिया, राइट। बट वल्ली ऐसी नहीं थी, उसने हर एक चीज को प्रॉपरली ऑर्गेनाइज किया, प्रॉपरली प्लान करा। ये नहीं है कि बस में घूमने का मन है तो बस आई और मैं बैठ गई और घूमने चली गई, नहीं। सो आगे, she had collected all the useful information, उसने सारी यूजफुल इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करा, ऑब्जर्व किया, प्लान करा, है ना, इंक्वायरीज करी, क्वेश्चंस करे, ड्यूरेशन के बारे में पता किया, टाइम के बारे में पता किया, फेयर के बारे में पता किया। She was focused and saved every penny. वो बहुत फोकस्ड थी कि यार मेरे को पैसे तो बचाने पड़ेंगे, है ना। और इसलिए जब वो विलेज के फेयर में भी गई, वहां पर मेले में भी गई, तो उसने वहां पे कुछ भी पैसे अपने खर्च नहीं करे। Next, how did Valli save money for her first bus journey? Valli ने पैसे कैसे सेव करे अपनी बस जर्नी के लिए? गाइस समझ में आ रहा है कि नहीं? एक बारी प्लीज मुझे कमेंट कर दो। ऑल्सो मुझे ये बता दो कितने ऐसे बच्चे हैं जिनका ध्यान है पढ़ने में, फिर हम सीधा बिल्कुल लेक्चर के एंड में ही जाकर रुकेंगे, हम अब रुकेंगे नहीं। कितने ऐसे बच्चे हैं जो जेन्युइनली ध्यान दे रहे हैं पढ़ाई में इन क्वेश्चन आंसर्स पे? वैसे तुम बोलते हो मैम क्वेश्चन आंसर करा दो, क्वेश्चन आंसर्स करा दो, और अभी मैं करा रही हूं तो तुम्हारा अपना ही चल रहा है, और अभी मैं रिप्लाई नहीं दे सकती आपके। अगर और कोई डाउट है आप प्लीज एंड तक वेट करो, ठीक है। क्लास के एंड में मैं बताऊंगी, क्योंकि अभी मैं आपको पढ़ा रही हूँ, कैमरा में देख रही हूँ, नीचे कमेंट्स को नहीं देख पा रही हूँ। अगर कमेंट्स देखूंगी तो पढ़ा नहीं पाऊंगी, ठीक है। तो थोड़ा सा एडजस्ट करो, थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करो, थोड़ा सा समझो टीचर को भी, ठीक है। चलो, सो लेट्स गो। नेक्स्ट बेटा लिखा है how did Valli save money, पैसे कैसे सेव करे ये आपको बताना है, ठीक है। To save money for her first bus journey she resisted. Resisted क्या होता है? खुद को रोकना, खुद को मना करना। उसने क्या करा, अपनी जो टेम्पटेशन थी, यानी कि जो मन में एक लालसा आ रही थी ना कि यार इस झूले पे चढ़ जाती हूँ, बैलून्स खरीद लेती हूँ, टॉयज खरीद लेती हूँ, वो सारा उसने रेजिस्ट करा, खुद पे काबू किया, खुद को रोका।
She also didn't enjoy merry go round. वो जो ऐसे गोल सा झूला होता है ना, कभी तुम लोग भी बैठे होगे, मेले में गए होगे तो, है ना, यहाँ गुड़गांव में तो फर्जी मेले लगते हैं, यहाँ पे मेले ढंग के लगते ही नहीं है भाई, बैठो वो ऊपर ले जाता है और फिर नीचे खत्म, मतलब कोई तेज ही नहीं घुमाता भाई। और जब हम छोटे थे तब हमारे घर वाले हमें मेले में लेके जाते थे भाई, तब तो क्या मजे आते थे। अब समझ नहीं पा रही हूँ मैं, हम छोटे थे इसलिए मजे आते थे, इसलिए हमें वो तेज लगता था, या जेन्युइनली वो झूला तेज होता था, ठीक है। तो यहाँ पर वो उसमें भी नहीं बैठी। And hence she collected the amount required for the bus journey. Next, आप ये कैसे बोल सकते हो कि कंडक्टर एक गुड नेचर जॉली फेलो है, यानी कि कंडक्टर का नेचर बहुत ज्यादा फ्रेंडली है, कंडक्टर बहुत ही जॉली नेचर का है, बहुत ही अच्छे नेचर का है। आप ये चीज कैसे बोल सकते हो, ये आपको बताना है, ठीक है। The conductor of the bus was a good natured fellow with pleasant manners. बहुत ही अच्छा आदमी था, इसके मैनर्स भी काफी ज्यादा अच्छे थे। तो ये दो वर्ड्स आप लोग अपने पेपर में एग्जैक्ट लिख कर आ सकते हो। इसके बाद he was concern that such a small girl was travelling. Concern मतलब चिंता, भाई उसको चिंता थी कि इतनी छोटी सी लड़की जो है वो अकेले ट्रैवल कर रही है। And took care that she was comfortably seated. और कंडक्टर ने वल्ली का पूरा ख्याल भी रखा इनडायरेक्टली कि वो अच्छे से बैठी कि नहीं, है ना, कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है। When Valli objected to being treated as a child, जब वल्ली ने ऑब्जेक्ट किया कि अरे मुझे बच्चों की तरह ट्रीटमेंट मत दो, he took it in a good spirit. वो चिढ़ा नहीं, नहीं तो बहुत सारे लोग होते चिढ़ जाते हैं, हैं अपनी ऐसी की तैसी करा हमें क्या, बट नहीं, यहाँ पर उसने ऐसा नहीं करा, उसने इसको फनी वे में लिया, उसने हंस दिया, है ना, और उसे मैडम बुलाने लगा। हिज बिहेवियर रिफ्लेक्ट्स, वो क्या क्या रिफ्लेक्ट कर रहा है उसके बिहेवियर से कि भाई बहुत ही फ्रेंडली है, बहुत ही ज्यादा अच्छा आदमी है, है ना, और उसने किसी भी चीज को गलत स्पिरिट में नहीं लिया है। Next is how did Valli react when she saw the dead cow by the road side. तो जब वल्ली ने डेड काउ, मरी हुई गाय को देखा रोड के किनारे, तो उसको कैसा फील हुआ, ये आप बच्चों को बताना है। ओके गाइस, समझ में आ रहा है? सो, आप बोलोगे when Valli saw the dead cow by the road side she became very sad. यार वो बहुत ज्यादा सैड हो गई, है ना। आप अगर कोई भी ऐसा दृश्य देखो जिससे आपकी you know mental peace disturb हो जाए तो कैसा फील होगा? She was now in pensive mood as it was shocking to see that the animal she had been laughing at just a while ago was lying in the stillness of death. वो शॉक्ड हो गई कि अभी थोड़ी देर पहले तक ये गाय हंस रही थी, दौड़ रही थी, मैं इस पे इतना हंस रही थी, मुझे इतनी हंसी आ रही थी, बट अभी वो एकदम हॉरिबल काउ लग रही है, है ना, एकदम लाइफलेस क्रिएचर, आंखें खुली हुई, खून ही खून। तो वो पूरे दृश्य से she was very much traumatized और उसके बाद वो अपनी सीट से नहीं हिली।
चलिए नेक्स्ट आते हैं बेटा सरमन एट बनारस वाले चैप्टर पे। सो सबसे पहले है who was Gautam Buddha, where and where was he born. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को याद रखना है कि Gautam Buddha was a prince. इनका जन्म एज अ प्रिंस हुआ था एंड इनका नाम था सिद्धार्थ गौतमा, ठीक है। एंड इनके पेरेंट्स ने रखा था। He was born in 563 BC in North India. He had been shielded. Shielded मतलब क्या होता है? प्रोटेक्ट। इन्हें प्रोटेक्ट करके रखा गया था क्योंकि राजघराने में इनका जन्म हुआ है ना, तो वहां के लोगों को प्रोटेक्ट करके रखा जाता था कि जितनी भी बाहर की सफरिंग्स हैं और जितने भी बाहर के दुख हैं और दर्द हैं, है ना, वो दुख और दर्द हम इन पे ना आने दें, ठीक है, जितने भी हमारे अंदर के लोग हैं हम उन पे ना आने दें। तो इन्हें पहले प्रोटेक्ट करके रखा गया था इस वर्ल्ड की सफरिंग से, बट आगे चलकर ही एंटेन्ड एनलाइटनमेंट, इन्हें मोक्ष की प्राप्ति हुई under a peepal tree and इन्होंने ट्री को नाम दे दिया ट्री ऑफ विजडम, ठीक है। Next, mention the incident which prompted Prince Siddhartha to become a beggar. तो बोला ऐसा क्या हुआ उनके साथ, ऐसा क्या उनके दिमाग में आया कि उन्होंने अपना अच्छा खासा यू नो राजगद्दी छोड़कर वो मोक्ष की तलाश में निकल पड़े, उन्होंने अपने सारे वर्ल्डली प्लेजर्स सब त्याग दिए, ऐसा क्या हुआ उनके साथ? सो, आप फिर अपना पूरा का पूरा वो जो हमारा सिनेरियो है चैप्टर का वो अपने पेपर में लिखकर आ सकते हो, ठीक है, कि भाई एक बार की बात है वो हंटिंग पे गए थे, where he came across a sick man. ये बच्चों बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे आप कौन से भी बोर्ड के हो, सीबीएसई, यूपी, जहां पर भी एनसीईआरटी, आप किसी भी बोर्ड के हो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई एक बार क्या हुआ, एक बार वो हंटिंग करने गए एंड वहां उन्हें एक सिक आदमी दिखा, यानी कि एक ऐसा आदमी जिसकी तबीयत काफी खराब थी वो दिखा, एक एजेड आदमी दिखा यानी कि एक बुढ़ा आदमी दिखा, ठीक है, और उसके बाद एक मॉन्क दिखा जो कि भिक्षा मांग रहा था, और उसके बाद एक पूरा जो डेड बॉडी को लेकर जाते हैं, है ना, वो पूरा दृश्य दिखा। Unable to understand those sufferings, क्योंकि उन्हें आज से पहले इन सफरिंग्स के बारे में पता ही नहीं, उन्हें किसी ने बताया ही नहीं, वो इसको समझ ही नहीं पा रहे। सो अनेबल टू अंडरस्टैंड उन्होंने क्या करा, ही बिकेम अ बेगर, यानी कि पूरे वर्ल्डली प्लेजर्स जो थे वो उन्होंने छोड़ दिए एंड वो स्पिरिचुअल नॉलेज की तलाश में अपना निकल पड़े। ठीक है गाइस, समझ में आया? Next, why was Kisa Gautami sad? अब इसी चैप्टर के अंदर एक औरत का जिक्र किया गया, गौतमी। याद है कि नहीं बच्चों आपको? गौतमी का जिक्र किया गया इसी चैप्टर के अंदर। What did she do in her hour of grief? जब वो सैड थी, जब वो अपसेट थी, जब वो क्लियर माइंड से नहीं सोच पा रही थी, तो उसने क्या करा, ये आपको बताना है। सो, आप बोलोगे भाई देखो Gautami was sad because her only son had died, क्योंकि उसका इकलौता जो बेटा था वो मर गया। अब भगवान ना करे किसी के भी साथ ऐसा होगा तो वो सैड तो होगा ही। In her hour of grief, अब जब वो ट्रॉमेटाइज थी उसने क्या करा, she went from house to house, वो एक घर से दूसरे घर जा रही है और मेडिसिन मांग रही है लोगों से कि कोई तो मुझे ऐसी दवा दे दो जो क्या कर दे, क्योर कर दे, ठीक कर दे। She had become selfish in wanting her son back. ठीक है, वो बहुत ज्यादा अंधी हो गई, सेल्फिश हो गई, सारी चीजें देख ही नहीं पा रही है, उसे बस अपना बेटा वापस चाहिए।
नेक्स्ट, बुद्धा क्या चाहते थे, गौतमी क्या समझे? सो आप बोलोगे Buddha wanted Gautami to understand that death is common to all. वो चाहते थे कि वो इसको समझा पाए कि डेथ तो सबके लिए ही है, ये कॉमन चीज है क्योंकि हम मॉर्टल हैं और हम बच नहीं सकते चाहकर भी। ये एक ऐसी चीज है जो हमारे हाथ में नहीं है, कब होगी कैसे होगी, हम इससे बच नहीं सकते। And no one could avoid dying, no one can save their relatives, और ना ही हम हमारे चाहने वालों को बचा के रख सकते हैं। So the wise do not grieve, so जो समझदार लोग हैं वो शॉक नहीं करते, वो इस ट्रुथ को एक्सेप्ट करते हैं। ठीक है, next, Kisa Gautami again goes from house to house after she speaks with Buddha. अब बोला है दूसरी बार वो फिर से एक घर से दूसरे घर जाती है, ऐसा वो क्यों कर रही है? दूसरी बार भी वो एक घर से दूसरे घर में क्यों जा रही है, ये आपको बताना है। सो, आप बोलोगे भाई एक घर से दूसरे घर वो जा रही है to bring some mustard seeds. अब लॉर्ड बुद्ध ने उसको कंडीशन दिया है कि मैं तेरे बेटे को बिल्कुल ठीक कर दूंगा, बट मेरी ये कंडीशन है कि तू जाकर मस्टर्ड सीड्स लेकर आ। अगर तू ये फुलफिल कर देती है, और मस्टर्ड सीड्स होनी चाहिए कहां से, ऐसे घर से जहां पर किसी की डेथ ना हुई हो, राइट। सो आप बोलोगे to bring some mustard seeds where no death had taken place, जहां पर कभी किसी की डेथ, कभी किसी की मृत्यु ना हुई हो। As asked by Buddha to cure her son, but she was unable to find such a house. But ऐसा घर उसको मिलता ही नहीं है, where no death had taken place, जहां पर कोई मरा ना हो। So it made her realize, और तब उसको एहसास होता है, तब उसको रियलाइज होता है क्या, death is inevitable and that no one can deny the nature cycle, कि ये प्रकृति का नियम है, ये एक साइकिल चल रही है और हम लोग इससे चाहकर भी ना तो बच सकते हैं ना किसी को बचा सकते हैं। Clear everyone? How did Buddha teach Gautami the truth of life? तो अगेन यहां पर एक लॉन्ग आंसर में आप लोग बता सकते हो कि लॉर्ड बुद्ध ने कैसे गौतमी को यू नो जिंदगी का जो ट्रुथ है वो समझाया। सो, आप सबसे पहले यहां पर लिखोगे, देखो किसी भी आंसर को लिखने के लिए ना इंट्रोडक्शन लिखना थोड़ा सा जरूरी है, ज्यादा भी नहीं लिखना हमें क्योंकि हमसे पूछा ही नहीं है। हमें एटलीस्ट एक डेढ़ लाइन में बताना है कि भाई हम करने क्या वाले, लिखने क्या वाले हैं। ठीक है, समझ में आया? So Gautami was devastated by the death of her only son. Only लिखना जरूरी है बच्चों क्योंकि इकलौता बेटा है, ठीक है, कि भाई बहुत ज्यादा डिवेस्टेटेड थी, बहुत ज्यादा पागल हो रखी थी, एकदम अपने शौक में थी, है ना, तो बहुत ज्यादा सैड थी वो। एंड वो एक घर से दूसरे घर जा रही थी सीकिंग हेल्प, मदद मांगने। Someone directed her to Sakyamuni Buddha, किसी ने उसे लॉर्ड बुद्ध के पास भेजा, जिन्होंने बोला कि तुम हैंडफुल मतलब मुट्ठी भर के मस्टर्ड सीड, सरसों की जो सीड्स होती है वो लेकर आओ। ठीक है, अब इससे गौतमी के दिल में एक होप, एक आशा जाग गई कि अरे ये तो बड़ा आसान है, मैं ले आती हूँ। बट The condition imposed by Shakya Muni was that, condition मतलब एक शर्त रखी गई, ठीक है, कि मस्टर्ड सीड्स तो तुम ले आओगी, but seed should be from a house where people had not lost a loved one, यानी कि एक ऐसे घर से लाओ जहां पर किसी की मृत्यु ना हुई हो। सो गौतमी फ्यूटाइल सर्च, यानी कि सारी की सारी सर्च, सारी की सारी खोज उसकी बेकार हो गई, ठीक है। और उसे रियलाइज हुआ द बिटर ट्रूथ, ये जो हार्श ट्रूथ था जिंदगी का, कि sorrows are a part and parcel of life, कि अगर आप इस लाइफ में आए हो, अगर आपका जन्म हुआ है तो दुखी और सुख दोनों इस लाइफ का पार्ट है। अगर आप चाहो कि यार मेरी लाइफ में सब कुछ अच्छा होता रहे, है ना, तो ऐसा भी नहीं हो सकता। और अगर आप अगर आप सोचो यार मेरी लाइफ में तो सब बुरा ही होता है, तो ऐसा भी नहीं होता। तो अप्स एंड डाउन्स तो आएंगे ही, है ना, और ये लाइफ का पार्ट है। And one can attain peace only by acceptance. और आपको किसी भी चीज में, ये ना आप अपनी रियल लाइफ से भी कनेक्ट कर सकते हो, आपको किसी भी चीज में पीस तभी मिलेगा जब आप एक्सेप्ट कर लोगे। मान लो आपका एक बेस्ट फ्रेंड है, ठीक है, लेट्स सपोज सब लोग यस मैम बोलना, जैसे कोई कहानी सुनाता है तो हम ऐसे करते हैं ना, हम्म हम्म हम्म, तो तुम यस मैम बोलो। सो लेट्स से कि आप सभी का एक बेस्ट फ्रेंड है, ठीक है, और आपकी उससे बात नहीं हो रही, आपकी उससे लड़ाई हो गई, ठीक है, आपका ब्रेकअप हो गया, अब ना तो वो आपसे बात कर रहा है ना आप उससे बात कर रहे हो, ठीक। अब आपको आगे चल के पता चलता है कि जो आपका दुश्मन था आपके बेस्ट फ्रेंड ने उससे दोस्ती कर ली है। अब आपको हर्ट तो होगा। अब इस हर्ट में, है ना, इस एंगर में आप दो चीजें कर सकते हो। कुछ लोग होंगे जो कुछ नहीं करेंगे, बोलेंगे अरे जा यार मेरी गलती थी कि मैंने तुझे दोस्त माना। दूसरे लोग होंगे जो फोन करेंगे, सुनाएंगे उसको, हाँ भाई मिल जरा, बाहर आ, तू बाहर अपने घर से बाहर आ, मैं नीचे खड़ा हूं, आ तू बाहर आ, तूने दोस्ती की कैसे, समझ रहे हो? तो ये दो सिनेरियोज होंगे। अब क्या होगा, आपने उसको सुनाया, आप उससे लड़ने गए, उसने आपकी बेइज्जती कर दी, वापस आ गया। अब आप लोग टेंशन में रहोगे, यार मेरा बेस्ट फ्रेंड था, उसने मेरे साथ ऐसे क्यों करा, क्यों करा। आपको मेंटल पीस नहीं मिलेगा। आपको मेंटल पीस कब मिलेगा? जब आप एक्सेप्ट कर लोगे, यार कर दिया, मेरी आंखों के आगे जो है मैं उस पर बिलीव करूंगा, मैं उस पर बिलीव नहीं करूंगा जो मैं चाहता हूं मेरे दिमाग के अंदर। हम लोग क्या करते हैं, समझे अभी क्या लिखा है, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग वो चीज चाहते हैं जो हमारे दिमाग के अंदर है कि यार ये तो ऐसा बिहेव करे, काश ये मेरे से सामने से आके बात करे, है ना, काश ये मुझे ये आकर बोल दे, काश मेरे नंबर इतने आ जाएं। बट काश पे दुनिया नहीं चल रही, दुनिया चल रही है आपकी आंखों के आगे। तो आप उस चीज को एक्सेप्ट कर लोगे जो आपकी आंखों के आगे और आपको पीस मिल जाएगा। और वही चीज लॉर्ड बुद्ध बोल रहे हैं कि भाई जो आप चाहते हो वो नहीं होता लाइफ में, जो आपकी आंखों के आगे आप उसको एक्सेप्ट कर लो, एक्सेप्टेंस में ही आपको क्या मिलेंगे, सारी चीजों के आंसर्स मिलेंगे एंड आपका दिमाग पीसफुल रहेगा। गॉट इट एवरीवन, समझ में आया? चलो let's move to the next question. What lesson on death and suffering did Buddha teach Gautami in the chapter the Sermon at Banaras? Same answer है, जो अभी बताया ना सेम आंसर है, क्वेश्चन बस तुम्हें चेंज करके थोड़ा सा इधर उधर मरोड़ के दे रखा है। तो जहां जहां मैं बोलूं ना सेम आंसर है, उसको तुम लोग रीड कर लेना, क्योंकि याद तो तुम लोग पहले ही कर चुके होंगे जो मैंने पहले वाला समझाया है। मैम ये नोट्स में लिख लूं, मेरी जान मैं ये वैसे ही दे दूंगी, तुम अभी समझ लो, सुन लो, और मैं अभी तुम्हें अभी आज ही रात में ही ये स्लाइड्स telegram पे दे दूंगी, ठीक है। टेली सॉरी telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो तुम लोग ज्वाइन कर लो, पहले नंबर पर ये मैं दे दूंगी, <clears throat> ठीक है। चलो नेक्स्ट, ऑल राइट, अब आगे चलते हैं लेटर टू गो। <coughs> आज मेरे गले में कुछ कुछ रुक रुक के हो रहा है। <coughs> चलो सो चलते हैं लेटर टू गॉड पे। What was Lencho expecting from the God, what did he receive, why? Lencho को एक्सपेक्टेशन क्या थी, लेंचो को मिला क्या और क्यों मिला, ठीक है। मैम व्हाट्सएप ग्रुप में फ्रेंड्स को कैसे ऐड करवाएं? व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करवाने की जरूरत नहीं है, आप telegram का लिंक दे दो ना बेटा उन्हें। जो चीजें आपको telegram पे मिलती है वो सेम चीज शेयर मैं व्हाट्सएप पे कर देती हूँ, तो जस्ट गिव telegram वाला लिंक, ठीक है, बल्कि उस पर मैं ज्यादा एक्टिव हूँ। चलिए, सो लेंचो क्या एक्सपेक्ट कर रहा है भगवान से, उसे क्या मिलता है और उसे क्यों मिलता है, ये आपको बताना है। Lencho expected God to send him hundred pesos. वो एक्सपेक्ट कर रहा है कि मेरा भगवान मुझे हंड्रेड पेसोस देगा, हंड्रेड पेसोस देगा, ठीक है, और उसको मिलते हैं सेवेंटी पेसोस, और वो भी किसने कलेक्ट किए होते हैं, पोस्ट मास्टर ने कलेक्ट किए होते हैं through contribution made by the post office employees. ये लाइन याद कर लेना, ये लाइन लिखकर आए ना मैम ऐसे मक्खन की तरह नंबर देगी, पूछो मत, ठीक है, क्योंकि बहुत कम बच्चे लिख कर, वो ये तो लिख देते हैं कि भाई collected by post master, but बहुत कम बच्चे लिख कर आते हैं through contribution made by post office employees, कि जो पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज ने कंट्रीब्यूशन किया उसी से तो उसे पैसे गए, राइट। तो ये लाइन जरूर से याद कर लेना। Next, explain the qualities of the post office employees. अब क्या लिखा है, जो पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज हैं, जो कर्मचारी हैं, उनकी क्वालिटीज को आपको एक्सप्लेन करना है, भाई उनके अंदर क्या-क्या क्वालिटीज हैं। सो, सबसे पहले आप लोग क्या लिखोगे भाई, देखो ये ऐसे लोग हैं जो बिलीव करते हैं कि हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए, they believe in helping others, है ना। अगर आप दूसरों की मदद में बिलीव नहीं करते तो कभी लेंचो की हेल्प ना करते। दे वर काइंड, तो अब नंबर वन काइंड भी थे, हेल्प की हेल्पफुल भी थे, कॉपरेट भी किया एक दूसरे के साथ, है ना, और कंट्रीब्यूट भी किया, जितना जो कर पाया उसने उतना अपनी सैलरी का पार्ट कंट्रीब्यूट भी करा। सिर्फ किस लिए, वो लेंचो को जानते तक नहीं थे, किस लिए, to keep Lencho's faith in God alive, ताकि लेंचो का जो भगवान में श्रद्धा है, जो लेंचो का भगवान के प्रति फेथ है, वो वो जिंदा रख सके, वो अलाइव रख सके। सीधी सी बात है। They had love, concern, compassion and empathy for Lencho. ठीक है, तो ये याद कर लेना, ये सारी क्वालिटीज तुम लोग अगर पोस्ट मास्टर के बारे में पूछा जाए तो तब भी लिख कर आ सकते हो। ओके, चलो नेक्स्ट पे आ जाओ। Why would you not agree with Lencho calling them a bunch of crooks? आप लोग क्यों एग्री नहीं करोगे, क्यों सहमत नहीं करोगे कि जब लेंचो उन्हें बंच ऑफ क्रूक बुला रहा है? जैसे मैं तो सहमत नहीं करती और I know कि आप लोग भी सहमत नहीं करते क्योंकि बंच ऑफ क्रूक वो लोग नहीं थे, डिसऑनेस्ट लोग वो लोग नहीं थे। सो, आप क्या बोलोगे कि भाई Lencho was not at all justified in calling them a bunch of crook because they helped him by collecting money and understanding Lencho's unshakable faith in God. क्यों? क्योंकि उन्होंने हेल्प करा, कैसे? मनी को कलेक्ट करके, और लेंचो के श्रद्धा को समझा भी। आज की डेट में कौन किसको समझता है? पैसे लोग दस रुपए नहीं देते आज की डेट में। अगर तुम अपने घर से निकल जाओ ना और बोलो दस रुपए दे दो, तो एक दिन कोई देगा, दो नहीं देंगे तीसरे दिन। दस रुपए, जो बंदा एक लाख रुपए कमा रहा होगा ना, वो भी दस रुपए देने में झिझकेगा कि मैं इसको क्यों दूं, ठीक है। बट यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इन लोगों ने लेंचो के फेथ को समझा और उसकी हेल्प करी, ठीक है। सबने कुछ ना कुछ मनी का part as an act of charity दिया, जो अगर बंच ऑफ क्रूक होते, डिसऑनेस्ट लोग होते, तो वो कभी भी नहीं करते, ठीक है। Next, why was Lencho angry when he received the letter? Lencho को गुस्सा क्यों आया जब उसने लेटर को रिसीव किया? तो लेंचो को गुस्सा क्यों आया? So when Lencho received the letter he open the envelope. उसने पहले एनवेलप खोला और गुस्सा आया उसे ऑन काउंटिंग द मनी कि भाई मैं देखूं तो जरा कितने पैसे हैं, कितना अमाउंट है। जैसे उसने काउंट करे भैया उसको गुस्सा आना शुरू, ठीक है। There were only seventy pesos in the envelope whereas he had asked for one hundred, कि भाई मैंने तो सौ पैसे मांगे थे, मतलब सौ पेसोज मांगे थे और यहाँ पर केवल seventy, and that's the reason he was angry. क्यों नहीं आएंगे बेटा अर्जुन देव, क्यों नहीं आएंगे? अपनी मेहनत पर थोड़ा तो कॉन्फिडेंस रखो, अच्छे नंबर क्यों नहीं आएंगे, ठीक है। डरना नहीं है, जो डर गया वो पहले ही जंग में हार गया, ठीक है, वो जंग करने से पहले ही हार गया, तो डरना वरना नहीं है। Next, how did the postmaster help Lencho और what did the postmaster do to keep the faith of Lencho? Same question है। सो, ये मैंने सेम क्वेश्चन भी क्यों डाले हैं, जिनका आंसर भी मैचिंग मैचिंग है ना, वो मैंने क्यों डाला है वो मैं बता देती हूँ, आपकी रीड करने के लिए डाला है, क्योंकि एक ही क्वेश्चन को ये लोग घुमा के भी पूछ सकते हैं, स्पेशली प्री बोर्ड्स में, ठीक है। तो एक बार ही रीड कर लेना, याद तो तुम पहले कर ही लोगे जो मैं समझा रही हूँ, तो उसके बाद जब वो याद कर लिया तो ये एक बार ही रीड कर लेना, बात बन जाएगी। Next, where was Lencho's house situated, why did he sit seeing the sky? तो आप बोल सकते हो Lencho's house was situated on the crest of a low hill in the valley. एक घाटी में, क्रेस्ट क्या होता है? टॉप, एक नीची हाइट की घाटी थी, उसके टॉप पर उसका घर था, ठीक है। और पूरे दिन वो स्काई को देखने में ही उसने निकाला, because he knew that his fields needed downpour at least a shower, कि उसकी जो फील्ड्स है उन्हें बारिश की सख्त जरूरत है, एंड वो बारिश का ही वेट कर रहा था पूरे दिन बैठ के। How was Lencho's life affected by the rain? जो लेंचो की जिंदगी है वो बारिश से किस प्रकार अफेक्ट की?
सो, आप सबसे पहले बोलोगे Lencho was a hard working farmer, number one. He lived with his family on the crest of a low hill, number two. He was going to get a very good crop, number three. His field needed a downpour, बारिश की जरूरत थी, number four. The rain started, number five, बारिश शुरू भी हो गई। पांच पॉइंट याद हो गए, ठीक है। अब क्या हुआ? But within a very short time, बहुत ही कम समय में the rain turn into hailstone, बारिश के साथ साथ ओले बरसने लग गए और ओलों ने कर दिया सारा काम बेकार। It destroyed his crop completely and thus the rain affected his life badly. Got it? बेटा मत डरो ना यार, प्लीज मत डरो। Tomorrow is my pre board. बेटा डरने वाली कोई बात नहीं है, डर से क्या होगा, पढ़ाई करी है ना। अगर आपने पढ़ाई नहीं करी, ठीक है, तो फिर आप डरो, क्योंकि आपका डरना बनता है, उसमें मैं आपको कुछ नहीं कर सकती। अगर आपने पढ़ाई नहीं करी तो मैं कुछ नहीं कर सकती, देखो तो आपका डरना बनता भी है। मुझे तो लगता है भी और, और भगवान को आपको डराना चाहिए, because that's what you deserve. अगर आपने अभी तक भी नहीं पढ़ाई करी, बट अगर आपने पढ़ाई करी तो you deserve good marks, okay. तो आपको डरने की जरूरत नहीं है, कॉन्फिडेंस रखो अपने अंदर कि नहीं भाई हम कर लेंगे, हो जाएगा, ठीक है। और भगवान का नाम लो, दिमाग को पीस पे रखो, जो भी पढ़ा है उस पे विश्वास रखो, खुद पे भरोसा रखो, सबसे बड़ी बात, ठीक है। अच्छे से चीजों को रिवाइज करो और भगवान का नाम लेके पेपर दे आओ, दैट्स इट, ठीक है। मैम मेरा इंग्लिश का पेपर था, बहुत अच्छा गया, वेरी गुड दिव्या धाकड़, बहुत बढ़िया, ठीक है। कल के लिए सबसे बड़ी टिप यही है कि अपने दिमाग को, जिनके भी प्री बोर्ड वाला दिन है या जिनके भी आगे प्री बोर्ड आएंगे, इंग्लिश का प्री बोर्ड होगा, अपने दिमाग को शांत रखो। जौन सा क्वेश्चन आता है उस क्वेश्चन से करना शुरू करो ताकि थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बिल्ड हो। पेपर को देख के पैनिक नहीं करना। आप अपने सबसे बड़ी स्ट्रेंथ हो एग्जामिनेशन हॉल में। अगर आपने खुद के ही दिमाग को पैनिक फील कराया तो वो आपको क्या ही नंबर दिलवाएगा। तो इसलिए स्ट्रांग रहो। डर सबको लगता है पेपर से पहले, बट उस डर को हावी मत होने दो अपने ऊपर। That's what I would suggest, ठीक है। और मैं नहीं चाहती कि मेरे बच्चे नन्नू पुन्नू बने, इसलिए मैं तुम्हें ज्यादा और ये वो भी नहीं करती। I want you to be strong, I want you to be confident, इसलिए मैं हमेशा बोलती हूँ नहीं डरना, कुछ नहीं होगा, खुद को पॉजिटिव चीजें बोलो, ओके। चलो नेक्स्ट, लेंचो ने रेन ड्रॉप को किससे कंपेयर किया? Very important question. So Lencho compare the rain drops to new coins. He called the big drop 10 cent pieces. उसने बड़ी ड्रॉप को 10 सेंट बोला और छोटी ड्रॉप को 5 सेंट बोला। His field needed rain badly, और रेन ड्रॉप से उसकी जो होप्स थे वो बढ़ गए। बारिश हुई तो उसे लगा भाई गुड हार्वेस्ट होगा जिससे मुझे पैसे मिलेंगे, इसलिए उसने क्या करा, रेन ड्रॉप्स को कंपेयर करना शुरू करा। नेक्स्ट, Okay, what did Lencho call the rain drops? तो ये हम पढ़ चुके हैं, 10 सेंट एंड लिटिल वन को 5 सेंट्स बोला। How did he value them? तो आप बोलोगे because his fields needed the rain for a good harvest, और अगर अच्छा हार्वेस्ट होता तो उससे उसे पैसे मिलते, तो इसलिए उसने बारिश को, अगेन देख लो सेम क्वेश्चन है, बस घुमा के आपको पूछ रखा है, ठीक है। Next is why did Lencho become angry when he counted the money? Lencho को गुस्सा क्यों आया जब उसने पैसे काउंट करे? सो, आप अगेन बोल सकते हो because the money was not 100 peso. Main reason यही था कि उसने 100 पेसोज मांगे थे और पैसे थे केवल और केवल 70, 70 pesos, and that is the reason वो गुस्से में आया। Also Lencho had firm faith in God, उसके भगवान के प्रति उसका भरोसा बहुत ज्यादा था। मोर ओवर उसे पता था कि God could not make a mistake, ना तो भगवान से गलती हो सकती है, ना ही भगवान डिनाई यानी मना कर सकते हैं रिक्वेस्ट को। तो यानी कि ये पोस्ट ऑफिस वालों ने मेरे पैसे चुराए हैं और इसीलिए वो बहुत ज्यादा गुस्से में था, ठीक है। Next, in this lesson letter to God what moral value does the post master display in his behaviour? अब यहाँ पर देखो बेटा जी क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर अभी अभी मैंने आपको बताया था कि पोस्ट ऑफिस, आ, वाले जो एम्प्लॉयज है वही सेम क्वालिटीज आप पोस्ट मास्टर में भी लिख सकते हो, राइट right? जो आप पोस्ट ऑफिस, अ, एम्प्लॉयज की क्वालिटी लिख रहे हो वही आप पोस्ट मास्टर में भी लिख सकते हो। सो, यहाँ पर एक बार आप लोग रीड कर लो कि the post master first laugh looking at the letter, कि सबसे पहले इंसिडेंट हुआ कि उसने हंसना शुरू करा लेटर को देख के, but soon he became serious, but तुरंत ही इमीडिएटली वो सीरियस हो गया हँसते हँसते। He was surprised at the faith, और वो क्यों हुआ चुप? बिकॉज वो बहुत ज्यादा शॉक में था कि यार किसी का इतना फेथ भी हो सकता है भगवान के प्रति। He wanted his faith to be intact in God. वो चाहता है यार अगर काश मेरे पास भी ऐसी श्रद्धा होती। So the postmaster was a kind and compassionate fellow, number 1, बहुत ही दयालु था। उसने ट्राई करा कि लेंचो का जो फेथ है भगवान में वो, वो जगा के रखे, है ना, और उसने क्या करा, पैसों को कलेक्ट करना शुरू करा। नेक्स्ट, एम्पथेटिक था। एम्पथेटिक क्या, एक होता है सिंपथेटिक, एक होता है एम्पथेटिक। सिंपथी मतलब आपको बुरा लग रहा है किसी के साथ कुछ हुआ, एम्पथी मतलब आप फील कर पा रहे हो जो वो फील कर रहे हैं। तो वो बहुत एम्पथेटिक था, वो फील कर पा रहा था लेंचो के दुख को, तभी उसने पैसे कलेक्ट करे। नंबर 2, सॉफ्ट हार्टेड भी था। नंबर 3, गुड लीडरशिप क्वालिटीज भी थी, तभी तो उसने सारे एम्प्लॉयज से भाई पैसे यू नो कंट्रीब्यूट करा है। मान लो अच्छा लीडर ही नहीं है, है ना, तो सारे बोलेंगे भाई हम क्यों दे, तू दे दे, बट नहीं, वो एक अच्छा लीडर था, उसकी बात सभी ने मानी और सभी ने आगे बढ़कर पैसे दिए और उसने अपनी सैलरी का भी एक पार्ट कंट्रीब्यूट कहीं ना कहीं किया। तो ये सारे पॉइंट्स बेटा जी आप लोग लिख सकते हो and you are good to go. अभी तक पढ़ाया हुआ समझ में आ रहा है, यस और नो जल्दी बताओ, फिर चल रहे हैं नेल्सन मंडेला वाले चैप्टर पे।
हाँ जी, कुछ नहीं होगा यार, शेर हो तुम, मचा कर आओगे कल के पेपर में। बिल्कुल मत डरो भाई, डरना वरना नहीं है अपने को, ठीक है? कहीं नहीं डरना, तुमने सब पढ़ रखा है, ठीक है, सब आता है तुम्हें। रिलैक्स करके एकदम इस क्लास के बाद पीसफुली सोना है, बढ़िया होगा पेपर, मैं बोल रही हूँ, ट्रस्ट मी, बढ़िया होगा, ठीक है। और एक परसेंट नहीं भी होता बढ़िया, अगर तुम अपना बेस्ट देकर आते हो, बेस्ट देकर आना है, नहीं भी होता बढ़िया, कोई बात नहीं, बोर्ड एग्जाम तो है ना अभी हाथ में, प्री बोर्ड ही देने जा रहे हो ना, इन गलतियों से सीखेंगे, बोर्ड में नहीं दोहराएँगे, सिंपल। काम माइंड से पेपर देने जाओ, रिलैक्स रहो, काम रहो, सब बढ़िया होगा, ठीक है। चलो फालतू में घबराओ नहीं, आगे बढ़े, नेल्सन मंडेला पे बढ़ते हैं, चलो। Okay, so what encourage the policy of apartheid in South Africa? बात हो रही है भाई साउथ अफ्रीका में अपार्थाइड पॉलिसी कैसे बढ़ती गई, किसने एनकरेज किया इसको? तो आप बोलोगे भाई देखो, South Africa attracted the white people because of its minerals and gems. अब आपको पता है कि साउथ अफ्रीका के जो मिनरल्स एंड जेम्स है, South Africa is very rich in it, right? तो यहाँ पर क्या हुआ, जितने भी व्हाइट लोग थे, गोरे लोग थे, वो आना शुरू हुए, अट्रैक्ट होना शुरू हुए। अब वॉर हुआ, एंग्लो बोअर वॉर के बाद जो व्हाइट पीपल थे उन्होंने यहाँ के जो लोकल नेटिव ब्लैक स्किन लोग थे उन पर अपना रूल करना शुरू कर दिया, राइट? और वो अपने साथ लाए ये सिस्टम ऑफ रेशियल डोमिनेशन यानी कि अपार्थाइड, ताकि वो ब्लैक लोगों को एक्सप्लॉइट कर सके, ठीक है। Now next is what did being free mean to Mandela as a boy and as a student? Nelson Mandela के लिए फ्री होने के मायने क्या थे? एज अ बॉय उनके लिए मायने क्या था और एज अ स्टूडेंट उनके लिए मायने क्या था, ये आपको बताना है। सो एज अ बॉय आप बोलोगे बीइंग फ्री का मतलब था नेल्सन मंडेला के लिए कि वो फ्री फील्ड्स में घूम सके, है ना, छोटा बच्चा है, इधर उधर कहीं भी घूम सके, स्विम कर सके फ्रीली, है ना, विलेज में कहीं भी भाग सके, वो उनके लिए फ्रीडम था। एज अ स्टूडेंट उनके लिए फ्रीडम था, जो अभी आपके लिए फ्रीडम है कि हमें दोस्तों के साथ जाने दो, हमें नाइट आउट पे जाने दो, है ना, वही उनके लिए भी फ्रीडम था। So to stay out at night, to read what he please and to go wherever he choose was being free. अब टेंथ में 1994 साउथ अफ्रीका के लिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट दिन क्यों माना जाता है, ये आप लोगों को बताना है। सो टेंथ में 1994 इंपॉर्टेंट है साउथ अफ्रीका के लिए एज द इनॉग्रल ओथ, क्योंकि ये इनॉग्रेशन सेरेमनी हुई थी इस दिन। इस दिन नेल्सन मंडेला ने शपथ ली थी और वो बने थे फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट, है ना, एक तरीके से आजादी का दिन था उनके लिए। All right, uh, yes, so Nelson Mandela became the first black president of South Africa after three centuries of white rule. तीन सेंचुरीज तक जो गोरे लोग थे उनका यहाँ पे रूल था और उसके बाद नेल्सन मंडेला बने थे।
ठीक है। Next, what are the twin obligations? बच्चों ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आ जाता है, ठीक है। सो ट्विन ऑब्लिगेशंस क्या थे नेल्सन मंडेला के अकॉर्डिंग, ये आपको बताना है कि जो दो जिम्मेदारियों की बात की गई है ना, वो कौन सी जिम्मेदारियों की, कौन सी ऑब्लिगेशंस की बात कर रहे हैं, ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। सो आप बोलोगे <clears throat> according to Nelson Mandela every man has twin obligations. पहली towards his family, other towards his people and his country. तो कि पहली तो अपने बीवी, अपने बच्चे, अपनी फैमिली के प्रति, और दूसरी अपनी कंट्री और कंट्री के लोगों के प्रति। बट यहाँ पर बोला जा रहा है कि अपार्थाइड था ना, इस वजह से साउथ अफ्रीका में if one try to fulfil his duty, अगर कोई भी इंसान ट्राई करता था कि मैं ये दोनों रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल कर पाऊं, तो वो उसके लिए इम्पॉसिबल था, because he was ripped off with his family and home. उसे उसके घर से, उसकी फैमिली से अलग करके और देशद्रोही करार करके सड़ने के लिए छोड़ देते थे, ठीक है। बेटा भरत पुष्पा वो याद करेगा, बेटा भट्ट पुष्पा, भट्ट पुष्पा सॉरी, वो याद करेगा, है ना। आंसर लिखे लिखाए मिल रहे हैं तो याद करेगा वो। अब अगर याद भी नहीं करोगे मेरी जान तो कैसे चलेगा बताओ, कैसे हो पाएगा फिर? साइंस में भी याद करते हो ना, एसएसटी में भी याद करते हो ना, तो फिर याद करोगे। अगर बिल्कुल ही नहीं आ रहा है लास्ट मोमेंट पे अब बनाना कुछ भी, तो याद करो, और क्या करोगे बताओ। Next, what is the dream of Nelson Mandela for the future of South Africa? So Mandela dreamed that his country should be free from poverty and discrimination. उनका सपना था कि उनकी कंट्री में ना तो कोई डिस्क्रिमिनेशन हो और ना ही कोई पॉवर्टी हो, गरीबी हो। No country man should be oppressed, और किसी पे अत्याचार ना हो उसके कलर के बेसिस पे कि जस्ट बिकॉज तू काला है तो तू निकल, ऐसा नहीं होना चाहिए। He wished the sun of freedom to shine on his country forever. वो चाहते थे कि भाई हमेशा हमेशा मेरा जो देश है ना वो हमेशा आजाद रहे। What animated Mandela's life and transformed a frightened young lawyer into a bold criminal? This is very important. जब चैप्टर पढ़ा रही थी तब भी बताया था, मैराथन में भी बताया था कि ऐसा क्या हुआ कि नेल्सन मंडेला जो एक लॉयर थे, है ना, जो फॉलो करते थे लॉ को, वही एकदम लॉ के खिलाफ चले गए। So it was the desire of freedom. ये एक ही लाइन है कि भाई इच्छा, कौन सी इच्छा? अपने लोगों के लिए आजादी की इच्छा। बस इस इच्छा ने उन्हें बदल दिया, ठीक है, इस डिजायर ने उन्हें बदल दिया कि मेरे लोगों में आजादी होनी चाहिए, उन्हें सेल्फ रिस्पेक्ट जो होती है वो होनी चाहिए। एंड इसी आइडिया ने उनकी लाइफ को चेंज कर दिया। It transformed a frightened young man into a bold one. It drove a law abiding attorney to be a criminal. Criminal मतलब अब ऑब्वियसली जो व्हाइट लोग थे उनकी नजर में तो क्रिमिनल ही बन गए थे ना, अगर जो सरकार है उसके खिलाफ जाओगे तो क्रिमिनल ही करार देगी वो। So yes.
Next, what pained Nelson Mandela on becoming the president of South Africa? जब वो प्रेसिडेंट बन गए तो वो किस चीज से दुखी थे, कौन सी चीज उन्हें सता रही थी? सो, आप बोलोगे Mandela was pained by his inability to thank his comrades. Comrades मतलब साथी, जो उस फ्रीडम स्ट्रगल में उनके साथी थे, जो उनसे पहले शहीद हो चुके थे, है ना, तो वो उनको थैंक यू नहीं बोल पा रहे थे कि वो सैड है कि जिन लोगों ने अपनी जानें कुर्बान कर दी वो लोग आज यहाँ पर नहीं है हमारे साथ में ये देखने के लिए कि हमने आजादी प्राप्त कर ली, ठीक है, तो इसीलिए वो बहुत ज्यादा सैड थे। He remembered the suffering and courage. उन्हें वहाँ खड़े होके सब याद आ रहा था कि कितना सफर किया है, कितना जेल के धक्के खाए हैं, कितनी हिम्मत दिखाई उन लोगों ने, है ना, जो कि सेम कॉज यानी कि आजादी के लिए लड़े, पर वो बेचारे शहीद हो गए। Next, why did Nelson Mandela said the oppressed and oppressor are alike and are robbed of their humanity? Very important again. Nelson Mandela ने ऐसा क्यों बोला है कि जो ऑप्रेस्ड यानी कि जो अत्याचार सह रहा है और जो अत्याचार कर रहा है दोनों सेम है, ऐसा क्यों बोला गया है? सो, आप बोलोगे because the oppressed were robbed when they suffered all that that was against humanity. Oppressed मतलब जिस पे अत्याचार हो रहा है, है ना, वो तो ऑब्वियसली उसकी ह्यूमैनिटी चली गई क्योंकि उस पे इतना ज्यादा अत्याचार आप कर रहे हो, बट जो अत्याचार कर रहा है, जो ऑप्रेसर है, had to kill the good human being, उसने भी तो अपने अंदर के अच्छे इंसान को मार दिया ना, तभी तो वो अत्याचार कर पा रहा है, कोई अच्छा इंसान थोड़ी करेगा। तो इसलिए दोनों एक जैसे हैं, दोनों के अंदर से ही ह्यूमैनिटी जा चुकी है। नेक्स्ट, अब नेल्सन मंडेला ने करेज का मतलब क्या बताया और ब्रेव मैन का मतलब क्या बताया? Again this is very important question. So आप बोलोगे according to Nelson Mandela courage is not the absence of fear. अब नेल्सन मंडेला से ही सीख लो कल की एग्जाम के लिए कि एक बहादुर इंसान वो नहीं है जिसे डर नहीं लगता। वो बोल रहे डर सबको लगता है, बट ट्रायम्फ ओवर इट यानी कि विक्ट्री, जीत हासिल करनी पड़ती है हमें उस डर के ऊपर। और असल मायने में वही करेज की सही डेफिनेशन है, वही ब्रेव आदमी है, वही ब्रेव मैन है, ठीक है। Next, what Mandela meant when he simply says the sum of all those African patriots who had gone before him. So Mandela बोलते हैं कि जितने भी देशभक्त जा चुके हैं मैं उन सबको मिला के यहाँ खड़ा हूं। ऐसा उन्होंने यहाँ पर क्यों बोला? सो, वो खुद एक पैट्रियट थे, है ना, देशभक्त थे। बाकियों की तरह ही felt the need of political independence, उन्हें भी आजादी चाहिए थी एंड उन्होंने भी बहुत सारे टॉर्चर सहे, है ना। आपको कोई भी चीज आसानी से नहीं मिलती, आप नेल्सन मंडेला से ही सीख लो ना। आपको अगर हर चीज आसानी से मिल जाती है, अगर आज की डेट में आप उनके बारे में किताबों में पढ़ रहे हो, बट एक टाइम था जब उन्होंने मार खाई, एक टाइम था जब वो जेल में थे, एक टाइम था जब उन्होंने टॉर्चर सहा, एक टाइम था जब उन्होंने वो चीजें सही जो आप और मैं यहाँ खड़े होकर इमेजिन भी नहीं कर सकते, राइट। सो लाइफ उनके लिए भी डिफिकल्ट रही है।
तब हम आज उनके बारे में पढ़ पा रहे हैं। समझ रहे हो ना? तो लाइफ इज नॉट इजी, तो डर तो सबको लगेगा, बट आपको अपने डर पर जीत हासिल करनी पड़ेगी। All right, so he included three person in his list who were role model for him. Next, explain Mandela's experience of freedom as a child as an adult. तो ये आप लोग रीड करना because this is the same question but long answer में आपको दे रखा है, ठीक है, कि उनके लिए अलग-अलग स्टेज पे फ्रीडम के मायने क्या थे। Next, how did the desire for the freedom of his people change Mandela life? Again same question long में दे रखा है, एक बार इसको रीड करना, ठीक है। जो मैं समझा चुकी हूँ ना, और जो क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं वो मैं आपको बार-बार ही बता रही हूँ कि भाई ये वाला सेम क्वेश्चन है तो ये तुम लोग रिपीट करना, ठीक है। Next, how did Nelson Mandela describe the scene of inauguration? ये भी तुम लोग रीड करना, सेम चीज लिखी हुई है, पूरा का पूरा इनॉग्रेशन का सीन यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे। What happened when the young seagull dived at the fish picked up by his mother? क्या हुआ जब यंग सीगल ने एकदम से छलांग मारी, है ना, किसकी तरफ? अपनी माँ की तरफ, ठीक है। अच्छा, इतना समझ में आया? जल्दी बताओ, इज दिस क्लियर? इतना समझ में आया, यस और नो? हाँ जी everyone, can I get a yes ma'am in the comment section अगर इतना क्लियर है? Strong yes ma'am. मैम अभी पीडीएफ भेज देना बेटा, बिल्कुल अभी भेज दूँगी, जैसे ही क्लास खत्म होगी ना उसके बाद 15 से 20 मिनट के अंदर पीडीएफ आ जाएगा तुम्हें, क्योंकि मुझे थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको पीपीटी से पीडीएफ में करने में, फिर इसको व्हाट्सएप पे लेने में, फिर telegram पे देने में, ठीक है। तो 15-20 मिनट मुझे देना, क्लास के खत्म होते ही मैं भेज दूँगी, ठीक है। चलो जी, बहुत बढ़िया। अब आगे चलते हैं। When the young seagull dived at the fish, जैसे ही यंग सीगल ने क्या करा बेटा, यंग सीगल ने छलांग मारी, ठीक है, फिश की तरफ, ही fell outwards and downwards with a scream. नीचे तो कुछ था नहीं, मान लो वो इधर खड़ा है, है ना, नीचे क्या है, सी है, तो अब अगर उसने छलांग मारी, राइट, यहाँ पर उसने छलांग मारी तो नीचे तो कुछ है ही नहीं, तो कभी ऊपर जा रहा है कभी नीचे गिर रहा है। सो हिज मॉन्स्ट्रस टेरर, यानी कि एक अजीब से डर ने उसको जकड़ लिया, बहुत ज्यादा वो डर गया। बट बहुत उस जब जैसी वो गिरा, सून हिज विंग्स स्प्रेड, उसके जो पंख थे वो खुल गए, and he could feel the tips of wings cutting through the air. मान लो ये विंग है तो इसके जो टिप्स है ना उन पे हवा टच होकर जा रही थी, वो फील कर पा रहा था कि वो अब उड़ रहा है। ये ना लैंग्वेज याद कर लेना, बहुत सारे बच्चों को ना हिंदी में समझ आ जाता है, इंग्लिश में लिख नहीं पाते, तो ये लैंग्वेज याद कर लेना, थोड़े थोड़े वर्ड्स याद कर लेना, याद दिमाग में बिठा लेना कि मैं हम क्या लिख सकते हैं अच्छी इंग्लिश के लिए, क्योंकि 10वीं में बच्चों वाले इंग्लिश लिखकर नहीं आनी। Then the young seagull jumped, dive को जंप लिखाते कुछ बच्चे। Then the young seagull jumped, his wings opened and he flied. ये इंग्लिश लिखकर आओगे तो फिर नंबर भी मैडम देगी 2।
ठीक है, तो थोड़ा सा लाइंस को समझो, थोड़ा सा याद करो एंड अकॉर्डिंगली लिख कर आना जैसा लिखा है। ठीक है बेटा। Next, how did the seagull feel when his belly touch the green sea? Seagull को कैसी फीलिंग आई? पहले वो डूब रहा था, सिंक हो रहा था, बट जैसे ही उसकी बेली, जैसे ही उसके पेट ने टच कर लिया ग्रीन सी, उसको कैसी फीलिंग आई? So when the seagull's belly touch the green sea, he was scared that he would sink. उसे डर लग रहा था, भाई मैं डूब जाऊंगा। He tried to fly but could not. उसने कोशिश करी उड़ने की बट वो उड़ नहीं पाया। He was exhausted and weak due to hunger. क्योंकि वो पहले से ही 24 घंटे पहले से भूखा था, तो उसे बहुत एग्जॉस्टेड फील हो रहा था भूख के मारे, और वो नहीं उड़ पाया। Next, what did young seagull do to attract his mother attention? उसने अपनी मम्मी की अटेंशन अपनी तरफ केंद्रित करने के लिए क्या करा कि भाई कोई तो मेरी तरफ देखे। अब आप लोग भी कुछ ना कुछ तो करते ही होगे, राइट? कुछ ना कुछ तो करते ही होगे ना कि यार कोई मुझसे बात क्यों नहीं कर रहा यार घर पे, मम्मी पापा कोई तो मेरी तरफ देखो, कोई तो मुझे अटेंशन दो, कभी कभी कर लेते हो। सो, इसने क्या करा, the young seagull stood on one leg, एक पैर पे खड़ा हो गया, and pretended to be falling asleep, और ऐसे एक्टिंग कर रहा है जैसे ना सो रहा है, जैसे बड़ी गहरी नींद में, ठीक है। On the brink of the ledge, बिल्कुल लेज पे आ गया, बिल्कुल इधर आकर, ठीक है। एंड क्लोज्ड हिज आईज, आंखें बंद कर ली, हिड हिज अदर लेग, अपना एक पैर अपने पंख के नीचे छुपा लिया ताकि मेरी मम्मी को देखे कि भाई ये क्या कर रहा है और मेरी मम्मा का अटेंशन मेरी तरफ आए। Next, the young seagull was afraid of flying. Why? Young seagull को उड़ने से डर लगता था, क्यों डर लगता था ये आपको बताना है। So the young seagull was afraid of flying as it was a steep fall to the sea, क्योंकि जो उसकी लेज थी ना उसके नीचे ना समुद्र था, उसे लगता था मैं उड़ नहीं पाया ना तो सीधा नीचे चला जाऊंगा। The sea expanse was vast, obviously समुद्र बहुत ज्यादा गहरा था, बड़ा था। And he thought his wings would not support him, very important line. और उसे लगता था कि मेरे जो पंख है ना, जो मेरे विंग्स हैं, वो मुझे कभी भी सपोर्ट ही नहीं कर पाएंगे और मैं मर जाऊंगा। So he avoided to fly and preferred staying back. तो उसे लगता था यार मुझे क्यों ही फालतू में उड़ना है, मैं तो अपना यहीं पर रह कर ठीक हूँ। Next is overcoming fear is the first step to success. ये देख लो, इस कहानी से भी सीख लो। मैंने एक बारी पहले भी बोला था कि class 10th के जितने भी चैप्टर्स हैं ना, आप उससे कुछ ना कुछ सीख सकते हो, ठीक है। चाहे आप सीगल से सीख लो, चाहे आप नेल्सन मंडेला से सीख लो, दोनों ने सिखाया। नेल्सन मंडेला ने बोला है कि भाई देखो, एक इंसान जो अपने डर पे जीत हासिल करे वही एक, वही असल मायने में एक ब्रेव मैन है। ये क्या बोल रहा है? ये बोल रहा है भाई ओवरकमिंग फियर, डर सबको लगता है बट जब आप उसे ओवरकम कर लोगे ना, that is your first step to success. आपने पहला स्टेप ले लिया, भोली से सीखो। तो class 10th में इतने चैप्टर्स है कि आप इतना कुछ सीख सकते हो ना, बस पूछो मत।
समझ रहे हो? So overcoming fear is the first step to success, and how does this saying stand true in the context of the story His First Flight? Okay. The story is about a young seagull who is yet to learn to fly. Ma'am आप पागल हो। हाँ बेटा तुम्हारे प्यार में, ठीक है चलो। So the story is about a young seagull. Story एक यंग सीगल के बारे में है जो अभी भी उड़ना नहीं सीखा है। Unlike his younger brother and sister, he is unable to overcome the fear of falling down to the sea. यानी कि उसके जो भाई बहन थे, ठीक है, उनमें ये बात थी कि उन्होंने उड़ना सीख लिया था, उन्होंने अपने फियर को ओवरकम कर लिया था, बट ये जो हमारा लड़का है ये अपने फियर को ओवरकम चाह कर भी नहीं कर पा रहा था। Hence remained sitting on the cliff, और इसलिए अपनी क्लिफ पर ही बैठा रहता था। यार तुम लोग हँसते क्यों हो यार? यार अब ना मैंने ट्रोल जो करते हैं ना लोग, उन पर रिएक्ट करना थोड़ा सा कम कर दिया, मैं थोड़ा फन वे में उसको ले जाती हूँ। <laughs> पहले ना मैं गुस्सा हो जाती थी, अभी भी गुस्सा होती हूँ मैं, बट अब मैं सीख रही हूँ कि छोड़ यार, क्या ही रखा है इन सब में, क्योंकि कब तक ही आप रिएक्ट करोगे यार। तुम खुद देखो, मैं एक पचास हजार बच्चों को पढ़ा रही हूँ अपने चैनल पे, पचास साठ हजार बच्चे होने वाले हैं, तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ बच्चे मेरी लाइव क्लास में बैठे हुए हैं। उनमें से कोई एक पागल सा इंसान उठकर आता है और लिखता है कि आप ऐसे हो, आप वैसे हो, क्या फर्क पड़ेगा मेरे को यार? कुछ फर्क नहीं पड़ेगा मेरे को। माइनस वन का भी वो नहीं है ये तो परसेंटेज, मतलब क्या यार। चलो, सो या his younger siblings despite having shorter wings, अब जो उसके छोटे भाई बहन थे उनके छोटे पंख हैं, तब भी वो उड़ गए भाई साहब, बट ये नहीं उड़ पा रहा, ये अभी भी अकेले रहना चाहता है, आइसोलेशन में रहना चाहता है। अभी क्या हुआ, इसके जो पेरेंट्स थे उन्होंने भी सिंपैथी देना बंद कर दिया, ठीक है, वो रोता रहा, भूखा छोड़ दिया, भूख के मारे रोता रहा, बट उसके पेरेंट्स नहीं पिघले। Finally, the seagull undergoes a mental transformation which helps him to muster courage. Muster मतलब gather courage, ठीक है, करेज को इकट्ठा करना, समझ में आया? By flapping his wings and overcoming fear, he takes a plunge. In the process discovers his ever presented talent to fly. अब सोचो वो कभी उड़ता ही नहीं, उसे अपने टैलेंट के बारे में कभी पता चलता ही नहीं कि भाई मेरे पास भी ये टैलेंट है और मैं भी उड़ सकता हूँ, कभी उसे पता नहीं चलता कि मेरे पास भी ये पावर है, right? So hence the seagull prove that overcoming fear is important key to success. जब तक आप अपने डर के आगे बढ़ोगे नहीं, आपको सक्सेस मिलेगी नहीं। जब तक आप उस रास्ते पे निकलोगे नहीं, जब तक आप क्वेश्चन आंसर्स याद करने बैठोगे नहीं, आप पेपर में लिखकर आओगे नहीं, समझ रहे हो? जब याद कर लिया, डर लग रहा है, डर लग रहा है, डर, जिस दिन बैठ के याद कर लिया ना, उस दिन पहला स्टेप तुमने सक्सेस की तरफ चढ़ लिया, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे आ जाओ।
All right, why did the pilot decide to fly through the clouds? भाई पायलट ने क्यों डिसाइड करा कि मैं बिल्कुल क्लाउड्स के अंदर ही अपना एरोप्लेन लेकर जाऊंगा? सो, आप बोलोगे because he wanted to reach England desperately. Desperately मतलब बहुत ज्यादा बेताबी से वो चाहता था कि मैं इंग्लैंड पहुंच जाऊं, ठीक है। सो, uh, इसीलिए उसने ऐसा करा। And also he could not fly up and over the huge clouds, तो ना तो वो ऊपर से जा सकता था, तो इसलिए उसने स्ट्रेट अपना एरोप्लेन क्लाउड्स में दे दिया। Describe the sky when Dakota took off from Paris. जब डकोटा यानी कि उसका एरोप्लेन पेरिस से निकला तब मौसम कैसा था ये आपको बताना है, ठीक है। So when Dakota took off from Paris the sky was quite clear. जो स्काई था वो काफी साफ था। अगर मौसम खराब होता तो वो पहली बात निकलता ही नहीं ना, मौसम खराब था ही नहीं तभी तो वो निकला। The moon was coming up in the east, stars भी शाइन कर रहे थे, कोई बादल भी नहीं थे, क्लाइमेटिक कंडीशन भी आइडियल थी। तो ये चार पांच लाइन याद कर लो अगर कहीं पर भी लिखने आए ताकि आप लिख पाओ। नेक्स्ट पे आओ, the pilot was lost in the storm, who rescued him and how. अब इधर क्या लिखा है भाई लोग, लिखा है पायलट तो खो चुका था, है ना, वो लॉस्ट हो चुका था, उसे किसने बचाया, है ना, और कैसे बचाया। सो आप बोलोगे the pilot of the black aeroplane asked the lost pilot to follow him. तो हमें नाम नहीं पता, बट ब्लैक एरोप्लेन का जो पायलट था उसने बचाया। And the black aeroplane was flying in front of him, वो ब्लैक एरोप्लेन उसके बिल्कुल सामने उड़ रहा था, cutting the clouds and showing him the way. Then he flew down and disappeared. Following him the pilot came out of the clouds. Next, why did the pilot call the Paris control room the first time, और वो दूसरी बार कांटेक्ट क्यों नहीं कर पाया? तो सबसे पहले, सबसे पहले आप लोग लिखोगे कि पहली बार उसने कांटेक्ट करा to inform the airport authorities, बताने के लिए about his flight to England, कि I am going to England, ठीक है। उसके बाद उसने डायरेक्शन भी पूछी थी। He could not contact it the second time, दूसरी बार कांटेक्ट इसलिए नहीं कर पाया because his radio was dead due to storm, क्योंकि भाई उसका रेडियो ही नहीं चल रहा था, मतलब ऑब्वियसली सारे इंस्ट्रूमेंट्स डेड हो गए थे, तो जब सारे इंस्ट्रूमेंट्स डेड हो गए तो वो कांटेक्ट कैसे करेगा। बेटा पीपीटी दूंगी टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन देख रहे हो, क्लास चल रही है, क्लास के नीचे डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन में पहले नंबर का ही लिंक है, लिखा हुआ है for free notes join Telegram, ठीक है। Next, describe the narrator's experience as he flew the aeroplane into the storm. भाई उसका एक्सपीरियंस कैसा रहा, क्या क्या चीजें उसके साथ हुई, ये आपको यहाँ पर डिस्क्राइब करना है। सो आप बोलोगे the narrator was in hurry to reach England although he had little fuel. भाई उसके पास फ्यूल भी नहीं था इतना, तब भी ही वाज वेरी डेस्परेट कि मैं किसी तरीके से अपनी फैमिली के पास पहुंचूं। ही फेल्ट होम सिक, उसे घर की याद आ रही थी, तो इसलिए उसने रिस्क ले लिया to fly on low fuel. Suddenly he lost his contact with Paris control room, उसका कॉन्टैक्ट पूरा का पूरा खत्म हो गया।
एंड क्लाउड्स के अंदर, क्योंकि जो बादल थे वो स्ट्रॉम, तूफानी बादल थे, अब उन क्लाउड्स के अंदर everything was suddenly black and it was impossible for him to see anything. उसे कुछ भी नहीं दिख रहा था। उसका प्लेन जंप कर रहा था, ट्विस्ट कर रहा था, उसका कंपास और सारे इंस्ट्रूमेंट्स जो थे वो डेड हो गए थे। ही ट्राइड द रेडियो, वो भी डेड हो गया था। He was lost in the storm, वो पूरे तरीके से खो चुका था। और तभी just then a black aeroplane appeared, तभी एक black aeroplane out of nowhere वहां पर आ जाता है एंड वो मिस्टीरियस पायलट हमारे पायलट की हेल्प करता है। और हैरानी की बात क्या है, जल्दी बताओ, हैरानी की बात क्या है? हैरानी की बात है that the other aeroplane had no lights on its wing. जो ब्लैक एरोप्लेन था उसके विंग्स पे लाइट भी नहीं थे। सोचो, हमारे पायलट को कुछ नहीं दिख रहा बाहर का, तब भी ये वाला एरोप्लेन उसे दिखने लगा, right? So he could see other pilot face, यहां तक कि पायलट का फेस तक दिखने लगा, यहां तक कि वो जो लिफ्ट कर रहा था हैंड मेरे पीछे आओ, वो भी उसको दिखने लगा। So narrator's fuel was getting over. एक पॉइंट ऐसा आया कहानी में जब हमारे नरेटर का जो एरोप्लेन का फ्यूल था वो खत्म होने लगा, but the other pilot guided him down. But तभी जो दूसरा पायलट था उसने उसे रास्ता दिखाया नीचे रनवे का, एयरपोर्ट का, और उसके बाद पायलट और एरोप्लेन दोनों ही डिसअपियर हो गए और फिर उसको दिखाई नहीं दिए। Clear everyone? Any doubts? यार एक बारी फटाफट से यार थोड़ा चीयर अप कर दो यार अपनी मैम को, तब से गला सूख गया मेरा बोल बोल के। चलो थोड़ा सा अब तुम मोटिवेट करो यार, कम ऑन एवरीवन, तुम्हें भी थोड़ा इंपॉर्टेंट फील होगा। हाँ जी जल्दी बताओ। हेलो मैम, कल मेरा इंग्लिश का मॉडल टेस्ट है जिसमें पूरा सिलेबस आ रहा है। तो बेटा मैराथन देखो ना मेरी जान, पूरा सिलेबस करा रखा है, पूरा सिलेबस कराया है मैंने उसमें। एक बार ही हम लोग लिस्ट देख लेते हैं भैया, हमारे कितने चैप्टर्स हो गए हैं भाई लोग, ठीक है। कम ही बची है, ज्यादा लंबी क्लास नहीं बची है, कम ही क्लास बची है, दिक्कत मत लो। Footprints कल कराऊंगी, आज अभी यही करा रही हूँ। और जिनके प्री बोर्ड है कल, मैंने ऑलरेडी Footprints वाली मैराथन करा रखी है, उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस तुम्हें वहां पर भी दे दिए हैं, तो वहां से तुम लोग देख सकते हो कल के लिए। और जब कल वाली क्लास में आओगे तो वो तुम्हें बोर्ड्स में तो हेल्प करेगी, ठीक है, तो परेशान मत हो। अभी यहाँ पर देखो लेटर टू गॉड हो गया हमारा, ठीक है, लेटर टू गॉड हो गया, नेल्सन मंडेला हो गया, टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग हो गया, यहां से हमें सरमन एट बनारस हो गया, glimpses of oh madam ride the bus हो गया, ठीक है। तो हमारे हो गए total 1 2 3 4 5 chapters, right और रॉन्ग? राइट। अब हमारे पास बचे 3 chapters, diary of Anne Frank, glimpses of India, Mijbil the otter, ठीक है, ठीक है कि नहीं है?
चलो। सो एन फ्रैंक को शुरू करते हैं। Why did Anne start writing a diary? Ma'am आपने हेयर कट करवाया क्या? कितने नोटिस करते हो ना तुम। हाँ यार, मेरे भाई की शादी थी ना, तो फिर मैंने थोड़ा सा हेयर कट करवाया। अभी खैर मेरे बाल अच्छे लग नहीं रहे, बट उस दिन अच्छे लग रहे थे। चलो, so why did Anne start writing a diary? Anne Frank ने डायरी लिखना क्यों शुरू करा, ये आप लोगों को बताना है। सो, आप बोलोगे भाई देखो, वैसे तो Anne had all the loving parents, Anne के पास लविंग पेरेंट्स भी थे, बहन भी थी, बहुत सारे उसके दोस्त भी थे, मैनी फ्रेंड्स भी थे, but she had no real friend. But उसके पास कहने के लिए कोई रियल फ्रेंड नहीं था, कोई उसका असली दोस्त नहीं था। She needed someone to listen to her musing. Musing क्या होता है? थॉट्स। तो उसे कोई ऐसा चाहिए था जिसके साथ वो अपनी थॉट शेयर कर सके, जिसके साथ उसका बॉन्ड स्ट्रांग हो पाए, ठीक है। उसे कि कोई किसी ऐसे पर्सन की जरूरत थी टू शेयर हर सीक्रेट्स, जिसके साथ वो अपनी सीक्रेटिव बातें शेयर कर पाए और कन्फाइड यानी कि ट्रस्ट कर पाए। She could not feel free with her friends. तो जो भी फ्रेंड्स थे उनसे वो सिर्फ रोजमर्रा की बातें कर पाती थी, फ्री फील नहीं कर पाती थी बात करते हुए। So this prompted her to keep a diary and that was the reason उसने डिसाइड किया कि मैं डायरी लिखूंगी, ठीक है। Next, paper has more patience than people elucidate. अब ये वाला क्वेश्चन मैंने हर बार बोला है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। So according to Anne Frank, people are not always interested in listening to what you are telling them. Anne Frank के अकॉर्डिंग जो लोग होते हैं ना, वो दल बदलू होते हैं, यानी कि वो हमेशा इंटरेस्टेड नहीं होंगे उन चीजों में जो आप उनको बताना चाहते हो। कभी वो बोर हो सकते हैं या उनका मूड खराब हो सकता है या उन्हें इंटरेस्ट नहीं आएगा आपकी बातों में। सो, बट ये पेपर के साथ नहीं है। You can go on writing whatever you like as long as you want. तो पेपर अपना पेशेंस कभी भी नहीं खोता, आप पेपर पे कुछ भी लिख सकते हो और जब तक आप चाहो तब तक आप लिख सकते हो। Next, how did Anne regard her diary and what name did she give to it? तो एन अपनी डायरी को क्या पुकारने लगी? Long awaited friend in her imagination. वो अपनी डायरी को समझने लगी कि यार जिस दोस्त का मुझे इंतजार था ना, वो वाला गाना है ना, जिसका मुझे था इंतजार वो घड़ी आ गई, ऐसा कुछ करके एक गाना है, ठीक है। तो यहाँ पर एन भी अपनी डायरी को बिल्कुल, अ, यू नो जिसका वो सदियों से इंतजार कर रही थी वो वाला दोस्त मानने लगी। एंड वो केवल फैक्ट नहीं लिखना चाहती थी, वो डायरी को एक्चुअल में अपना दोस्त समझती थी। एंड उसने अपनी डायरी को नाम दिया किटी, ठीक है। Why does Anne want to keep a diary? Why does she feel she can trust diary more than people? Same question है, ट्विस्ट करके पूछा है। एन फ्रैंक को डायरी क्यों रखनी थी और उसे ऐसा क्यों लगा कि वो लोगों से ज्यादा डायरी पे ट्रस्ट कर सकती है? तो सबसे पहले आप बोलोगे she wanted to keep a diary because she felt that people change and ये सच है, ठीक है। तो उसे डायरी इसलिए रखनी थी क्योंकि उसे फील हुआ कि यार लोग तो चेंज हो जाते हैं, लोगों पे आप ट्रस्ट नहीं कर सकते। एंड बच्चों ये बिल्कुल सच बात है, आप किसी पे ट्रस्ट नहीं कर सकते। Like let me let me give you one advice, solid and clear. अगर आपको लग रहा है कोई आपका दोस्त है, कोई आपका बहुत चाहने वाला है, कोई आपका बहुत प्रिय मित्र है जिसे आप अपना समझ के सारी चीजें बता दो, ऐसा कभी मत करना अपनी लाइफ में। अपने सारे सीक्रेट्स कभी मत समझना, जो तुम्हारा बेस्ट से बेस्ट फ्रेंड हो ना उसको भी कभी मत समझना कि मैं इसको सारी चीजें बता सकता हूं। आप दुनिया में किसी को भी अपनी सारी चीजें नहीं बता सकते हो, ठीक है। नो बडी, नो मैटर वो आपके कितने भी क्लोज है, आप हंसो खाओ घूमो, बट कभी भी अपनी सारी चीजें किसी को नहीं बतानी, ठीक है। सो सेम एन फ्रैंक भी करती थी, she felt that people change and can't be trusted, but paper doesn't change. But लोग चेंज, लोग चेंज होते हैं, पेपर चेंज नहीं होता। Moreover it patiently documents one's experiences. और मोर ओवर क्या होता है, जो पेपर होता है ना वो आपके जो एक्सपीरियंस है, जो भी आपको लिखना है, पेशेंटली बैठा रहेगा, आप उस पर कुछ भी लिखो, right. So she would keep it confidential. Next, grandma had a significant place in Anne's heart, explain. क्या लिखा है? लिखा है कि ग्रैंडमा को वो बहुत प्यार करती थी, है ना। ग्रैंडमा जो उनकी थी उनका एक अलग ही जगह थी एन फ्रैंक के दिल में, वो आपको एक्सप्लेन करना है। Clear everyone? Next, so in the summer of 1941 Anne's grandma fell ill and had to have an operation. ठीक है, तो आप यहाँ पर बताओगे कि भाई देखो 1941 में जो एन की ग्रैंडमा थी वो बीमार हो गई एंड ऑपरेशन के लिए बोला गया, बट जनवरी 1942 में she died. Anne loved her grandma very much, वो अपनी ग्रैंडमा से बहुत प्यार करती थी, उन्हें बहुत याद भी करती थी। तो उसने अपने बर्थडे पर एक अपने जो केक है उसमें ग्रैंडमा के नाम का एक अलग कैंडल भी लगवाया था। Next, why does Anne want to keep a diary? Anne Frank diary रखना क्यों चाहती थी? अगेन इसे रीड करना, ठीक है, क्योंकि ये सेम क्वेश्चन है, अलग करके पूछा हुआ है। Next, what does Anne write in her first essay? अब ये इंपॉर्टेंट है, उसके जो इतने भी एसेज है ना, जो भी उसने लिखा, ठीक है, उसमें उसने क्या क्या लिखा ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, सबसे पहले बोला गया है कि उसने अपने फर्स्ट एसे में क्या लिखना, क्या लिखा ये आपको बताना है। सो, आप बोलोगे Anne wrote that talking is a student's trait. Anne ने लिखा कि भाई देखो बातें करना तो एक बच्चे का ट्रेट है, है ना, एक हैबिट है, एक गुण है। She would not keep talking under control because her mother talked a lot. और ये एक इनहेरिटेड ट्रेट है, उसने ये भी बोला अपने फर्स्ट एसे में कि मुझे ये गुण अपनी माँ से आया है, है ना, ये तो फैमिली में ही है, तो इसलिए मैं कुछ भी नहीं कर सकती, मैं अपना ट्राई कर सकती हूँ to keep it under control, but मैं इस चीज से अपना पीछा नहीं छुड़वा सकती, ठीक है। Thank you Sawant gaming, that's really sweet of you.
Next, how did Sen help Anne Frank in writing the third essay? Sen ने एन फ्रैंक की हेल्प कैसे करी थर्ड एसे लिखने में, ये आपको बताना है। So Sen was one of Anne Frank's friend, तो ये एक एन फ्रैंक की दोस्ती थी एंड उसने एन को सजेस्ट करा कि अब, अब ना तीसरा एसे ना बहुत हो गया पनिशमेंट पनिशमेंट, तीसरा एसे ना पोम के फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है, वर्ड्स के फॉर्म में लिखते हैं। She also advised her to put up the example of a swan and ducklings in it. तीसरा वाला एसे याद है ना, किस किस को याद है, जो उसने पोम लिखी थी डकलिंग्स के ऊपर, तो ये आइडिया उसकी दोस्त ने ही दिया था and the poem was really beautiful. Next, so बेटा ये लॉन्ग आंसर है, इसे तुम्हें रीड करना है। सेम पूछा गया है कि एन फ्रैंक अपनी डायरी पे ज्यादा ट्रस्ट क्यों करती थी, लोगों से ज्यादा ट्रस्ट डायरी पे क्यों करती थी। सो, इसे एक बारी रीड कर लेना, ठीक है। ये वाला मैं तुम्हें समझाती हूँ। लिखा है how did Anne respond to the punishment by Mister Keesing, what light does it throw on her nature. कि एन फ्रैंक ने रिस्पॉन्ड कैसे किया जब उसको पनिशमेंट मिली मिस्टर कीजिंग के द्वारा, तो उसने रिस्पॉन्ड कैसे करा, ठीक है, और इससे हमें उसके नेचर के बारे में क्या पता चलता है। सो, सबसे पहले आप लिख सकते हो, पहले आप बताओगे कि मिस्टर कीजिंग कौन है, एन के मैथ्स के टीचर हैं, ठीक है, और हमेशा एन फ्रैंक से एनॉय रहते हैं। क्यों रहते हैं? Because of a talkative nature, और इस कारण की वजह से उसे एक्स्ट्रा वर्क देते हैं टू राइट एन एसे। किस पे दिया एसे? अ चैटर बॉक्स पे। सबसे पहला एसे किस पर दिया था अगर कोई पूछे तो बेधड़क बोलना, क्या? अ चैटर बॉक्स पे। अब वहां पर उसने क्या अपनी टिप्पणियां दी वो भी आप बताओगे, जो मैंने आपको अभी अभी पढ़ाया कि talking is a student's trait, I would do my best to control it but I won't be able to cure it. मैं इसको खत्म नहीं कर सकती। क्यों? Because it is a inherited trait. सब बच्चे कमेंट करेंगे क्यों नहीं खत्म कर सकती एन फ्रैंक इसको, it is a inherited trait, सब लोग कमेंट करेंगे, ठीक है। अब मिस्टर कीजिंग को बहुत हंसी आई, उसके बाद उसे एक और एसे दिया गया इनकॉरिजेबल चैटर बॉक्स। इनकॉरिजेबल मतलब जिसे सुधारा ना जा सके, जिसे कुछ भी बोल लो वो कभी सुधरेगी नहीं, ठीक है। अब क्या हुआ, तीसरा उस, उनको एसे दिया। अब उसने तीसरे एसे में एक पोम लिखी, ठीक है, और पोम थी डकलिंग्स के ऊपर। सो टीचर इतने इंप्रेस हो गए दैट उन्होंने डिसाइड करा कि मैं उसे पनिश नहीं करूंगा। तो आप यहां पर बोलोगे कि एक तो हमें एन फ्रैंक की फियरलेसनेस दिखती है कि वो डरती नहीं है ना, वो क्या करती है, वो डरती नहीं। दूसरा क्रिटिकल थिंकिंग दिखती है कि भाई दिमाग है तभी तो लिख पा रही है ना, उसने दिमाग को यूज किया, just for the sake of it उसने होमवर्क नहीं करा, समझ रहे हो। क्रिएटिविटी दिखती है, ह्यूमर दिखता है, तो ये सारी क्वालिटीज हमें एन फ्रैंक के अंदर दिखती हैं। Next, what do the elders in Goa still love to remember? What are the elders in Goa nostalgic about? यार ये बार बार ही होता क्या है इसको, एक सेकेंड, ओके, चलो। सो, लिखा है कि जो गोवा के एल्डर्स हैं उन्हें कौन सी चीज याद करके यू नो मजा आता है, एंड नॉस्टैल्जिक किस चीज, नॉस्टैल्जिक क्या होता है, किसी चीज को याद करना, ठीक है, क्या वो चीज बार बार याद करते रहते हैं। सो, आप बोलोगे गुड ओल्ड पोर्चुगीज डेज, जब पोर्चुगीज लोगों का रूल था, है ना, और वो अपने साथ ब्रेड लेकर आए थे, because they were very famous for their bread. What did the bakers wear when the author was young? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। मैम कब तक क्लास चले? बेटा और पंद्रह मिनट लगा लो, ठीक है, पंद्रह मिनट और क्लास चलेगी, ठीक है। सो बेकर्स क्या पहनते थे जब ऑथर यंग थे, ठीक है, तो बेकर्स क्या पहना करते थे ये आपको बताना है। सो, पहले आप ये बोल दोगे कि पोर्चुगीज डेज, यानी कि पोर्चुगीज के जमाने में ना, जो पहले का जमाना था, बेकर्स एक पेक्यूलियर यानी कि बहुत ही स्ट्रेंज सी ड्रेस पहना करते थे जिसे कि कबाई बोलते थे। अब कबाई क्या था भाई? It was a long single piece of frock, एक फ्रॉक की तरह ड्रेस थी जो कि घुटनों तक आती थी, नीच तक आती थी, ठीक है। जब ऑथर बड़ा हुआ तो उन्होंने शर्ट और ट्राउजर पहनना शुरू कर दिया। ट्राउजर मतलब कैपरी, यानी कि जो ट्राउजर था ना वो क्या था, हाफ पैंट से लंबा था और फुल पैंट से शॉर्ट था, यानी कि नीच से थोड़ा सा और लंबा आप लगा लो, तो वो कपड़े उन्होंने पहनना शुरू कर दिए थे। Next, how did the baker attract the children? तो जो बेकर है वो बच्चों को अट्रैक्ट कैसे किया, किया करता था, किस प्रकार से अट्रैक्ट करता था, ये आपको बताना है। The baker attracted the children not by his jingle और by the loaves of bread he sold. तो एक जो जिंगलिंग साउंड होता है, जैसे मुझे याद है मेरे बचपन का, हमें ना वो वाली आइसक्रीम बहुत पसंद थी। मुझे नहीं पता आप लोग इतने लकी थे कि आपने वो एक्सपीरियंस किया है कि नहीं, बट मेरे बचपन में ना एक आइसक्रीम आती थी, उस पर कवर नहीं होता था और उसे ना हम बोलते थे दूध वाली आइसक्रीम। वो वाइट कलर की होती थी और उस पर ना सिर्फ, uh, if this is an ice cream तो इधर हल्का सा एक पेपर लगा होता था, वो किसी पैकेट के अंदर नहीं आती थी और वो इतनी, मतलब कितनी खा लो, वो इतनी टेस्टी होती थी। तो जब भी वो भैया आते थे ना, एक बेल सा होता था, जिंगलिंग सा साउंड, तो वो जैसे ही आते थे ना हमें पता चल जाता आइसक्रीम वाले भैया आ गए। अब चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो, अपने को वो आइसक्रीम खानी थी, ठीक है। तो वो तो मुझे बहुत याद आता है, मतलब भाई मैं कुछ कर दूँगी उन दिनों में वापस जाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या होता था, जिंगलिंग साउंड से नहीं आते थे बच्चे, यहाँ पर कुछ अलग स्पेशल था, ठीक है। यहाँ पर आते थे ब्रेड बैंगल्स के चक्कर में, यानी कि एक डिश आती थी ब्रेड बैंगल्स, ठीक है, ब्रेड की शेप में, डोनट जैसी शेप होती है ना, उसकी शेप में आ, कुछ चीज होती थी, तो उसको लेने के लिए आते थे, ठीक है, जो कि स्पेशली बच्चों के लिए ही बनाई जाती थी। ओके, Next, baking was considered essential in a traditional Goan village. What reason does the writer give to support his point? तो बोला गया है बेकिंग को बहुत ज्यादा असेंशियल, जरूरी माना जाता है। कहां पर? एक गोवा के गांव में। ऐसा क्यों होता है, इतना ज्यादा जरूरी क्यों माना जाता है, ये आपको बताना है। सो आप बोलोगे कि no festival in Goa is complete without bakery products. अगर आप फेस्टिवल्स की बात करो तो कोई भी फेस्टिवल गोवा में कंप्लीट नहीं है बेकरी प्रोडक्ट्स के बिना, ठीक है। सबसे पहले आप बोल दोगे चाहे वो मैरिजेस हो, एंगेजमेंट्स हो, कुछ भी हो, तो bakery products are very important. Traditional sweet bread जिसे बॉल बोला जाता है वो मैरिज गिफ्ट्स में दी जाती है। अगर आप वो गिफ्ट्स में नहीं दे रहे हो, सामने वाली पार्टी ऑफेंड भी हो सकती है, अपना रिश्ता लेकर जा भी सकती है, ठीक है। क्रिसमस में बॉलिनाज और केक्स बनाए जाते हैं। किसी भी पार्टी में ब्रेड होना बिल्कुल जरूरी है। अगर ब्रेड नहीं है मतलब वो पार्टी आपकी इनकम्प्लीट है, ठीक है। Next, even today any person with a jackfruit like physical appearance is easily compared to a baker, explain. तो चैप्टर में बोला गया अगर आज भी कोई इंसान आपको जैकफ्रूट की तरह दिख रहा है उसे बेकर बोला जाता है गोवा में, ऐसा क्यों है? सो आप बोलोगे bread making is a prosperous business. भाई सौ बात की एक बात कि बहुत अच्छा खासा धंधा है ब्रेड मेकिंग का, है ना। अब जहां पे अगर जिस चीज की डिमांड है आप वो चीज कर रहे हो तो ऑब्वियसली आप पे पैसे तो होंगे ही। तो यहाँ पर ब्रेड की बहुत डिमांड है तो जो बेकर्स है भैया उन पे बहुत ज्यादा पैसे भी हैं। The physique of the baker, तो वो जिस तरीके से दिखता है ना, मोटा ताजा खाता पीता घर का, बिल्कुल वैसे, अ, समझ जाते हैं लोग कि भाई ये बेकर ही है, इसको पैसा अच्छा आ रहा है, ये खा अच्छा रहा है। क्या ब्रेड इंपॉर्टेंट है, आपको कैसे पता, ये आपको बताना है। तो आप बोलोगे हाँ जी भाई, गोवा की लाइफ में ब्रेड बहुत इंपॉर्टेंट है, आज तक इंपॉर्टेंट है। क्यों? बिकॉज डेली लाइफ में तो काम आता ही है, बट उसके साथ साथ इंपॉर्टेंट ओकेजन जैसे एंगेजमेंट, मैरिज, क्रिसमस, फेस्टिवल्स, वो सब इनकम्प्लीट हैं अगर आप ब्रेड नहीं, ब्रेड से रिलेटेड डिशेस आप नहीं बना रहे हो, ठीक है guys. Next, baking was considered essential and profitable profession, what reason did the writer give? So यहाँ पर अगेन सेम चीज बताई गई है, एक बार आप लोग इसको रीड कर लेना, that would be very beneficial. Next is where is Coorg situated, what type of a place it is. Coorg कहां पर सिचुएटेड है और कूर्ग एक कैसी जगह है ये आपको बताना है। सो, सबसे पहले आप लिख सकते हो Coorg is situated between Mysore and the coastal town of Mangalore, ठीक है, मैसूर और कोस्टल टाउन ऑफ मैंगलोर के बीच में सिचुएटेड है। बहुत ही ब्यूटीफुल प्लेस है एंड ऐसा लगता है कि it appears as a piece of heaven drifted from the kingdom of God, कि स्वर्ग से कोई टुकड़ा निकालकर वो जमीन पे ला दिया हो, इतना खूबसूरत है हमारा कूर्ग। कूर्ग को लैंड ऑफ रोलिंग हिल्स क्यों बोला गया है ये आप लोगों को यहां पर बताना है।
So because the city is situated on the gentle sloping hills, ये आपको बोलना है, ठीक है। कहाँ पर है सिटी? हिल्स पे है। The entire area is covered with these hills. Brahmagiri hills has a panoramic view. Panoramic मतलब पूरा का पूरा कूर्ग आपको वहाँ से दिखाई देगा, ठीक है। Next, what is the story about the Kodavus people Greek descent? अब यहाँ पर देखो दो चीजें हैं, बोला जाता है यहाँ के जो लोग हैं नहीं तो वो ग्रीस से बिलोंग करते हैं, नहीं तो अरब से, है ना, नहीं तो अरब्स है वो लोग। तो यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि भाई क्यों ऐसा क्यों बोला जाता है, इनके पीछे ऐसी कौन सी स्टोरीज है जो ये बोला जाता है, ठीक है। सो आप सबसे पहले तो बोलोगे भाई देखो कुछ अलेक्जेंडर आर्मी के लोग थे, दे मूव्ड साउथ और वो यहीं पे रुक गए क्योंकि वापस जाना उन्हें पॉसिबल नहीं लगा कि अब इतनी दूर वापस जाए, इसलिए यहीं पर रुक गए, लोकल लोगों से शादी कर ली, यहीं अपना घर बसा लिया। तो एक तो ये स्टोरी है ग्रीक डिसेंट की, ठीक है। अरब्स की क्या स्टोरी है भाई, ये ना एक ड्रेस पहनते हैं, एक लॉन्ग सा ब्लैक कोट पहनते हैं, ठीक है, जिसपे ना एक वेस्ट बैंड भी होता है, इसे कूर्ग में कूपिया बोला जाता है। और ऐसी सी ही सेम ड्रेस अरब साइड लोग भी पहनते हैं जिसे कूफिया बोला जाता है। तो इसीलिए भी लोग यहाँ से सोचते हैं कि शायद यहाँ के जो पूर्वज थे वो अरब्स थे, ठीक है। नेक्स्ट, जो यहाँ के लोग हैं कूर्ग के, इनमें एक ट्रेडिशन है करेज और करेज और ब्रेवरी का, है ना। तो ये आपको इसके बारे में बताना है। यहाँ के जो लोग हैं बहुत ज्यादा करेजियस हैं, बहुत ज्यादा ब्रेव हैं, इन्हें लाइसेंस, बिना लाइसेंस गन वगैरह रखने भी अलाउ किया हुआ है। तो आप बोलोगे भाई देखो ये अपनी हाई एनर्जी के लिए जाने जाते हैं, अपनी बहादुरी के लिए जाने जाते हैं, बहुत सारे एडवेंचरस स्पोर्ट्स भी यहाँ पर होते हैं, राइट। और कूर्ग का जो रेजिमेंट है that is one of the most decorated in the Indian army. यहाँ तक कि जो पहला चीफ था इंडियन आर्मी का जनरल करियप्पा, वो भी एक कूर्गी थे। And Kodavus are the only people in India permitted to carry firearms without license. तो ये चार पाँच लाइंस हैं जो आप याद कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट, अब यहाँ पर बोला गया है कूर्ग को स्वर्ग का टुकड़ा क्यों बोला गया है। सो, जाहिर सी बात है अपनी नेचुरल ब्यूटी के लिए बोला गया है, क्योंकि हिल्स हैं, फॉरेस्ट है, कॉफी प्लांटेशन है, है ना, अलग-अलग चीजें हैं और साथ ही साथ फ्रेशनेस है, तो इसलिए इसको बोला गया है। नेक्स्ट, बायोडाइवर्सिटी ऑफ कूर्ग बतानी है, तो यहाँ पर आप लोग कुछ यू नो, एनिमल्स जो जो आपको देखने मिलते हैं वो बता सकते हो, महासीर के बारे में लिख सकते हो जो कि रिवर कावेरी में आपको मिलती है, ठीक है, स्पाइस और कॉफी प्लांटेशंस के बारे में बता सकते हो। तो ये सारी चीजें आप लोग यहाँ पर डेफिनेटली लिख सकते हो। Next is why was Rajveer excited to see the tea gardens, और यही क्वेश्चन आपको दे सकते हैं कि what made Rajveer amazed on the way, ठीक है, वो इतना ज्यादा शॉक्ड या अमेज्ड क्यों हो गया ये आपको बताना है। ऑल राइट गाइज, इतना समझ में आया? एक बारी प्लीज जल्दी बता दो।
Is this clear? यहां तक समझ में आया? Ravit Kumar ma'am class end कर दो। बेटा आप ये, ये कैसी बातें करते हो यार, आप कैसी बात करते हो बेटा रवित, ये आप, आप एक बार ही शीशे के आगे खड़े होकर ये बात करो, इसमें कुछ सेंस है? मान लो एक बात बताओ, मान लो मैं मेरे फोन में कुछ देख रही हूँ, ठीक है, और मैं थक गई हूँ, तो मैं अपना फोन बंद करके जेब में रखूंगी या जो फोन में कुछ कर रहा है उसको मैं बोलूंगी प्लीज इसे बंद करो? बताओ बेटा। बेटा मुझ-, मैं तो खत्म करूंगी ना, ताकि जो बच्चे रिकॉर्डेड देखें या जो बच्चे कल देखें परसों देखें तो पूरा तो देखें। हैं? अब 10 मिनट की क्लास में छोड़ दूं? बेटा आप अपना फोन बंद करके रख लो जेब में, बाद में देख लेना। कैसी बात करते हो? चलो सो भाई राजवीर एक्साइटेड क्यों था ये आपको बताना है। Rajveer found the view outside the train splendid. उसे भाई बहुत मजा आया, वो पहली बार असम जा रहा था एंड व्यू उसको बहुत ज्यादा अमेजिंग लग रहा था, बहुत सारी ग्रीनरी उसे दिख रही थी। It was his first visit to Assam and was fascinated by this sprawling tea gardens. इतने सारे टी गार्डन्स देखकर बहुत ज्यादा उसे अच्छा फील हो रहा था, नेचुरल ब्यूटी देखकर, राइट, बहुत उसे ज्यादा इंटरेस्ट आ रहा था। एंड जो उसका दोस्त है प्रांजल, वो बुक पढ़ रहा था डिटेक्टिव पे, क्योंकि असम उसका होम टाउन ही था, वो तो जाता रहता, तो उसे कोई इतना इंटरेस्ट नहीं था। ठीक है, नेक्स्ट व्हाट लेजेंड्स, यानी कि कौन सी ऐसी कहानियां हैं जो ओरिजिन ऑफ टी के साथ जुड़ी हुई हैं। ठीक है, ये कहानियां कौन सी हैं ये आपको बतानी है। तो सबसे पहले आप बोलोगे भाई एक चाइनीज लेजेंड है, चाइनीज कहानी है। एक बारी क्या हुआ कि, uh, once a few leaves of the twigs burning under the pot fell into the water. पानी उबल रहा था और उसमें से कुछ पत्तियां जो ऊपर थी प्लांट में वो नीचे गिर गई। अब जब उस पानी को पिया गया, it gave a delicious flavour, बहुत ही टेस्टी लगा। According to the Indian legend, अब आगे क्या हुआ भाई, एक, एक संत थे जो यू नो अपनी मेडिटेशन किया करते थे, तो उन्हें ना बहुत नींद आती थी, तो उन्होंने क्या करा, कट ऑफ हिज आईलिड्स, अपनी आईलिड्स काट दी और फेंक दी। अब जहां जहां फेंकी ना वहां वहां से क्या हुआ, टी प्लांट अपने आप ग्रो होने लग गए। So when he boiled them in water, जब उन्हें पानी में उबाल के पिया गया, इट बैनिश्ड स्लीप, उससे उनकी नींद भाग गई। तो ये कुछ कहानियां हैं चाय के बारे में कि एक्चुअल में चाय का जो ओरिजिन था वो कैसे हुआ। नेक्स्ट, अब इंडियन लेजेंड क्या है, तो सेम जो मैंने अभी आपको बताया वो सेम है, एक बार इसको तुम लोग रीड कर लेना, ठीक है। अब नेक्स्ट पे आते हैं मिजबिल द ऑटर पे, जो कि हमारा आज के लिए लास्ट चैप्टर है, ठीक है। लास्ट चैप्टर है मिजबिल द ऑटर। एक बारी हाई जोश एनर्जी में लिख दो कि ma'am I can do it, और जिनका कल बोर्ड का पेपर है उन्हें तो और जोश में लिखना चाहिए कि ma'am I can do it.
ठीक है, ताकि एक पॉजिटिविटी आए एंड श्योरली तुम्हें मिल, तुम्हें पेपर तुम्हारा बढ़िया हो। चलो अभी चलते हैं। What happened when Maxwell took Mijbil to the bathroom, what did Mijbil do two days after that? क्या हुआ जब मैक्सवेल मिजबिल को बाथरूम में लेकर गया और उसके दो दिन बाद मिजबिल ने क्या आतंक मचाना शुरू करा, ये आपको बताना है। So when Maxwell took Mijbil to the bathroom, it became wild with joy for about half an hour. वो तो भैया बाथरूम में जाते ही बिल्कुल खुला सांड हो गया, पानी से इस कदर खेलने लगा भाई पूछो मत। उसे पानी वेस्ट करने में इतना मजा आता था कि अगर आपने एक भी ड्रॉप पानी की सेव कर ली ना तो वो उसके लिए वेस्टेज है। जब तक वो वेस्ट नहीं करेगा तब तक उसके दिल में चैन आएगा नहीं। ठीक है, समझ में आया? हाँ जी, चलो। So now then it rolled and plunged into it. अब खेलता उसके साथ। आफ्टर टू डेज, दो दिन के बाद, it went itself and struggled with the chromium tap till it had a full flow. दो दिन बाद अपने आप चला गया और ना पानी को, टैप को अपने आप चलाने लगा जब तक कि वो पूरा बह ना जाए। It was very much happier with the water. पानी से बड़ा ज्यादा खुश हुआ वो। What special characteristic of Mijbil did Maxwell learn after he took him to the bathroom? तो मैक्सवेल ने मिजबिल के बारे में क्या-क्या समझा इस बाथरूम वाले सीन के बाद? तो उसे समझ में आया कि भाई मिजबिल को पानी के साथ खेलना बहुत ज्यादा पसंद है। It shows his love for water as marshes and wetlands are their natural habitat. Next again, what is the most common characteristic of an otter? तो आप बोलोगे भाई जो ऑटर है जो कि एक ड्रैगन की तरह दिखता है, love to plunge and roll in water, उसे पानी में खेलना बहुत ज्यादा पसंद है। He played in water like a hippo, तो हिप्पोपोटामस की तरह यू नो वो पानी में खेलता है। अलूफ एट फर्स्ट, अलूफ मतलब थोड़ा पहले पहले अकेला रहा एंड उसके बाद उसने अपने सराउंडिंग्स में इंटरेस्ट लेना शुरू करा। Started responding to his name. कोई भी जानवर ऐसी है, आप कोई जानवर अपने घर लाओगे और एकदम से उसे किसी भी नाम से गोलू शोलू बुलाओगे वो नहीं सुनेगा। जब आप कंसिस्टेंट रहोगे ना तभी वो सुनेगा, है ना। तो फिर धीरे धीरे उसने अपने रिस्पॉन्ड करना शुरू करा एंड वो गेम्स भी अपने खुद के गेम्स उसने बना ली और वो खेला करता था। So loved playing games for hours with toys like ping pong ball, marble, rubber fruit etcetera. Next है, जो लंदन के लोग थे वो मिजबिल के लिए कौन कौन से यू नो गेस करते थे, क्या क्या गेस किया करते थे कि ये क्या है, क्योंकि वो पहचान तो पाते नहीं थे कि ये ऑटर है, है ना। तो क्या क्या गेस करते थे वो, ये आपको बताना है। सो, भाई वो कभी बेबी सील बोलते थे, कभी उसे उन्हें लगता था ये स्क्वेरल है, गिलहरी है, कभी हिप्पो बोलते थे, कभी बीवर बोलते थे, कभी बेयर कब बोलते थे, कभी लेपर्ड बोलते थे। तो बहुत सारी अलग अलग चीजें वो बोला करते थे।
Next, what game did, what game had Mijbil invented? अब मिजबिल ने अपने खुद का कौन सा गेम इन्वेंट किया था ये आपको बताना है। सो, आप बोलोगे Mijbil enjoyed playing with marbles while lying on its back. Number one, उसे मार्बल से खेलना बहुत पसंद था। Then he would lie and roll two or more of them up and down his wide flat belly. अपने ऐसे लेट जाता था और अपने पेट पे रख के मार्बल से खेला करता था। Next, why did Maxwell put the otter back in the box? What do you think how he felt when he did this? Maxwell ने दोबारा से अपने ऑटर को बॉक्स में क्यों डाला और उसको कैसा फील हुआ? तो आप बोलोगे क्योंकि वो बसरा से इंग्लैंड शिफ्ट हो रहा था और वो चाहता था कि जो ऑटर है वो थोड़ा सा यूज टू हो जाए, इसलिए उसने उसे बॉक्स में डाला। उसे बहुत सैड फील हुआ है ना, बिकॉज ऑटर को पसंद नहीं आया बॉक्स एंड ऑटर ट्राई कर रहा था to get out of it and otter ने अंदर की लाइनिंग भी फाड़ दी थी, उसे चोट भी लग गई थी। सो ओवरऑल मैक्सवेल को पसंद नहीं आया बट उसको करना पड़ा बिकॉज उसके पास कोई चॉइस नहीं थी। How did the otter behave in the beginning? How did he become familiar with the author? So otter ने शुरू शुरू में कैसे बिहेव करा और वो धीरे धीरे ऑथर के साथ फेमिलियर कैसे होता गया, ये आपको बताना है। तो आप शुरू में बोलोगे भाई नीदर हॉस्टाइल नॉर फ्रेंडली, ना तो वो दोस्त बना ना वो फ्रेंडली हुआ और ना ही उसने कुछ ऐसा अटैक वटैक किया या वो हॉस्टाइल हुआ, बिल्कुल ऐसी अलग अलग रहता था। अलूफ मतलब अकेला रहता था, वो फ्लोर पे सोता था ऑथर के बेड के पास। But soon he got familiar with the author, धीरे धीरे वो ऑथर को जानने लगा एंड उसने अपनी सराउंडिंग्स में भी इंटरेस्ट लेने लगा। अब उसके बाद वो ऑथर के साथ बेड पे सोने लगा, है ना, उनकी नीज के पास, पैरों के पास सोने लगा। Thereafter he became friendly with the author. Whenever he was in trouble he rushed to the author. जब भी वो परेशानी में होता वो ऑथर के पास भाग जाता। जब भी वो इंडोर्स यानी कि घर के अंदर होता वो अपना टाइम खेलने में ही बिताता। He even escaped to the bathroom, वो बाथरूम में भी चला जाता। Where it struggled with tap for water, जहां पे वो टैप यानी कि टूटी कोई खोलने में लगा रहता। And in this way he became familiar with the author. ठीक है गाइस, क्लियर? किसी को कोई डाउट है? द प्रपोजल बेटा मैं कल ही कराऊंगी। Okay, so that's all for today. आज के लिए अपन इतना ही, मतलब हो गया हमारा आज का। अब हम मिलेंगे कल, ठीक है। कल हमारी क्लास होगी 7:30 पीएम, 7:30 पीएम पर कल क्लास होगी बच्चों, और कल हम करेंगे Footprints Without Feet के आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वो आपका यही है Footprints Without Feet, जो बुक का नाम है वही आपके चैप्टर का नाम है।
ठीक है? सो, सबसे पहला क्वेश्चन है why did the landlord want to eject Griffin जो हमारा लैंडलॉर्ड था वो ग्रिफिन को घर से बाहर क्यों निकालना चाहता था? And why did Griffin set house on fire और ग्रिफिन ने उसके घर में आग क्यों लगा दी? ठीक है उसने उसके घर पर आग क्यों लगा दी ये आपको बताना है। सो, आप बोलोगे भाई though Griffin was a brilliant scientist देखो कहने को तो ग्रिफिन एक बहुत बढ़िया साइंटिस्ट था बहुत ही ज़्यादा अच्छा साइंटिस्ट था एक बहुत ही ब्रिलियंट साइंटिस्ट था। यस और नो आप लोग बताओ मुझे in the comment section Griffin एक बढ़िया साइंटिस्ट था कि नहीं था? जल्दी बताओ भाई लोग। ग्रिफिन एक बढ़िया साइंटिस्ट था कि नहीं था? सब मानेंगे ना कि भाई था। मैम एग्ज़ाम बहुत मस्त गया, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। मैम आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो हाफ़ ईयरली में टॉप किया। वेरी गुड समरदीप है ना? तो भाई क्योंकि ब्रिलियंट साइंटिस्ट था, तभी तो उसने ये पता लगाया कि कैसे आप बॉडी को इनविजिबल कर सकते हो। But the landlord wanted to eject him from his house because of his whimsical activities. वो अजीबो गरीब एक्टिविटीज़ करता था शॉर्ट टेम्पर्ड भी था, बहुत जल्दी गुस्सा हो जाता था, है ना? तो स्ट्रेंज एक्टिविटीज की वजह से जो लैंडलॉर्ड था वो ग्रिफिन को निकालना चाहता था एंड ग्रिफिन ने उसके घर पे आग लगा दी टू टेक हिज रिवेंज बदला लेने के लिए, है ना? कि अच्छा मुझे घर से बाहर निकालना चाहता है, रुक अभी, रुक रुक, मैं बताता हूँ तेरे को। और फटाफट से उसने क्या करा, उसको ये घर पे आग लगा दी, भाग गया। How do you assess Griffin as a scientist ये आपको बताना है कि ग्रिफिन को आप एज अ साइंटिस्ट कैसा देखते हो, ठीक है? तो सबसे पहले आप बोल दोगे भाई Griffin was a brilliant scientist number one कि सबसे पहले अपने को क्या बताना है कि ग्रिफिन एक बहुत ही ब्रिलियंट साइंटिस्ट था। दूसरा he invented some drugs and made himself invisible man उसने क्या करा, कुछ कुछ ऐसे आविष्कार किए, कुछ कुछ ऐसे मेडिसिन है ना, कुछ कुछ ऐसे ड्रग्स उसने आ, बनाए एंड जिससे कि आपकी बॉडी इनविजिबल हो जाए और खुद ही खा लिए। बट उसने अपनी जो साइंटिफिक डिस्कवरी थी और जो पावर थी उसका मिसयूज करा and became a lawless person. Griffin was thus not a true scientist. ठीक है, तो ये एक ब्रिलियंट साइंटिस्ट था बट कभी भी सही मायने में ट्रू साइंटिस्ट नहीं था। क्यों नहीं था बच्चों ट्रू साइंटिस्ट? क्योंकि अगर एक ट्रू साइंटिस्ट होता तो अपने आविष्कार को इस समाज, इस सोसाइटी के लिए यूज करता, बट ग्रिफिन ने ऐसा कतई ही नहीं करा, बिल्कुल भी नहीं किया। ठीक है, चलो next, what extraordinary things happened at the inn, ये आप बच्चों को बताना है। क्या आप लोग कमेंट में बता सकते हो या अपनी बातें ही करनी है तो मैं चली जाती हूँ, पहले ही बता दो।
चलो सो, कौन सी एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीजें उसने करी इनके अंदर ये आपको बताना है। तो सबसे पहले आप मिस्टर और मिसेस हॉल वाला इंसिडेंट बताओगे कि the landlord and his wife found the scientist door open. उन्होंने देखा भाई साइंटिस्ट का दरवाजा खुला हुआ है, साइंटिस्ट तो कमरे में है नहीं, साइंटिस्ट मिसिंग है। सडनली मिसेस हॉल को क्या सुनाई दिया? हर्ड अ स्निफ, अपने कान के पीछे से एक आवाज सुनाई दी। And saw the hat on the bed post leapt up, leapt मतलब जंप, और उन्होंने क्या देखा कि सामने जो एक हैट रखी है वो उनकी तरफ आ रही है। Chair in the room started moving automatically. दूसरी चीज हमने देखी कि जो कमरे के अंदर, जो रूम के अंदर चेयर थी वो भी अपने आप ऑटोमेटिकली क्या करने लगी, मूव uh, करने लगी। And these things made people furious. ये सब देख के वहां के लोग बहुत ज्यादा एंग्री और गुस्से में आ गए। Okay, next question, why did Mrs Hall find the scientist eccentric? बेटा नोट्स telegram पे मिलेंगे, ठीक है, telegram का लिंक पहले नंबर पर है डिस्क्रिप्शन में, आप लोग जाके ज्वाइन कर सकते हो और वहीं पर आपको ये जो नोट्स है वो मिल जाएंगे, ठीक है। चलो, सो नेक्स्ट इज कि भाई why did Mrs Hall find the scientist eccentric? Mrs Hall को जो हमारा साइंटिस्ट है वो एकदम स्ट्रेंज, अजीब सा क्यों लगता था, ये आपको बताना है। बिकॉज सबसे पहले तो वो विंटर सीजन में आया था, ऑफ सीजन में आया था, इस सीजन में ज्यादा लोग आते नहीं है, बट वो इसी सीजन में टपक गया। दूसरा, his appearance was that of a stranger, वो जिस तरीके से दिख रहा था वो बड़ा ही स्ट्रेंज तरीका था, है ना, बड़े ही अजीब से, uh, उसने पोशाक सी पहनी थी, पूरा बैंडेजेस से कवर्ड था। So his appearance was very strange. तीसरा, he did not like to speak to Mrs Hall, rather he wanted to be left alone undisturbed. उसे किसी से बात करने का मन नहीं था, उसने बोला था कि कोई मुझे डिस्टर्ब ना करे, मैं केवल अपने कमरे में रहकर अकेले काम करना चाहता हूं। Okay, next, what did the Halls see in the scientist room? अब आप लोगों को बताना है कि मिस्टर और मिसेस हॉल ने साइंटिस्ट के कमरे में जब वो गए तो उन्होंने क्या देखा। तो सबसे पहले आप बोलोगे on seeing the door of the scientist room open the Halls went inside to investigate. Investigate मतलब जांच पड़ताल करना। जैसे उन्होंने देखा कि भाई इसका तो कमरा खुला है, कमरे में कोई है नहीं, हम लोग अंदर चलते हैं और हम लोग अपनी जांच पड़ताल कर कर आएंगे कि ये आखिर ऐसा करता क्या है कमरा लॉक करके, ठीक है। सो, सबसे पहले वो चले गए। उसके बाद they saw the bed clothes were cold, यानी कि जो बेडशीट बिछी होती है बेड के ऊपर वो भी वो भी ठंडी थी, है ना। अब सर्दियों में अगर आप बहुत देर तक बेड पे नहीं बैठोगे तो बेडशीट तो ठंडी होंगी। तो उन्हें समझ में आ गया कि जो साइंटिस्ट था ना इसे उठे हुए काफी देर हो चुकी है।
His clothes and bandages were lying loose in the room. तीसरी चीज उन्होंने देखी यार जितने भी इसके कपड़े हैं, जितने भी बैंडेजेस हैं, वो तो ऐसे ही कमरे में यू नो सारे के सारे बिखरे हुए हैं। Suddenly they heard a sniffing sound, जैसे हमने अभी पीछे भी पढ़ा था कि सडनली उन्हें क्या आता है, एक स्निफिंग साउंड आता है, ठीक है। And although they could no one, they could find no one in the room आएगा, ठीक है बेटा, कि भाई उन्हें कमरे में कोई नहीं दिख रहा, फिर ये साउंड किसका है, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, जो हैट थी वो अपने आप यू नो, uh, उनके ऊपर जंप करने लगी, जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन में देखा, तो वो सारी चीजें भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। द हॉल्स गॉट टेरिफाइड, तो वो बहुत ज्यादा डर गए, and they decided to leave the room. ठीक है बच्चे, चलो next, how did Griffin enjoy himself inside a big London store? तो स्टोर के अंदर ग्रिफिन ने खुद को कैसे बढ़िया तरीके से एंजॉय किया, ये आपको बताना है। सो, सबसे पहले आप बोल दोगे भाई Griffin slipped into a big London store to save himself from the unbearable cold. ठीक है, जो अनबियरेबल मतलब जो सहनीय नहीं है, जो आप सहन नहीं कर सकते। भाई ना तो कपड़े पहने हैं, भरी ठंड में घूम रहा है, ठंड तो लगेगी। तो क्या यहाँ पर बोला जा रहा है, बोला जा रहा है कि ग्रिफिन एक बड़े से लंदन के स्टोर में चला गया खुद को ठंड से बचाने के लिए। वहां पर ही drank and wore warm clothes, वहां पे वाइन भी पी रहा है, है ना, गर्म से कपड़े भी पहन लिए, खाना पीना भी भरपूर कर रहा है, कोल्ड मीट खा रहा है, कॉफी पी रहा है, स्वीट्स खा रहा है, एंड पूरा एकदम भाई साहब खा पी के at last he slept on a pile. Pile मतलब ढेर, तो रजाइयों का जो ढेर होता है ना, क्विल्ट्स का जो ढेर होता है, उसके ऊपर चढ़ के वो सो गए एंड एंजॉयड हिमसेल्फ। ठीक है बच्चे party, next, how did Ebright's mother help him? कौन से चैप्टर का क्वेश्चन है ये, क्या कोई मुझे बता सकता है? ठीक है बेटा, ठीक है, सिल्क रोड का वन शॉट दे दूंगी, ओके। यार पढ़ लो यार, ऐसे क्यों करते हो तुम लोग, बताओ। अब तुम खुद बताओ, तुम्हें गुस्सा नहीं आएगा? हाँ बताओ, गुस्सा आएगा कि नहीं, खुद बताओ, ऐसे क्यों करते हो तुम लोग? जब एक इंसान पढ़ा रहा है तो बेटा पढ़ लो ना, कि सारी पंचायती बातें तुम्हें इसी एक घंटे में करनी है। हैं दीपिका, इसको मत बताना एस के बारे में और के के बारे में और एल के बारे में और जे के बारे में, बेटा बाद में कर लेना। अभी फिलहाल मैं ई ब्राइट के बारे में बता रही हूँ, वो तो सुन लो यार, ठीक है। बहुत बहुत डिसरिस्पेक्टिंग सा लगता है यार, मजा नहीं आता फिर, ऐसा लगता है छोड़ यार क्या ही पढ़ाना, छोड़। सही में मुझे तो ऐसी फीलिंग आती है।
क्लास में आओ ना तो सुन लिया करो, और अगर नहीं, कोई जबरदस्ती नहीं है, अगर नहीं सुनना कोई जबरदस्ती नहीं है, यहाँ से उठो, दूसरे चैनल पे जाओ या मेरे चैनल पर देख लो, कोई और क्लास होगी जिसमें अभी लाइव तो नहीं चल रही होगी तो वहां पे बात कर लो, ठीक है, वहां के लाइव चैट के सेक्शन में चले आओ। चलो प्लीज पढ़ लो बच्चों, प्लीज पढ़ लो, ठीक है, एक घंटे बाद कर लेना ये सब। How did Ebright's mother help him? Ebright की मम्मा ने किस तरीके से उनकी हेल्प करी ये आप बच्चों को बताना है। So Ebright mother was a great help to him. Obviously उनकी मम्मा ने उनका बहुत ज्यादा सपोर्ट किया है ना, काफी हद तक उनका सपोर्ट किया उन्होंने। थोड़ा माइक ऊपर लगा लेते हैं। हम्म She always encouraged his interest in learning and finding more. हमेशा जिसमें भी उन्हें इंटरेस्ट था वो उनको एनकरेज किया करती थी, उनकी हेल्प करती थी, उन्हें ट्रिप्स पे लेकर जाती थी, उनके लिए telescope, microscope, cameras, mounting materials, हर चीज लाकर देती थी जो उनकी किसी ना किसी प्रकार से मदद करते थे। ठीक है, next is what were the factors which contributed in making Ebright a scientist. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिन्होंने ई ब्राइट को एक अच्छा साइंटिस्ट, एक महान साइंटिस्ट बनाने, अ, साइंटिस्ट बनाने में हेल्प करी है। सो, आप बोलोगे Richard Ebright had some innate character traits that are the prerequisite of the making of a scientist. He had besides an intelligent mind, तो उनके पास इंटेलिजेंट माइंड था, उनके पास क्यूरियोसिटी यानी कि जानने की इच्छा थी, है ना, उनके पास सीखने की इच्छा थी। क्यूरियोसिटी होना बहुत जरूरी है। जैसे अब कुछ बच्चे इस क्लास में बैठे उनके अंदर बिल्कुल क्यूरियोसिटी नहीं है, मैम क्या पढ़ा रही है, हमें क्यों पढ़ना चाहिए, हमें क्यों सुनना चाहिए, नहीं, वो बस बैठे रहते हैं और एक दूसरे को मैसेज करते रहते हैं और उन्हें लगता है अपने मम्मी पापा को धोखा देते हैं कि देखो हमारी तो क्लास चल रही है, हम पढ़ रहे हैं, बट एक्चुअल में वो क्या करते हैं, लाइव चैट में लगे रहते हैं अपने में ही, राइट। तो अगर क्यूरियोसिटी नहीं है तो नंबर आपके कहाँ से आएंगे। सो, पर ई ब्राइट के अंदर क्यूरियोसिटी थी, ठीक, ऑब्जर्विंग पावर भी अच्छा था उनका, ठीक है, उनके अंदर, आ, पेशेंस भी था, उनके अंदर सीखने की चाह भी थी, और ये सारी चीजें बहुत ज्यादा जरूरी है, बेसिक रिक्वायरमेंट है एक साइंटिस्ट बनने के लिए। क्रेडिट उनकी मम्मी को भी कहीं ना कहीं जाता है, उनकी क्यूरियोसिटी को यू नो रिकॉग्नाइज किया, समझा और उन्हें एक सही दिशा दिखाई। She not only encouraged and supported him but also provided the required support through books and other materials. तो एनकरेज और मोटिवेट तो किया ही, बट उसके साथ-साथ जिस हर चीज की जरूरत पड़ी ई ब्राइट को वो भी उन्होंने उन तक पहुंचाई।
ठीक है? Next why did Ebright lose interest in tagging butterflies? तो आपको याद होगा पहले ई ब्राइट यू नो बटरफ्लाइज को टैग किया करते थे, तो बोला जा रहा है इनका इंटरेस्ट उससे खत्म क्यों हो गया, है ना, वो जो इंटरेस्ट था वो लूज क्यों हो गया इनका। तो आप सबसे पहले बोलोगे कि Ebright use to tag butterfly wings and let them go. यही तो करना था माइग्रेशन पैटर्न पढ़ने के लिए, है ना, कि बटरफ्लाई के विंग को टैग कर दो एंड उन्हें छोड़ दो। तो उन्होंने क्या करा, ऐसे ही करा। इनफैक्ट उन्होंने अपने घर के बेसमेंट में ही थाउजेंड्स ऑफ मोनार्क बटरफ्लाइज जो थी यू नो उन्हें पालना शुरू करा। He started losing interest because it was a tedious job. बहुत बोरिंग हो गया था उनके लिए सेम ही काम बार बार करना, और ज्यादा बच्चों फीडबैक भी नहीं आता था। ठीक है, अब आप एक बात बताओ, अगर आप कोई काम करते जाओ करते जाओ, है ना, उसमें आपको कोई फीडबैक ना मिले, आप बोर हो गए कि नहीं? जल्दी बताओ, बोर हो जाओगे ना। आप बोलोगे यार मैं ये काम कर रहा हूं, मैं मान लो मैं कोई नौकरी कर रहा हूं, ठीक है, और यार उस नौकरी में मतलब ना तो ज्यादा पैसा मिल रहा है, बोरिंग सा काम है, जाना है आना है, बोर हो जाओगे, राइट। तो बिल्कुल उनके लिए भी सेम हो गया था, ना ज्यादा फीडबैक था, तो इसलिए उन्होंने अपना जो इंटरेस्ट था उनका वो खत्म होता गया। नेक्स्ट, व्हाट अदर इंटरेस्ट, अब उनके और क्या-क्या इंटरेस्ट थे ये आपको बताने हैं, और उनके जो सोशल स्टडीज टीचर थे वो ई ब्राइट के लिए क्या सोचते थे, उनके दिमाग में क्या था, ये आप लोगों को बताना है। ठीक है बेटा, फीडबैक मतलब होता है बेटा बताना कि आप कैसा कर रहे हो। अगर मान लो आप रोजाना पढ़ाई कर रहे हो और फिर आप बोलो कि भाई हम तो तान्या मैम से फीडबैक लेंगे, फीडबैक मतलब दोबारा से किसी से पूछना कि हाँ भाई मैं ठीक कर रहा हूँ, नहीं कर रहा हूँ, कैसा चल रहा है सब। ओके चलो, सो यहाँ पर आप बोलोगे भाई साइंस को छोड़ के जो ई ब्राइट थे वो रॉक्स भी कलेक्ट करते थे, ठीक है, ये याद रखना, रॉक्स कलेक्ट करते थे, कॉइन्स कलेक्ट करते थे, फॉसिल कलेक्ट करते थे। उन्हें स्टार गेजिंग में भी इंटरेस्ट था, एस्ट्रोनॉमी में यानी कि तारों में भी उनका कहीं ना कहीं इंटरेस्ट था। वो एक अच्छे डिबेटर भी थे, डिबेट बहुत बढ़िया तरीके से वो कर लेते थे, है ना, बहुत अच्छे फोटोग्राफर भी थे वो कहीं ना कहीं, तो बहुत सारे टैलेंट थे उनके अंदर। और जो उनके सोशल स्टडीज के टीचर थे उन्हें लगता था कि Richard not only was interested in his experiment but also kept his mind open for other things and put in that extra effort to attain success. कि ऐसा नहीं है कि ई ब्राइट केवल साइंस में इंटरेस्टेड थे, उनके टीचर बताते हैं कि भाई इसका इंटरेस्ट बाकी चीजों में भी था और अच्छे से था, ऐसा नहीं है कि बस काम चलाऊ इंटरेस्ट है, नहीं नहीं नहीं, प्रॉपर अच्छे से इंटरेस्ट था और सक्सेस प्राप्त करने के लिए वो अपनी पूरी मेहनत किया करते थे। ठीक है, next, why was Matilda always unhappy after her marriage? अब बात आती है हमारी प्यारी प्रिया मैडम मिटिल्डा की। सो मिटिल्डा हमेशा अपनी शादी में नाखुश क्यों रहती थी, ये अपने को बताना है, जल्दी बताओ। मैम मैंने आपसे टेंथ में पढ़ा था, आगे बेटा वो मैसेज ऊपर चला गया, बाकी मैं देख नहीं पाई, बेस्ट टीचर तक देखा मैंने, बाकी थैंक यू सो मच। हाँ जी, सो मेटिल्डा खुश क्यों नहीं रहती थी? सो, आप सबसे पहले बोलोगे जो मेटिल्डा की इच्छा थी ना, जो मेटिल्डा का डिजायर था, ठीक है, क्या था मेटिल्डा का डिजायर? सेंट्रल आइडिया करवा दो बेटा, सेंट्रल आइडिया की ऑलरेडी एक वीडियो डाल रखी है, इसलिए बोलती हूँ Playlist देख लो मेरी जान, Playlist देखा करो, सारे सेंट्रल आइडिया की एक वीडियो अलग से बना के डाल रखी है, ठीक है। सो मेटिल्डा's डिजायर यानी कि उसकी जो विश थी, उसकी इच्छा थी क्या, to belong to the rich. वो चाहती थी भाई मैं एक लैविश लाइफ जीऊं, मैं थोड़ी पैदा हुई हूं इन सब चीजों के लिए, मैं एक मिडिल क्लास वुमेन की तरह नहीं जीना चाहती, मैं तो पैदा हुई हूं बिल्कुल राजकुमारी बनने के लिए, बट मेरी शादी तो हो गई इस क्लर्क से, तो वो इसलिए हमेशा नाखुश रहती थी, ठीक है। If she had accepted her condition with a smile and without any complaint, she would not have to live 10 long years of her life in such abject poverty. अगर पहले ही उसने अपनी जो हालात हैं, जो कंडीशन है, उनको एक्सेप्ट कर लिया होता, स्वीकार कर लिया होता, तो 10 साल उसे भरी गरीबी में नहीं निकालने पड़ते, है ना। वो पहले कभी अपनी सिचुएशन से खुश नहीं थी, और क्या करा भगवान ने, उसको सबक सिखाया कि भाई आपको अपनी सिचुएशन में खुश रहना चाहिए या फिर आपको बेटर करने के लिए मेहनत करनी चाहिए। सिंपली अगर आप रो कर अपने घर पे बैठे रहोगे तो कुछ भी नहीं होने वाला। और इस चीज से आप बच्चों को भी सीखना चाहिए कि सिंपली अगर आप घर पे बैठ के रोते रहोगे नंबर चाहिए नंबर चाहिए, तो कोई नंबर आपको दान में देने नहीं आएगा। नहीं तो आप जहां हो, अगर 10 नंबर आ रहे खुश रहो, 20 नंबर है खुश रहो, नहीं रह सकते खुश, अपनी लाइफ में कुछ करना है, मम्मी पापा के लिए कुछ करना है, अपने लिए एक मुकाम चाहिए, तो देन वर्क फॉर इट, ठीक है। जब तक मेहनत नहीं करोगे तब तक आपको जिंदगी में कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। Next, what changes came into the life of the Loisels after borrowing money? तो मेटिल्डा और उसके पति मिस्टर लॉइजल की लाइफ में क्या चेंज आए जब उन्होंने पैसे बोरो कर लिए उसके बाद? अब भाई किराए पे तो ले लिए, मतलब उधार तो ले लिए पैसे, एक बार उधार ले लो आपकी जिंदगी झंड। तो यहाँ पर इनकी जिंदगी भी झंड हो गई। After borrowing money a lot of changes came, जैसे कि they had to do away with the maid, उन्हें मेड हटानी पड़ी सबसे पहले तो अपनी, ठीक है। और मेटिल्डा को सारा हाउस होल्ड का जितना भी काम था वो करना पड़ा। उसके बाद जितना भी गंद होता था वो खुद कूड़ा बाहर स्ट्रीट पे लेकर जाती थी। पहले तो वो नीचे भी नहीं उतरती थी कि मैं सब्जी लेने जाऊंगी तो मेरी रेप्यूटेशन कम हो जाएगी, बट अभी वो घर का कूड़ा भी बाहर तक खुद छोड़ने जा रही है, पानी भी अपस्टेयर्स खुद ही लेकर आ रही है। She had to do all the shopping from the market after a lot of haggling. बहुत ज्यादा यू नो बार्गेनिंग करने के बाद कि नहीं नहीं इतने का लगाओ, ये करो वो करो करने के बाद सारी शॉपिंग भी खुद करके लाती थी। यहाँ तक कि her husband also had to work hard. बेचारी का जो हस्बैंड था उसको भी बहुत मेहनत करनी पड़ी, बहुत सारी जॉब्स उसको करनी पड़ी। He worked in the evenings and night, तो सुबह भी काम करता था, रात में भी और शाम में भी, तीनों time. And thus their life change drastically. तो 10 साल उन्होंने अपनी लाइफ को बहुत ज्यादा यू नो बहुत ही ज्यादा गरीबी में जिया है और उनकी लाइफ पूरी की पूरी चेंज हो चुकी थी।
ठीक है? Next Why could Mrs. Forrester not recognize her friend Matilda at the end of the story? So Mrs. Forrester जो थी वो अपनी फ्रेंड मेटिल्डा को पहचान काहे नहीं पाई, रिकॉग्नाइज क्यों नहीं कर पाई, ये आपको बताना है। तो सबसे पहले आप लिख सकते हो Matilda had to work very hard to lead her life. Matilda को बहुत ज्यादा हार्ड वर्क करना पड़ा अपनी लाइफ में, राइट right? ऑब्वियसली अब आपने कर्जा ले लिया है, आपने मेड हटा दिया है, आप लोग और ज्यादा छोटे घर पर आ गए हो, तो आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी ना भाई, राइट right? तो उसे बहुत मेहनत करनी पड़ी, तो वो एक स्ट्रॉन्ग, अब हमने, मैं हमेशा बोलती हूँ जैसे हमारी मम्मियाँ है ना, अब भाई हमारी, हमें पता है ना, हम मिडिल क्लास फैमिली से हैं, हमें पता है हमारी मम्मी कितनी मेहनत करती है, राइट right? उनके पास लैविश लाइफ नहीं है कि बैठो नौकर चाकर आए, ऐसी लाइफ हमें नहीं मिली। सो, यहाँ पर हमारी मम्मियाँ कैसी है, स्ट्रॉन्ग, एकदम हार्ड वुमेन, है ना, शक्ल से ही देख के लगता है कि भाई बहुत मेहनत की है, राइट right? तो वैसी मेटिल्डा हो गई थी, ठीक है, जैसे टिपिकल हाउसवाइफ औरत होती है ना, बिल्कुल वैसे। So she had started looking old. One Sunday evening when she was taking a walk, अब क्या हो रहा था, एक पार्क में वो वॉक ले रही थी, तो उसे कौन दिखी, अपनी फ्रेंड दिखी मिसेस फॉरेस्टर, और वो अभी भी बहुत यंग और प्रिटी थी क्योंकि वो अमीर थी, तो भाई वो अपने आप को मेंटेन करके रख पाती थी। So as Matilda started looking old, she couldn't be recognized by her, क्योंकि मेटिल्डा एकदम से ड्रास्टिकली चेंज हुई, बाल बिखरे हुए हैं, बुढ़ी दिख रही है, कपड़े ऐसी पहने हुए हैं, तो इसलिए उसकी फ्रेंड उसको बिल्कुल भी नहीं पहचान पाई। ठीक है, is it clear? Thank you Vidit, thank you so much, very nice to hear that कि आपने टेंथ में पढ़ाई करी थी, you scored really good percentage and thank you. चलिए next, people should try to live within their means. Aspiration have no limits, but one should never forget the ground reality. Elaborate on the basis of the chapter the necklace. क्या लिखा है? बोलते हैं ना कि जितनी चादर है उतने ही पैर फैलाने चाहिए। हाँ, चादर को बड़ा करने के लिए हमें मेहनत जरूर करनी चाहिए, राइट? बट हमें लालच लालच में आकर खुद का दिमाग खराब नहीं करना है, ठीक है? क्योंकि बोला गया है कि चाहने की कोई लिमिट्स नहीं है। आप ऐसे तो घर बैठे बैठे आप कितना कुछ चाह लो, मुझे ये भी मिल जाए, ये भी मिल जाए, ये भी मिल जाए, राइट? तो बट हमें रियलिटी में भी रहना चाहिए और इस बात को हमें एक्सप्लेन करना है आपके नेकलेस वाले चैप्टर के बेसिस पे, ठीक है? सो, सबसे पहले अब आप क्या करोगे, पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन आप लोग यहाँ पर दोगे कि Matilda was a pretty young woman but she was a day dreamer, है ना, ख्याली पुलाव बनाती थी, अपनी सपनों की दुनिया में वो रहती थी। ऑल दो अब आप पूरा एक्सप्लेन करोगे कि भाई she was born in a poor family, but तब भी वो सपने जो थे ना वो बहुत ही लैविश सपने देखा करती थी, ठीक है, अमीर बनना चाहती थी। अब एक दिन उसके हस्बैंड ने उसे इनविटेशन दिखाया मिनिस्टर के घर का, और उसने अपने हस्बैंड को इमोशनल ब्लैकमेल करके किसी भी तरीके से एक नई ड्रेस जो थी वो लेने के लिए कन्विंस कर लिया। उसके बाद she borrowed a diamond necklace अपनी फ्रेंड मैडम फॉरिएस्टर से एंड उसने पार्टी इंजॉय करी, ठीक है। बट नेकलेस खो गया एंड वहीं से उनकी सारी प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई। To replace the necklace her husband had to borrow the amount on a very high rate of interest. अब आप अगर किसी से पैसे ले रहे हो ना तो बंदा ब्याज ही देने में खत्म हो जाएगा, समझ रहे हो, लोग ब्याज लगा देते हैं ऊपर, ठीक है, कि ये पैसे जो तुम ले रहे हो वो तो तुम्हें देना ही है, इसके ऊपर से तुम्हें इतना इंटरेस्ट और देना है। सो, अब इसके पति को बहुत हाई रेट पर, you know high rate interest पर पैसे आ, लेने पड़े, कर्जा लेना पड़ा एंड वो अमाउंट चुकाने में उन्हें आ, किराए के घर पे आना पड़ा, रेंटेड हाउस में आना पड़ा, उसे सारा जो हाउस होल्ड काम था वो खुद करना पड़ा। Mister Loisel worked extra to earn small wages, उसके पति को भी कहीं ना कहीं एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ा। अब इतने बड़े आंसर्स याद करने में आप पता क्या कर सकते हो, कहानी की तरह दिमाग में याद करना शुरू करो। अगर आप पहली देखकर थक जाओगे तो नहीं होगा, तो थोड़ा थोड़ा पढ़ो, थोड़ा थोड़ा याद करो और कहानी की तरह इसको अपने दिमाग में रखो, सारी चीजें स्मूथली हो जाएँगी। सो, दस तो आप फिर बोल सकते हो कि भाई करेक्टली बोला गया है कि हमें हमेशा you know हमारे जो रियलिटी है उसी में रहना चाहिए, क्योंकि हमारी जो एस्पिरेशंस है उसकी कोई लिमिट नहीं है, हमें रियलिटी को भूलना नहीं चाहिए। इफ मेटिल्डा हैड नॉलेज, अगर मेटिल्डा को ये पता होता तो उसकी लाइफ इतनी ज्यादा बद से बदतर नहीं बनी होती, ठीक है। Next, the course of the Loisel life change due to the necklace. अब अगेन ये सेम क्वेश्चन टेढ़ा करके पूछा हुआ है कि एक नेकलेस की वजह से इनकी पूरी की पूरी लाइफ चेंज हो गई। आपको कमेंट करना है तो इसको बेटा एक बार रीड कर लेना कल की तरह। अच्छा, कल वाले क्वेश्चन आंसर्स कितने बच्चों ने रीड करे एक बार बताना। कल वाले क्वेश्चन आंसर्स कितने ऐसे प्रिय बच्चे हैं जिन्होंने रीड करे हैं, क्योंकि मैंने आपको कल ही पीपीटी भेज दी थी एंड मैंने आपको ये भी बोला था कि आप लोग इसको रीड जरूर से कर लेना। telegram पे मैंने आपको भेज दी थी ना कल के कल ही पीपीटी, तो कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने रीड किया भी है? पता चले भाई हमने तो मैम रीड ही नहीं किया, वेस्ट हो गया आपका पढ़ाना। हाँ जी बेटा, इलेवेंथ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रखे बेटा आपको। चलिए वेरी गुड, अगर किया है तो बहुत बढ़िया बात है, super proud of you guys, किया है तो बहुत ही बढ़िया बात है।
ठीक है, चलो अब आते हैं भोली पे। How did Bholi react when her father caught her by the hand to take her to school? Bholi ने कैसे रिएक्ट किया जब उसके पिता उसे हाथ से पकड़कर स्कूल ले जाने लगे? तो आप यहाँ पर बेटा सबसे पहले क्या लिख सकते हो? Bholi's father caught her by her hand to take her to school. She was scared as she did not know what the school was like. उसे पता ही नहीं भाई स्कूल क्या है, आप मेरे को कहाँ लेकर जा रहे हो। अगर अभी मैं आपके आगे एक अजीब सी बिल्डिंग का नाम लूं आपको समझ नहीं आएगा भाई ये क्या है, क्योंकि आपने कभी देखा नहीं। सिमिलरली भोली को भी नहीं पता भाई स्कूल है क्या, स्कूल में होता क्या है, मुझे लेकर कहाँ जा रहे हैं, ऐसा मेरे साथ क्यों कर रहे हैं, तो बहुत नर्वस हो गई। शी रिमेम्बर्ड, अब उसे याद आ रहा है कि कैसे इन्होंने हमारी जो गाय थी उसको भी बेच दिया था, ये कहीं मुझे ना बेच दे। Therefore she was frightened and reluctant. Reluctant मतलब थोड़ा हिचक रही थी और स्कूल जाने में थोड़ा घबरा रही थी। For what unusual reason was Bholi sent to school? अब ये लोग कोई भोली की अच्छाई के लिए तो स्कूल भेज नहीं रहे थे, क्योंकि इनके खुद के दिमाग में स्कूल का बहुत गलत पर्सपेक्टिव था लड़कियों के लिए कि लड़कियां स्कूल जाएंगी तो कैसे चलेगा। तो इन्होंने क्या करा फिर, क्यों भेजा भोली को स्कूल, ये आपको बताना है। सो, सबसे पहले आप लिख सकते हो कि the tehsildar put the responsibility. तहसीलदार आया था इनॉग्रेशन के लिए, प्राइमरी स्कूल खुला था, उसने रिस्पॉन्सिबिलिटी दी रामलाल को, जो कि रिवेन्यू ऑफिशियल था, कि भाई तुम हमारे सरकार के ही बंदे हो, तुम रिप्रेजेंटेटिव हो इस गांव के अंदर, तो तुम अपनी बेटी को स्कूल भेजो, फिर तुम्हें देखकर लोग भी अपनी बेटियों को स्कूल भेजना शुरू करेंगे। Ramlal had not the courage to disobey him. अब रामलाल फंस गया, ना तो वो बेटी को भेजना चाहता है और ना ही उसमें इतनी हिम्मत है कि वो तहसीलदार को मना कर दे। He also felt that there was a little chance of Bholi's getting married. अब वो सोच रहा है जितने मेरे अच्छे पीस हैं, यानी कि जितने मेरी अच्छी बेटियां हैं, अगर मैं उन्हें भेज दूंगा ना तो शादी कौन करेगा उनसे, है ना, पढ़ाएंगे लिखाएंगे तो शादी कौन करेगा। भोली की शादी तो वैसे भी नहीं होनी, पागल है, इसी को भेज देते हैं, ठीक है। Due to her ugly face and lack of sense, and that is the reason Bholi को स्कूल भेज दिया गया। ठीक है everyone. Why was Sulekha nicknamed Bholi? Sulekha को सब लोग भोली भोली कर कर क्यों बुलाते थे बेटा, ये आपको बताना है। So when Sulekha was 10 months old, जब हमारी सुलेखा यानी कि भोली 10 महीने की थी, she fell from the cot, जो बच्चों का वो होता है सोने वाला, अ, बेड टाइप का पालना, उससे नीचे गिर गई। ड्यू टू दैट एक्सीडेंट, अब उसके कारण उसके सर पर चोट आई and some part of her brain got damage, और उसके दिमाग का जो कुछ हिस्सा था वो डैमेज हो गया। शी ऑल्सो स्टैमर्ड, और वो बेचारी थोड़ा रुक रुक कर अटक अटक कर भी बोलती थी। वो हमेशा ही इन वजहों से एक बैकवर्ड बच्ची रही। बीइंग सिंपल, अब क्योंकि वो बेचारी बहुत सिंपल थी, किसी से कुछ बोलती नहीं थी, लोग उसको डम समझते थे, है ना, इसलिए सब उसे भोली भोली करके बुलाने लगे।
नेक्स्ट, आपको एग्जाम्पल देना, देकर बताना है कि Bholi was a neglected child. Neglected child मतलब कोई भोली पर ध्यान नहीं देता था, एवी रखते थे भोली को, ठीक है, एवी रखते थे। सो, सबसे पहले आप क्या बोलोगे भाई, एविडेंट है कैसे? No new clothes were made, सबसे पहले उसके लिए कोई नया कपड़ा नहीं आता था घर में। She was always passed on dresses of her elder sister, जो उसकी बड़ी बहनें थी उन्हीं के ड्रेसेस भोली को पहना दिया करते थे। No one care to bath her और ऑयल हर हेयर, कोई उसको नहलाने धुलाने कपड़े धोने में बिल्कुल ध्यान नहीं देता था। Neglect was probably due to the fact that she was the youngest in a household of 7 children. ऐसा भी हो सकता है सबसे छोटी है तो इसलिए कोई ध्यान नहीं देता उस पर। It might be that she fail to draw attention, या वो ज्यादा अटेंशन नहीं कैच कर पाती अपने बड़ों की, बेचारी कुछ बोलती ही नहीं है, because of her disadvantageous looks और हर फिजिकल सेटबैक्स। बहुत ही ज्यादा यू नो, डार्क चीज यहाँ पर चैप्टर में दिखाई गई है कि कैसे पेरेंट्स भी अपने बच्चे को इग्नोर कर रहे हैं। जनरली पेरेंट्स ऐसा करते नहीं है क्योंकि उनका बच्चा तो उनके लिए उनका बच्चा ही होता है, चाहे वो जैसा भी हो। यहाँ पर एक जो प्यार भोली को जरूरत थी वो उसे उसकी टीचर से मिला जो उसे उसके पेरेंट्स से मिलना चाहिए था, ठीक है। Next, why did the other children make fun of Bholi? तो बाकी बच्चों ने भोली का मजाक उड़ाना क्यों शुरू करा, या बाकी बच्चे भोली का मजाक उड़ाते ही क्यों थे? सो, आप बोलोगे अगेन कि some part of the Bholi's brain had got damaged when she fell from a cot at the age of 10 months. तो जब वो गिरी थी उसके दिमाग का जो कुछ पार्ट था वो डैमेज हो गया था, जिसकी वजह से वो थोड़ी सी बैकवर्ड चाइल्ड रही, यानी कि बाकी बच्चों से जो वो ज्यादा जल्दी बोलना सीख गए, पढ़ना सीख गए, वो थोड़ा पीछे थी, ठीक है। और सिंपलटन लोग उसे बोला करते थे कि ज्यादा जल्दी समझती नहीं है। She learn to speak a little late and stammered, और अटक अटक के और बोलती थी। So thus the children made fun of her and mimicked her. इसलिए बच्चे आपको पता ही है कितने हार्श हो जाते हैं कभी कभी, है ना, और वो उसका मजाक उड़ाना शुरू कर देते थे। How does Bholi become her teacher's masterpiece? तो लास्ट में चैप्टर में भोली को मास्टरपीस बोला गया और उसके टीचर को आर्टिस्ट। तो ऐसा क्यों बोला गया है ना, भोली मास्टरपीस आखिर बनी तो कैसे बनी ये आपको बताना है। So Bholi was definitely her teacher's masterpiece because under her guidance she overcome, overcame her handicap of stammering. ठीक है, क्योंकि क्या हुआ था, स्टैमर जो वो करती थी, अटक अटक के बोलती थी, वो आदत चली गई थी उसकी। क्यों गई आदत? क्योंकि ये कोई बीमारी नहीं है, ये ऐसा नहीं है कि ठीक नहीं हो सकता, है ना। उसकी टीचर ने उसे प्यार दिया, उसे कॉन्फिडेंस दिलाया एंड धीरे धीरे भोली में कॉन्फिडेंस आया और ये आदत चली गई। अब जो शाय भोली थी ना, वो एकदम से बोल्ड भोली बन गई, एकदम से कॉन्फिडेंट लड़की बन गई जो अपने लिए स्टैंड ले सकती है। She was a true masterpiece. Why? Because she had the courage to revolt against the social evil of dowry. जो दहेज प्रथा चलती आ रही है, है ना, उसके खिलाफ भोली खड़ी हुई।
And refuse to marry the greedy Bishambarnath. और उसने सीधा बिशाम्बरनाथ से शादी करने के लिए मना कर दिया। उसने नहीं सोचा कि ये समाज क्या सोचेगा, वो जो चुगलखोर आंटियां हैं वो क्या सोचेंगी, कुछ नहीं सोचा। सो ट्रूली भोली एक मास्टरपीस बन गई थी। ठीक है, इतना समझ में आया? Why did Bholi at first agree to the unequal match? अब इसमें तीन क्वेश्चंस हैं। बोला गया सबसे पहले भोली ने एक्सेप्ट क्यों करा प्रपोजल, दूसरी बात बाद में रिजेक्ट क्यों करा, और तीसरी बात हमें इस पूरे इंसिडेंट से भोली के बारे में आखिरकार क्या पता चलता है, ये आपको बताना है। मैम मेरा अभी हाफ ईयरली था तो मैंने आपके ऑल चैप्टर्स वाला वीडियो देखा, मेरा पेपर इतना सही हुआ, तीस मिनट पहले हो गया, बहुत पॉजिटिव माइंडसेट के साथ पेपर दिया, thanks a lot, very nice very nice. चलो next. So no doubt Bholi agreed to an unequal match at first. A proposal of marriage came from a well-to-do grocer called Bishambar. तो बिशाम्बर नाथ ने क्या भेजा, अपना प्रपोजल भेजा उसको, जो कि बहुत ही अच्छा वेल टू डू ग्रोसर था। हाँ, उसकी उम्र हो गई थी, एजेड आदमी था, उसकी पापा की उम्र का था, और उसमें एक और डिफेक्ट था कि वो थोड़ा सा लंगड़ा के चलता था। मोर ओवर उसके जो बच्चे थे उसकी पहली बीवी से वो काफी बड़े बड़े थे, वो खुद बुढ़ा है तो बच्चे तो बड़े होंगे ही। No girl could like such a match, कोई, कोई भी लड़की उसको हाँ नहीं बोलेगी। बट भोली ने अपोज यानी कि मना नहीं किया प्रपोजल के लिए। क्यों? She didn't agree because he was a rich and had several thousand. वो पैसा देखकर नहीं, ऐसा नहीं है कि वो पैसा देखकर यू नो, आ, उसने वो कर दिया कि नहीं नहीं मैं शादी कर लेती हूँ, लालच में आ गई। नहीं, she agreed just to keep the honour of her family, अपनी फैमिली की इज्जत के लिए वो मान गई थी। दूसरा क्वेश्चन उसने रिजेक्ट क्यों करा? भाई प्रिंसिपल्स, उसके कुछ सिद्धांत है जिंदगी के, है ना, क्योंकि उसने देख लिया दूल्हा बहुत ही लालची है, शक्ल देखते ही पांच हजार रुपए एक दहेज मांग रहा है, राइट, और अगर मेरे मुंह पे पॉक मार्क्स हैं, मुझसे शादी करने के लिए भी रेडी है, बट उसे दहेज चाहिए। तो उसने बोला कि इतने लालची आदमी से तो मैं शादी करके वैसे भी खुश नहीं रह पाऊंगी, ठीक है। यहाँ तक कि जब रामलाल ने अपनी जो पगड़ी थी टर्बन वो भी बिशाम्बर की फीट में रख दी, तब भी उसका जो दिल था वो नहीं पिघला। Then Bholi decided that enough was even, enough was enough, she threw away the garland. तो उसने जो माला थी वो अपनी फायर में डाल दी एंड उसने मना कर दिया कि मैं मीन, ग्रीडी और कवर्ड आदमी से शादी नहीं करूंगी, ठीक है। और इससे हमें पता चलता है कि अब भोली हेजिटेंट यानी कि हिचकिचाती नहीं थी, वीक नहीं थी, स्टैमरिंग गर्ल नहीं थी जो रुक रुक के अटक अटक के बोले। वो एक डिटरमाइंड लड़की बन गई थी, है ना, एक दृढ़ लड़की, एक बोल्ड लड़की बन गई थी जो सैक्रिफाइस करती है कुछ भी अपने प्रिंसिपल्स के लिए और अपने फैमिली के ऑनर के लिए। तो ये क्वेश्चन बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको प्लीज आप लोग याद कर लेना, ठीक है। मैम क्लास कब होता है? बेटा रोज क्लास होता है साढ़े सात बजे।
Okay, so I hope this is clear. Next देखते हैं एक बारी कि क्या लिखा हुआ है, just give me a sec. चलो, सो लिखा हुआ है why was the 20th century called the era of books? So the book that saved the earth से ये क्वेश्चन है। Hello ma'am, good evening, sorry I forgot about the class. Question समझ बेटा, अगर आपको पेपर में ऐसा फील हुआ है ना, तो आप देखो कि वो क्यों हुआ, कहाँ पर कमी रह गई आपकी प्रिपरेशन में, इस चीज को समझो कि किस टाइप से आपके स्कूल ने क्वेश्चन दिए है ना, उसको एनालाइज करो। अपने, अपने आप को एक घंटा दो, पेपर लेकर बैठो और एनालाइज करो कि अगर मेरे साथ ऐसा हुआ तो क्यों हुआ, ठीक है। अगर मेरा पेपर छूटा तो क्या मैंने इनफ प्रैक्टिस नहीं करी थी लिखकर? क्या आप लिख, लिखने की प्रैक्टिस करके गए थे? क्या आपने खुद से सैम्पल पेपर सॉल्व किया था एक या दो बार, तीन घंटे का टाइमर लगाकर? मैं लिख कर दे रही हूँ, आपने नहीं किया। मैं, मैं मेरी गट फीलिंग से बता सकती हूँ, मैं आज तक आपसे मिली नहीं हूँ, आपने नहीं किया है ना। बात ये है बेटा, देखो पॉइंट इज कि आप डेली पढ़ते हो, ठीक है, बट डेली सही टेक्निक से पढ़ना पड़ता है, ठीक है। तो आप अपनी गलतियों से अब सीखो। बोर्ड एग्जाम फाइनल एग्जाम है, उसमें अभी टाइम है, अभी भी आप सीख के इम्प्रूव कर सकते हो। आप सीखो कि आपका पेपर छूटा तो क्यों छूटा, आप और कैसी चीज़ें हैं जिनमें आप इम्प्रूव कर सकते हो, किस टाइप का क्वेश्चन आपके पेपर में पूछा गया है। अपना सैम्पल पेपर में टाइमर लगाओ, ठीक है, और, अ, उसे प्रैक्टिस करने की कोशिश करो ताकि आपकी एक हैबिट डेवलप हो कि हाँ भाई तीन घंटे में पेपर करना है। कुछ बच्चों ने देखो ढाई घंटे में ख़त्म किया, क्यों करा ढाई घंटे में ख़त्म? प्रैक्टिस। द ओनली थिंग जो आपको इधर से इधर लेकर जाएगी वो है प्रैक्टिस, बस। इंग्लिश के पेपर में यही है, ठीक है। लेंदी होता है इंग्लिश का पेपर, मैं मानती हूँ थोड़ा सा लेंदी लगता है बच्चों को क्योंकि अलग-अलग सेक्शंस में डिवाइडेड होता है, बट अगर आप उसकी प्रैक्टिस करके जाओगे ना, प्रिपेयर्ड अच्छे से, स्मार्ट वर्क, हार्ड वर्क के साथ स्मार्ट वर्क तो नहीं होगा। क्लास टाइमिंग्स 7:30 PM daily. चलिए, Why was the 20th century called the era of books? 20th century को era of books क्यों बोला गया है ये आपको बताना है। सो, सबसे पहले आप बोलोगे because they were the encyclopedias of knowledge. हमारी बात हो रही है, है ना, हम लोग इतना पढ़ते हैं, बुक्स है हमारे आसपास, नॉलेज है, सब चीजों के लिए बुक्स है, एंट ईटर्स से लेके जूस तक। Books were use to educate people and teach them. Books किस लिए यूज होती हैं? लोगों को एजुकेट करने के लिए, उन्हें पढ़ाने के लिए। In fact book were a very important part of the part of life of the people. Next, what does Noodle tell think tank about the books? तो नूडल जो है वो थिंक टैंक को बुक्स के बारे में क्या बताता है ये आपको बताना है।
सो आप बोलोगे initially Think Tank consider book as a crude refreshment, उसे लगता है कि शायद ये कोई खाने की चीज है, सैंडविच है। बट लेटर नूडल उसको बताता है कि शायद जो अर्थलिंग्स हैं, जो लोग अर्थ पे रहते हैं, वो इसको खाते नहीं हैं, बट वो उसको शायद कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, गॉट इट? चलो next, how did Think Tank misinterpret innocent nursery rhymes? अब जो बेचारा थिंक टैंक था उसने जो नर्सरी राइम्स है उसे मिस इंटरप्रेट किस तरीके से किया, यानी कि लिखा कुछ और था नर्सरी राइम्स में और वो समझ कुछ और गया, ये उसने क्यों करा? So Think Tank heard Omega transcribe certain nursery rhymes. अब थिंक टैंक ने सुना कि ओमेगा ना कुछ कुछ तो नर्सरी राइम्स बता रहा है, ठीक है, जैसे कि Mistress Mary, the cat and fiddle, Humpty Dumpty had a great fall. जब ये सारी पोम्स उसने सुनी, so Think Tank concluded that earthlings were superior to them. वो इन सबको लिटरल मीनिंग में लेकर जा रहा था एंड उसे लगा यार ये जो अर्थ के लोग हैं ना ये तो बहुत आगे बढ़ गए हैं, ये मुझसे बहुत ज्यादा सुपीरियर है एंड ये क्या कर रहे हैं, प्लान कर रहे हैं अटैक, ये तो मुझ पे अटैक कर लेंगे, मैं हम्प्टी डम्प्टी की तरह दिखता हूं, मैं यहाँ से भाग लेता हूँ। ठीक है, next, why are books referred to as a man's best companion? Which book saved the earth from Martians in invasion? ठीक है बेटा, ये कौन है, चला गया ऊपर कमेंट। मैं ना आप सबको एक बात बता दूं, जब भी आप class 10th में हो, आप क्लास सेकंड में नहीं हो कि आपसे पूछा जाएगा कि राम कौन थे और पेपर में भी आएगा कि राम कौन थे। ठीक है, समझ में आया? हाँ, पता नहीं कौन है, नाम तो नहीं आ रहा। हाँ, बैंकिंग बीटीएस आर्मी, ओ बैंटैंग बीटीएस आर्मी, सॉरी। ठीक है, तो आप सेकंड क्लास में नहीं हो बेटा कि ये पूछा जाएगा कि सीता कौन थी तो आ जाएगा सीता कौन था। ठीक है, आप class 10th में हो, ठीक, एंड वो जमाना चला गया है जब स्कूल वाले एग्जैक्ट क्वेश्चन कॉपी करके देते हैं। और मैंने हमेशा हमेशा, चाहे वो प्रीवियस ईयर हो चाहे वो इस साल का बोर्ड एग्जाम हो, हमेशा मैंने बच्चों को बोला है कि जब आप क्वेश्चन आंसर्स को याद करके जाओगे ना, तो अगर आपके स्कूल में कोई क्वेश्चन आंसर आ रहा है और आपने अगर आज तक तमीज से पढ़ाई करी है जैसे आपको बताई गई है, तो आप वो कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आ सकते हो, अपने आप लिख कर आ सकते हो अगर आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीजें याद है। ये मैंने हमेशा बोला है, समझ में आया आपको? मैंने ये कभी नहीं बोला कि बेटा ये एग्जैक्ट आएगा, मैंने हमेशा बोला है कि वो घुमाकर जरूर आपको चीजें दे सकते हैं, बट अंदर का जो कंटेंट है ना वो एक ही है।
तो अगर आप अपने दिमाग से यूज करोगे, अगर आप सैंपल पेपर वाली क्लास देखोगे, अगर आप मैराथन्स देखोगे, अगर आप हर एक क्वेश्चन देखकर जाओगे ना, तो आप वो लिखने की हालत में होगे। आप कभी भी खाली नहीं छोड़कर आओगे पेपर। आपको पता होगा कि इसका आंसर ये है और मुझे इस तरीके से लिखना है कि दो लाइन में इस आंसर की उठा सकता हूँ, चार यहाँ से, और मैं अपना आंसर बना के लिख कर आ सकता हूँ। सो ये मैंने हमेशा बोला है, ठीक है। अब आपको कितना ये बात बेटा समझ में आई, ये आपके ऊपर है। बेटा नाविद खान दफा हो जाओ please, I don't like this type of bullshit in my class, ठीक है। मुझसे इस तरीके से बात मत करना, बिकॉज आप मुझे यहाँ कुछ दे नहीं रहे हो खड़े रहकर पढ़ाने के, ठीक है। जब आप कुछ दे रहे हो ना मुझे, तब आप, तब, तब भी मैं ये हक नहीं देती आपको इस तरीके से बात करने का। तो अपनी थोड़ी तमीज़ में रहो और अपने कान को खोलो। आप जिस टोन में बात करोगे अब मैं आपको उसी टोन में आंसर देती हूँ। अपने कानों को खोलो, अपने कानों का इलाज कराओ, पीछे जाओ। छह बार बता चुकी हूँ कि साढ़े सात बजे होती है क्लास रोजाना। तमीज़ से पूछा होता तो तमीज़ से बेटा करके जवाब देती, ठीक है। और अगर मैं, मैं पढ़ा रही हूँ ना तो मेरा पूरा टाइम ध्यान वहां पर नहीं है, तो अगर मैं कमेंट्स को नहीं देख पा रही हूँ ना तो फालतू बकवास मत किया करो, ठीक है। वेट किया करो, पूरा टाइम यूं करके नहीं पढ़ा रही हूँ मैं, यहाँ नहीं लिखी हुई मेरी चीजें, यहाँ लिखी हुई हैं। अलग बदतमीज लोग हैं यार, खरीद लिया ऐसा लगता है। हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर पढ़ रहे हैं ना, ऐसा लगता है हमें खरीद के बैठे हैं। कोई भी आएगा कुछ भी बोलेगा चला जाएगा, बकबक कर रही है, ये कर रही है, वो कर रही है। अबे तेरे घर पर कर रही हूँ क्या? अपने चैनल पे खड़े होके कर रही हूँ। तू पैसे थोड़ी दे रहा है मेरे को, फ्री में ही तो पढ़ रहा है ना आके। बकबक कर रही है, क्या होता है, बकवास कर रहा है। चलो आगे आओ। बकबक नहीं करूंगी तो कैसे पढ़ाऊंगी, रोबोट थोड़ी हूं पढ़ाती जाऊं मैं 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 कुछ तो बीच में बोलूंगी ना। क्या चाहते क्या हो? कमेंट का जवाब ना दो तो बकबक कर रही है, कमेंट का जवाब दे दो तो पढ़ा नहीं रही है, खाली बातें करती है। ट्रोल तो हम करेंगे ही, खुद के बस की कुछ है नहीं, खुद ना तो पढ़ा सकते हैं ना पढ़ सकते हैं, बकवास करा लो।
चलिए, Why are books referred to as a man's best companion? लिखा हुआ है बच्चों कि बुक्स को बेस्ट कंपेनियन क्यों बोला जाता है, ठीक है, बुक्स को बेस्ट कंपेनियन क्यों बोला जाता है इंसान का। अब एन फ्रैंक वाले चैप्टर में भी हम लोगों ने देखा क्या कि एन फ्रैंक ने बोला कि भाई बुक जो मेरी डायरी है वो मेरी बेस्ट फ्रेंड है, राइट, और बुक्स को बेस्ट कंपेनियन भी बोला जाता है। तो ऐसे क्यों बोला जा रहा है ये आपको बताना है। Which book save the earth, और कौन सी ऐसी बुक है जिसने अर्थ को बचा लिया, किससे बचा लिया? मार्शियल इन्वेजन से बचा लिया, ठीक है। Yes, yes, so books have been called a man's best companion as they always teach the right things. किताबें हमें हमेशा सही चीजें सिखाती हैं, वो हमारे बेस्ट कंपेनियन इसलिए भी हैं बिकॉज हमारे बेस्ट फ्रेंड्स हमें छोड़ सकते हैं in the hour of need, but book हमें कभी भी नहीं छोड़ेगी। बुक हमेशा हमें ज्ञान देगी ही, है ना, हमसे कुछ लेगी नहीं बदले में, ठीक है। A book of nursery rhyme save the earth from Martian in invasion. So book का नाम क्या था, आप लोग कमेंट सेक्शन में स्पैम करोगे और यहाँ पर लिखना है कि भाई एक नर्सरी राइम्स की बुक थी जिसने अर्थ को बचा लिया from the Martian invasion. Okay ma'am, do we have to learn all the answers और just the की point? See my point is कि आप लोग रट्टा मत मारो, ठीक है वेद, रट्टा नहीं मारना। The only thing I want is कि ब्लैंक मत जाओ। अब वो आपके ऊपर है कि आप एक डीप लर्निंग कर लो या डीप, uh, रीडिंग कर लो इन क्वेश्चन आंसर्स की, कि आपके दिमाग में बैठ जाए, ठीक है, आपके दिमाग में बैठ जाए कि हाँ यार आंसर को इस तरीके से फ्रेम करना है, फिर चाहे वो हमसे कुछ मर्जी पूछ ले हम लोग लिख कर आ जाएँगे, है ना। अब कौन से क्वेश्चंस आएँगे तो हमें भी नहीं पता। ये वो क्वेश्चन है जो मोस्ट रिपीटेड है, ये वो क्वेश्चन है जो हर साल बच्चा करके जाता है और उसके पेपर में मचा कर आता है। क्यों? क्योंकि वो पढ़ता अच्छे से है, ठीक है। तो अच्छे से आप लोग याद करके जाओ, अच्छे से पढ़कर जाओ इनको। इसके बाद इतनी गारंटी है कि कोई क्वेश्चन आ रहा है ना, चाहे कुछ भी आ रहा है question, same question same language में नहीं आ रहा, अगर घुमाकर भी पूछा है तो भी आप मान लो इन दोनों से कुछ घुमाकर पूछा है तो आप आधा इससे आधा इससे लिखकर अपना आंसर बनाकर आ सकते हो अगर आपको याद है ये चीज, ठीक है। Yes, mother goose, mother goose, mother goose, very nice. Next आगे चलते हैं। What guesses are made by think tank about the books found on earth? तो लिखा हुआ है कि जो बुक्स हैं है ना अर्थ पे, थिंक टैंक क्या क्या गेस कर रहा है कि भाई ये क्या क्या चीजें हैं, ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। So after seeing the books think tank jumps to a strange conclusion. वो एक अजीब से कंक्लूजन पे आ जाता है। ही सेज कि बुक्स आर सैंडविचेस, कि ये किताब तो सैंडविचेस से खा जाओ, और ऑर्डर भी कर देता है अपने क्रू को कि मुझे खा कर दिखाओ, ठीक है, इसको खा लो तुम लोग। He asks Omega to eat it. At last, Oop bites the corner of the book and reports that it is not बेचारा वो अपने जूनियर को देता है, वो अपने जूनियर ऊप को देता है और ऊप बोलता है कि अच्छा नहीं है, बहुत सूखा है, मुझसे नहीं खाया जाएगा। फिर नूडल गेस करता है कि actually they are not for eating, maybe they are communication devices, ठीक है। Noodle again suggest that they are perhaps for eye communication. तो जैसे ही नूडल बोलता है कम्युनिकेशन डिवाइसेस है, थिंक टैंक बोलता है कान पे लगाकर सुनो आवाज आएगी, जैसे कि कोई मोबाइल फोन हो, ठीक है। बट नूडल फिर करेक्ट करता है कि शायद ये ना आई कम्युनिकेशन है, पढ़ने के लिए है, कान पे लगाने के लिए नहीं है, ठीक है। चलो next, Noodle avoids offending Think Tank but at the same time he corrects his mistake. How does he manage to do that? लिखा है भाई देखो, जो नूडल है वो थिंक टैंक को ऑफेंड भी नहीं करना चाहता, गुस्सा भी नहीं दिलाना चाहता, एट द सेम टाइम वो उसकी गलतियों को करेक्ट भी करता है। करता है कि नहीं बताओ? तो वो ये चीजें कैसे कर पाता है ये आपको बताना है, ठीक है। चलो, so Noodle avoids offending Think Tank but at the same time he corrects his mistake in a very clever way. अब पढ़ लो यार, अब रहन दो, बस हो गया वो टॉपिक। यार मैं जेन्युइनली ही गुस्सा नहीं करना चाहती, मैं बहुत ज़्यादा थैंकफुल फील करती हूँ और मैं अपने बच्चों से बहुत प्यार करती हूँ। जो मुझे जानता है उसे पता होगा कि मैं अपने बच्चों से बहुत प्यार करती हूँ, ठीक है। कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो बहुत मतलबी होते हैं और जो सिर्फ यूट्यूब पर अपने फ़ायदे के लिए आते हैं कि ठीक है भाई, मतलब सब अपने फ़ायदे पे, बट एक बॉन्ड हो जाता है टीचर का पढ़ाते हुए कि मैं मेरे बच्चों को पढ़ा रही हूँ और मुझे जाना है चैनल पे, एक बॉन्ड है बच्चों के साथ, ठीक है। तो उसमें ना मैं मतलब इग्नोर एक लिमिट तक ही कर सकती हूँ। लाइक मैं आधे घंटे से अगर किसी को इग्नोर कर रही हूँ फिर भी कोई फालतू बोल रहा है तो मैं, मेरा रिएक्शन आएगा। अब वो कुछ भी कोई बोले, मैं बाकी टीचर्स की तरह नहीं हूँ, क्योंकि शायद वो इसको एज अ प्रोफेशन ही देखते हैं, बट ये मेरे लिए थोड़ा पर्सनल हो जाता है। तो मुझे लगता है यार टीचर्स की इज्जत बहुत बड़ी चीज़ है, तो इज्जत तो दो, बस ऐसा लगता है मुझे कि अगर चैनल पे पढ़ने आ रहे हो तो कुछ नहीं दे सकते, कुछ मांग भी नहीं रही मैं तुमसे, कोई पैसा नहीं मांग रही मैं तुमसे, तो तुम इज्जत दो, दैट्स इट। वो भी नहीं दे सकते ना तो फिर चुप रहो और निकलो, बस ऐसा लगता है मेरे को। इट इज नॉट घमंड, इट इज सेल्फ रिस्पेक्ट। बस बात सेल्फ रिस्पेक्ट की जहाँ आ जाती है वहां फिर मैं किसी के नहीं सुनते हैं। So coming back, so Noodle avoids offending Think Tank. अब वो ऑफेंड तो कर नहीं सकता क्योंकि उसे पता है भाई मुझसे बड़ा है, है ना, मतलब मुझसे हायर पोजीशन पे है, ब-, बुरा मान गया तो दिक्कत हो जाएगी। बट सेम टाइम पे वो उसे करेक्ट करता है कैसे? He used to present his idea as a thing of less importance. अब उसे लगा यार अगर मैं ना इसके ऊपर बोलूंगा कि नहीं तुझे नहीं आता मुझे आता है तो चिढ़ जाएगा थिंक टैंक, तो वो अपने आइडियाज को छोटा दिखाता है कि सर मेरे पास ना एक फालतू सा आइडिया है, ऐसे करके बोलता है और ऐसे करके वो थिंक टैंक को बच्चों करेक्ट करता है। नेक्स्ट पे आते हैं, What was Tricki's condition when Mrs Pumphrey recollected him? Tricky की कंडीशन क्या थी जब मिसेस पम्फ्रे ने उसको रिकलेक्ट किया? ठीक है, ये आपको बताना है। सो, सबसे पहले ट्रिकीज ईयर्स वर फ्लैपिंग। भाई ट्रिकी तो ट्रिकी बन गया था, ट्रिकी हमारा फ्लेक्सिबल कुत्ता बन चुका है। अब वो वैसा मोटू सा डॉगी नहीं रहा जिससे बेचारे से चले ना जाए, right. So Tricki's ears were flapping, his tail was waving. वो एक बहुत ही हार्ड मसल्ड एकदम यू नो मस्कुलर एनिमल में, एकदम थिन फ्लेक्सिबल एनिमल में ट्रांसफॉर्म हो गया था। His chest was almost brushing the ground and बहुत ज्यादा एक्टिव हो गया था वो, है ना। पहले वो था एक अनइंटरेस्टिंग ऑब्जेक्ट, किसी को उसमें इंटरेस्ट नहीं था, बट नाउ वो बहुत ज्यादा एक्टिव हो गया था। And the other dogs enjoyed his company. बाकी के डॉग्स को भी उसके साथ खेलने कूदने में काफी ज्यादा मजा आ रहा था। नेक्स्ट पे चले, चलो। How did Mrs Pumphrey and her servant behave? भाई इन्होंने बिहेव कैसे किया जब उसे लेके ज-, जाया जा रहा था? तो आप पहले बोलोगे पूरे के पूरे स्टाफ को जगा दिया, तू भी आ, तू भी आ, तू इसके कपड़े ला, तू इसके खाने के बाउल्स ला, दिन में इसमें खाएगा, दोपहर में इसमें खाएगा, सारा हल्ला मचा दिया। Maids rushed in and out bringing his day bed, night bed, cushion, toys, everybody was in tears, सब रो रहे हैं। Mrs Pumphrey gave a desperate cry. Mrs Pumphrey तो दहाड़े मार मार के रो रही हैं। When Tricki was sent to the surgery. Next, what was Tricki's ailment? Tricky को बीमारी क्या थी and how did it worry Mrs Pumphrey? और मिसेस पम्फ्रे उससे किस प्रकार चिंतित हो रही थी ये आपको बताना है, ठीक है। Next, so Mrs Pumphrey had a dog name Tricki. सबसे पहले आप बताओगे भाई इनके पास एक कुत्ता है और उस कुत्ते का नाम क्या है, ट्रिकी है। इनडायरेक्टली वो खुद ही रिस्पॉन्सिबल थी अपने डॉग की इलनेस के लिए, क्योंकि वो उसे लिटिल एक्स्ट्रा मील्स देती थी, यानी कि खाना तो दे ही रही है, खाने के अलावा बीच बीच में एक्स्ट्रा जो मील्स हैं वो भी दे रही हैं, साथ ही साथ not given any physical exercise, उसे एक्सरसाइज नहीं दे रही। तो इससे क्या होगा, डॉग बीमार हो गया, उसने वॉमिटिंग करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से वो बहुत ज्यादा परेशान हो गई कि उन्हें वेट को बुलाना पड़ा, डॉक्टर हीरियट को, फॉर हिज ट्रीटमेंट, ठीक है। Next, why was Doctor Herriot confident that Tricki will be in hospital soon? Doctor Herriot इतने ज्यादा कॉन्फिडेंट क्यों थे कि भाई जो हमारा ट्रिकी है ना वो हॉस्पिटल जाएगा जल्दी। So Doctor Herriot was shocked to see Tricki's condition. जब डॉक्टर हीरियट पहले भी ट्रिकी से मिले तो वो बहुत ज्यादा शॉक्ड हो गए कि यार ये क्या हालत बना दी है, क्या कंडीशन कर दी है इसने इसकी। He knew that the latter, latter मतलब जिसकी बाद में बात हो रही है ट्रिकी की, कि ये बहुत जल्द हॉस्पिटलाइज होगा because he was unable to move, क्योंकि ये एकदम ब्लॉटेड सॉसेज की तरह लग रहा है, ये तो हिल भी नहीं पा रहा, ये बेचारा बहुत जल्दी हॉस्पिटल में आने वाला है। He had become hugely fat like a bloated sausage and his tongue lolled from his jaws.
Next, how would you describe the behaviour of the rich woman Mrs Pumphrey pampering and overfeeding Tricki? तो आप मिसेस पम्फ्रे के बिहेवियर के बारे में क्या बोलना चाहेंगे बच्चों, ये आपको बताना है। सबसे पहले भाई आप बोलोगे बहुत ही सिली बिहेवियर था, बहुत ही थॉटलेस मैनर में उन्होंने यहाँ पर बिहेव करा, ठीक है, इनडायरेक्टली वही रिस्पॉन्सिबल थी उसकी हेल्थ के लिए, and total waste of money था। But this behaviour is very common among rich people, क्योंकि जो लोग अकेले रहते हैं, जो लोग रिच होते हैं, तो ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा कॉमन है कि वो लाड प्यार में अपने कुत्ते की तबीयत खराब कर ही लेते हैं, ठीक है। Next, what suggestions were given by Doctor Herriot to Mrs Pumphrey at the initial stage? Initial मतलब स्टार्ट, तो एकदम स्टार्टिंग में, एकदम स्टार्टिंग की स्टेज में डॉक्टर हेरियट ने क्या क्या सजेशन दिए मिसेस पम्फ्रे को। सो, यहाँ पर आप बोल सकते हो भाई उन्होंने बोला था कट डाउन कर दो। कट डाउन मतलब क्या होता है, रिड्यूस कर दो भाई, कम कर दो जो स्वीट थिंग्स आप उसको दे रहे हो, क्योंकि कुत्तों को मीठा नहीं देना चाहिए, है ना। तो क्या बोला था भाई, रिड्यूस कर दो sweet things and not to give extra food, उसे एक्स्ट्रा फूड मत दो। He also suggested to give him more exercise, कि उसे स्ट्रिक्ट डाइट पे रखो और उसे ज्यादा से ज्यादा एक्सरसाइज दो। Next, why was Mister Herriot tempted to keep Tricki as a permanent guest? Mister Herriot इतने ज्यादा टेम्प्टेड क्यों थे कि यार ट्रिकी को तो ना मैं ही रख लेता हूँ एज अ परमानेंट गेस्ट, ऐसा क्यों करा उन्होंने? सो, आप सबसे पहले बोलोगे कि Mrs Pumphrey used to send a lot of things, भैया ये बहुत सारी चीजें भिजवाती थी, ठीक है, एग्स, वाइन, ब्रांडी ट्रिकी के लिए, but nothing was given to Tricki, क्योंकि उसकी प्रॉब्लम ही खाना है। जब किसी की प्रॉब्लम ही खाना है और आप उसे खाना ही भिजवाओगे तो उसे नहीं दिया जाएगा। All the things were consumed by the doctor. अब सारी चीजें कौन खा जाता था? डॉक्टर, और जो बाकी के मेंबर्स हैं हॉस्पिटल के वो खा जाते थे। Hence Mister Herriot was tempted to keep Tricki as a permanent guest, and hence Mister Herriot को क्या हुआ, उन्हें लगा यार ट्रिकी को ना मैं यहीं रख लेता हूँ, ठीक है। चलो जी, समझ में आया? Can I get a solid yes ma'am in the comment section? एक तो मुझे समझ नहीं आ रहा आज बच्चे गए कहाँ, या तो आज आधे बच्चों का पेपर था तो वो अपने चिल मोड में अपने नेक्स्ट पेपर की तैयारी कर रहे होंगे, ऐसा भी हो सकता है, ये भी बात हो सकती है। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। हाउ डिड, अरे यार एक तो ये बार बार ही टच होता है ना। How did the vet cure Tricki of his ailment? जो हमारे डॉक्टर हेरियट थे उन्होंने ट्रिकी को किस प्रकार से ठीक करा ये आपको बताना है। So Tricki was kept in a warm box. सबसे पहले आप लोग क्या लिखोगे बच्चे कि ट्रिकी को एक गर्म बॉक्स में, एक वार्म बॉक्स में रखा गया, ठीक है।
He was given plenty of water, उसे ढेर सारा पानी दिया गया। He was made to walk freely from the third day, और तीसरे दिन से ना उसे थोड़ा सा वॉक के लिए छोड़ा गया। He was served food, उसे खाना तो दिया गया बट वीआईपी तरीके से नहीं, उसे बाकी डॉग्स के साथ फाइट करके अपना खाना लेना पड़ा, जिससे कि जो एक्सरसाइज की उसकी बॉडी को जरूरत थी वो एक्सरसाइज भी उसे कहीं ना कहीं मिली। It gave him the needed exercise. He started running, playing, fighting with other dogs and soon he transformed into a healthy, golden, silky, muscular and flexible dog. ठीक है, next, in the end of the lesson Mrs Pumphrey says this is a triumph of surgery. तो मिसेस पम्फ्रे ये क्यों बोलती है कि भाई this is a triumph of surgery, ये आपको बताना है। So Mrs Pumphrey's dog Tricki had fallen ill. सबसे पहले आप ये लिख दोगे कि भाई जो मिसेस पम्फ्रे का डॉग था ट्रिकी, वो बहुत ज्यादा बीमार हो गया था एंड उसे एडमिट करना पड़ा हॉस्पिटल में for the treatment, right. Doctor Herriot ने उसे बहुत सारा पानी, मतलब बेसिकली आप ये बताओगे उसे ठीक कैसे किया, ठीक है। पहले आप ये बता दोगे जो हमने अभी डिस्कस किया, फिर आप आगे लिख सकते हो कि भाई जब मिसेस पम्फ्रे कलेक्ट करने आई, so Tricki jumped her into her lap. Tricky को देख करके वो जंप कर रहा है, लिख कर रहा है, ठीक हो गया है, वो अपने इमोशंस को रोक नहीं पाई, अपने आंसुओं को रोक नहीं पाई, और इसलिए उन्होंने उसे पूरा रिकवर देख के क्या बोला कि it's a triumph of surgery. ठीक है गाइस, चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। Why did Hari Singh, what did Hari Singh say about the different reaction of people when they are robbed? तो ये मैंने आपको पहले भी बताया है, पहले भी कराया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि जो हरि सिंह है उसने क्या बताया है अलग-अलग रिएक्शंस के बारे में। जब लोगों को यू नो चोरी होती है उनके यहाँ, तो कौन से अलग-अलग टाइप के रिएक्शंस निकल कर आते हैं, ये आपको बताना है। सो हरि सिंह ने बोला कि जो ग्रीडी आदमी है वो डर दिखाएगा। मैंने एक इसकी लिस्ट भी बनवाई थी, किसी को याद है? हाँ जी, इसकी लिस्ट बनवाई थी मैंने, किसी को याद है कि नहीं? बनवाई थी ना कि ग्रीडी आदमी डर दिखाएगा, rich man showed anger, poor showed acceptance, careless man would not even notice, but a man like Anil would be sad when discovered that he was stolen, not because of the loss of money but because of loss of trust. Next, in which queer way did Anil make a living? तो अनिल कौन सा ऐसा स्ट्रेंज से, अतरंगी से तरीके से पैसे कमाया करता था, ये आप लोगों को बताना है। सो, सबसे पहले आप बोलोगे बाय बोरोइंग मनी। पहला उसका स्टेप था वो पैसे लेता था, ठीक है, कर्जा लेता था। Repaid the loan when he earn money. जब भी उसको यू नो अपनी राइटिंग से, वो राइटर था, मैगजीन के लिखता था, पैसे आते थे तो जो कर्जा लिया है वो चुका देता था। अब वो अपनी जिंदगी फ्लो ऑफ मनी के अनुसार जीता था, यानी कि जब पैसे होते तो बाहर जाता, दोस्तों के साथ एंजॉय करता, जब पैसे नहीं होते तो अपने जो खर्चे थे, अपने जो एक्सपेंस थे वो वो कहीं ना कहीं कम कर दिया करता।
Next, Hari Singh did not catch the train deliberately. Hari Singh ने क्या करा, जानबूझ के ट्रेन नहीं कैच करी। अगर वो चाहता तो वो बड़ी आराम से ट्रेन पकड़ सकता था, बट यहाँ पर उसने नहीं करा। वाई? ऐसा क्या हुआ, ऐसा उसके दिल और दिमाग में क्या आया कि उसने ऐसा नहीं करा? सो, सबसे पहले आप बोलोगे because his inner conscience held him back. भाई उसकी अंतरात्मा बदल गई थी, अंदर से बदल गया था वो, है ना। मॉरल लेवल पे अच्छा नहीं लग रहा था उसको, उसे लग रहा था कि अनिल को ना ये बुरा लगेगा कि मैंने उसका ट्रस्ट तोड़ दिया है। और मोर ओवर वो जो लर्निंग का चांस था कि वो मुझे पढ़ा रहा है, लिखा रहा है, अगर मैं पढ़ लिख गया तो मैं और ज़्यादा पैसे कमाऊँगा, तो ये जो लर्निंग का चांस है ना, ये नहीं खोना चाहता था वो। तो इस inner self was transformed. Next, how did Anil come to know that Hari Singh had run away with his money? Anil को कैसे पता चला होगा कि जो हरि सिंह है वो पैसे लेकर भाग गया है? बताओ भाई। So perhaps Anil might have woken up at night and discovered that Hari was not present in the house. अब आप बोल सकते हो ऐसा भी हो सकता है कि अनिल उठा हो और उसने देख लिया हो कि ना तो पैसे हैं ना हरि सिंह है। या moreover he found the wet note under his mattress. हो सकता है सुबह जब उसने गीले नोट, वेट नोट्स देखे हो, वो समझ गया हो, हाँ ना, कि आ, ये पैसे लेकर भागा था। Because out of that he gave a fifty rupee note to Hari and reacted normally. Why did Hari Singh want to become an educated man? Who helped him in it? Educated आदमी क्यों बनना चाहता था? Because an educated man can earn and get everything. उसको इस बात का, भले ही चोर था, बट उसको इस बात का रियलाइजेशन था कि एक जो एजुकेटेड आदमी होता है ना, वो अपनी लाइफ में कुछ भी कर सकता है। समझ रहे हो, वो अपनी लाइफ में कुछ भी कर सकता है, कुछ भी कमा सकता है। So Anil wanted to help him with this work. He started giving him lessons in English. अब अगेन सेम क्वेश्चन देखो ट्विस्ट करके पूछा है कि हरि सिंह ग्रेटफुल क्यों था अनिल पे, तो आप ये भी बताओगे भाई अनिल के लिए ग्रेटफुल था क्योंकि वो उसे पढ़ाना सिखा रहा था। तो एक ही क्वेश्चन बच्चों अलग-अलग तरीके से आ सकता है और आप लोगों को अलग-अलग, अ, तरीके वाले जो क्वेश्चन हैं उन्हें कैसे अटेम्प्ट करना है यही सीखना है क्वेश्चंस की डीप रीडिंग करके। ठीक है गाइस, गॉट इट? बेटा आर्यन क्या चाहते हो आप, कितना स्पैम करना चाहते हो? जब तक आपका कीबोर्ड ना टूट जाए तब तक स्पैम करोगे? है मेरी जान, मैं गजनी नहीं हूं बेटा। मैम आप तो सुखोई में पढ़ाते हो, सुखोई में पढ़ाते हो बेटा, मुझे पता है, मैं गजनी थोड़ी हूँ।
चलो, Anil's large heartedness transform Hari Singh completely, comment. तो अनिल का जो इतना बड़ा दिल था उससे हमारा जो लड़का था हरि सिंह पूरा ट्रांसफॉर्म हो गया, राइट right? पूरा का पूरा ट्रांसफॉर्म हो गया। कैसे? तो सबसे पहले आप बोलोगे भाई वो कन्वेंशनल व्यूज में बिलीव नहीं करता, वो तकियानुसी बातों में बिलीव नहीं करता, ठीक है। उसके पास हरी के लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर था। This is despite the fact that Anil was aware of Hari's money stealing habits. कोई और होता अभी तक इसे घर से बाहर निकाल चुका होता, इसे पता था छोटी मोटी चोरियां करता है, उसके बावजूद अनिल ने उसे अपने घर में रखा, ठीक है, और कभी भी अपने मन में कोई गंदी भावना, बदले की भावना या गुस्से की भावना नहीं आने दी। अब जो हरि सिंह था वो भी इस बिहेवियर से बहुत ज्यादा टच था कि अनिल माफ भी कर देता है, भूल भी जाता है। सो, अनिल ने वैसे तो बहुत काइंड काइंड एक्शंस करे हैं टुवर्ड्स हरि सिंह। मेजर क्या था? When Anil decided not to hand him to the police, कि अनिल को पता था इसने चोरी करी है, अनिल ने तब भी उसे एक चांस दिया और पुलिस के हवाले नहीं किया। और जो हरि सिंह है got completely transformed by Anil's kind nature. तो जो उसका अच्छा नेचर था, जो काइंड नेचर था, जो बड़ा दिल था, उसकी वजह से यहाँ पर, जो हमारा चोर था वो पूरा का पूरा ट्रांसफॉर्म हो गया, ठीक है। बहुत सारे बच्चे मुझसे क्लास का टाइम पूछ रहे हैं बार बार। बच्चे क्लास का टाइम है सेवन थर्टी पी एम, ठीक है, सेवन थर्टी पी एम पे रोजाना क्लास होती है, ओके। चलो next, what great qualities made Ausable a successful secret agent. अब आपको बताना है भाई ऑसिबल के अंदर ऐसी कौन सी महान, कौन सी ऐसी ग्रेट क्वालिटीज थी जिससे कि वो एक सक्सेसफुल सीक्रेट एजेंट बना। सो, आप बोलोगे भाई देखो अलर्ट था, है ना, उसका दिमाग जो था वो अलर्ट रहता था कि कौन सी सिचुएशन में मैं कौन सी कहानी बना सकता हूँ। कूल हेडेड पर्सन था, प्रेजेंस ऑफ माइंड काफी ज्यादा था। तो ये, ये जो वर्ड है ना, cool headed person, presence of mind, alert, resourceful, ये वर्ड्स याद कर लो। इसे बोलते हैं ऐसे डीप वाले वो। Naved, sorry ma'am, it's okay, if you realise your mistake it's okay, but कभी भी किसी की क्लास में, मैं नहीं, किसी भी, किसी की भी क्लास में जाके ऐसा मत बोलना, क्योंकि बेटा आपको नहीं पता कि एक टीचर अपनी पर्सनल लाइफ में किन प्रॉब्लम से डील कर रहा है और वो तब भी आके कैमरा के आगे स्माइल करके पूरी एनर्जी से आपको पढ़ा रहा है, है ना, और वो आपसे बदले में कुछ नहीं मांग रहा, वो आपको नहीं बोल रहा आप पढ़ो मत पढ़ो, वो बस पढ़ा रहा है। तो अच्छी बात है, आपको रियलाइज हो गया, very good, I am so proud of you, but आगे से ऐसा कभी मत करना, ठीक है, क्योंकि आपके एक, एक एक्शन से ना पूरी टाइम किसी का दिल दुखी रह सकता है। सो अगर आप किसी को स्माइल नहीं करा सकते तो उसको बुरा भी मत फील कराओ।
चलो next, how to tackle poetic devices. बेटा पोएटिक डिवाइसेस पे पूरा लेक्चर दे रखा है, उसे टैकल क्या करना है उसे समझ के जाओ। पूरा लेक्चर एक पोएटिक डिवाइसेस पे है, हर पोम की पोएटिक डिवाइसेस समझा रखी हैं। उसके बाद भी अगर किसी पोएटिक डिवाइसेस में दिक्कत है तो कमेंट करो। टैकल वर्ड तो आना ही नहीं चाहिए। Next, why was Fowler disappointed on seeing Ausable? तो फॉलर ऑसिबल को देखते ही डिसअपॉइंटेड क्यों हो गया या उसके साथ रहने के बाद एकदम निराश क्यों हो गया, ये आपको बताना है, ठीक है, ये आपको बताना है। सो, आप बोलोगे Fowler was disappointed on seeing Ausable who was unlike other secret agent. बाकी सीक्रेट एजेंट्स की तरह नहीं था, फैट था, स्लोपी था, है ना, हैवी अमेरिकन एक्सेंट था, फ्लैशी नहीं था, रोमांटिक नहीं था लाइक अदर एजेंट्स। कुछ भी जैसा उसने मूवीज में या बुक्स में पढ़ा था ऐसा नहीं हो रहा था, and that's the reason he was disappointed. Max कौन था and how did Ausable got rid of him? तो मैक्स कौन था आपको ये बताना है, और ऑसिबल ने अपना पीछा मैक्स से कैसे छुटवाया आपको ये बताना है। सो, सबसे पहले आप बोलोगे भाई मैक्स भी एक सीक्रेट एजेंट था जो कि सीक्रेट पेपर्स के लिए आया था on missile. Ausable outwitted him by making a false story. बहुत छोटा सा चैप्टर है तो एक ही बात को आपसे घुमा फिरा के पूछेंगे, ठीक है, एक ही बात है, एक ही चीज लिखनी है घुमा फिरा के। तो आप ये लाइन याद कर लो कि Ausable outwitted him by making a false story, एक झूठी स्टोरी बनाई that police might have come to provide him security, कि शायद पुलिस आई है उसे सिक्योरिटी देने के लिए for the important paper, and उसने बालकनी की भी रिलेटेड एक स्टोरी बनाई। Max tried to escape through it and died. Max ने ट्राई किया कि भाई बालकनी से जंप कर लेता हूं, और इसी ट्राई ट्राई के चक्कर में बच्चों वो मर गया, ठीक है। Next, why did Max jump out of the window of Ausable room? Why did he scream loudly? तो बोला है कि भाई उसने जंप क्यों करा और तेज की आवाज क्यों आई। सो, आप बोलोगे सबसे पहले Max was frightened of police. एक तो वो पुलिस के नाम से डर गया, ठक ठक हो रही थी, कांस्टेंट नॉकिंग हो रही थी, उससे वो डर गया, right. Beside he was convinced about the balcony, और दूसरा कांस्टेंट लगातार ऑसिबल बालकनी की बात कर रहा था और वो कहीं ना कहीं कन्विंस हो गया था कि विंडो के नीचे बालकनी है। सो, पुलिस से बचने के चक्कर में ही jumped out of the window, बिना देखे उसने विंडो से जंप कर लिया। As there was no balcony, अब आपको पता है, ऑसिबल को पता है, फॉलर को पता है, मुझे पता है, कोई बालकनी नहीं थी। So as there was no balcony he fell down. अब वो सीधा टॉप फ्लोर से जंप करेगा तो नीचे गिरेगा, and that is the reason he scream loudly, क्योंकि वो मर गया।
Next, how did Max try to escape, what happened to him? Max ने कैसे ट्राई किया एस्केप करने का एंड क्या हुआ उसके साथ? सो, आप बोलोगे Max wanted to hide himself on the balcony. Again देख लो, सेम बात है, घुमा के बस आपको बताना है कि मैक्स ने बालकनी पे छुपना चाहा। He put his leg over the window and jumped on to the balcony. उसने सोचा विंडो के नीचे बालकनी है, फटाफट से कूद जाऊँगा। जैसी पैर निकाला, कूदा, कोई बालकनी थी ही नहीं। He screamed loudly and died because in reality there was no balcony. ठीक है, next, what was Fowler's perception about a secret agent? तो जो फाउलर है उसका क्या नजरिया था, उसका क्या परसेप्शन था एक सीक्रेट एजेंट को लेकर, ये आपको बताना है। सो, आप बोलोगे उसका बहुत ही रोमांटिक परसेप्शन था, उसे लगता था सीक्रेट एजेंट टॉल होने चाहिए, जैसे हमने मूवीज में देखा है, जैसे हमने नॉवेल्स में पढ़ा है कि टॉल होगा, हैंडसम होगा, डेंजरस सिचुएशन से डील कर रहा होगा, उसकी लाइफ में पूरा थ्रिल होगा, एक्शन होगा, है ना, उसके आसपास मिस्टीरियस ब्यूटीफुल लड़कियाँ होंगी जो कि उसे आकर चिट्स में मैसेजेस दे रही होंगी। सो, ये सारा उसका पूरा का पूरा परसेप्शन था। Next is the balcony plays a significant role in the story Midnight Visitor. How? Balcony ने कैसे एक इंपॉर्टेंट रोल निभाया ये बताओ, या फिर सेम क्वेश्चन दे सकते हैं, how did the role of balcony become significant in the story Midnight Visitor, कैसे भी करके आपको दे सकते हैं। सो सेम चीज लिखनी है कि भाई सिग्निफिकेंस बहुत क्लियर है, क्योंकि actually there is no balcony, कोई बालकनी है ही नहीं, पूरी कहानी में बालकनी बालकनी हो रहा है, बट इन रियलिटी कोई बालकनी है ही नहीं। It is just a clever strategy used by Ausable to outwit Max. ये केवल एक स्ट्रैटेजी है जो कि ऑसिबल ने यूज करी है क्या करने के लिए, to outwit Max. Ausable created the balcony which did not exist, ताकि मैक्स उसके जाल में फंस जाए। Max thought balcony as a means to escape from the police. Guys एक बार यस मैम मिल सकता है अगर आपको समझ में आया इतना, जल्दी जल्दी। हाँ जी चलिए, next is presence of mind and intelligence is more powerful than a gun. कि अगर आप में दिमाग है, इंटेलिजेंस है, वो ज्यादा पावरफुल है गन से। मैक्स के पास गन थी, क्या हुआ, मर गया। ऑसिबल के पास दिमाग था, क्या हुआ, उसने उसे मार दिया। तो यही हमें पूरा का पूरा एक्सप्लेन करना है। इसे आप लोग एक बार रीड कर लेना। अभी तक मैंने जितना समझाया है वही सारी चीजें इसमें मैंने बार बार लिखी हुई हैं। एक बार रीड कर लोगे तो एक फेयर आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से हमें पेपर में लिख कर आना है। ठीक है, समझ में आया? Ma'am you look like Janhvi Kapoor, पता नहीं यार, शायद नहीं, काफी सुंदर है वो।
चलो तो ये लास्ट चैप्टर है, यही चेक कर रही थी मैं। सो, ये हमारा लास्ट चैप्टर है डेनबी वाला क्वेश्चन ऑफ ट्रस्ट। इसके बाद हम क्लास को एंड करेंगे और ये पीपीटी मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगी, तो जितने भी बच्चों ने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करा है वो प्लीज टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, ठीक है। This is the last chapter. So Denby was a good and respectable person but not honest. If yes why? अब डेनबी अच्छा आदमी है बट ऑनेस्ट नहीं है, यार बात तो सही है, राइट right? क्योंकि उसे एक्सपेंसिव बुक्स पसंद है। So he stole one year. अब वो चोरी करता है, चोरी करता है तो ऑनेस्ट कैसे हुआ? He was not aggressive, aggressive नहीं है वो, किसी को मारता धमकाता नहीं है, बल्कि सबमिसिव है, खुद दब जाता है। जैसे कि हमने देखा in the case of lady thief, है ना, वो जो लेडी इन रेड थी उसके आगे बेचारा खुद ही दब गया। ओके, नेक्स्ट, डेनबी की हॉबी क्या है और वो इस हॉबी को पूरा कैसे करता है? तो आप बोलोगे he was not an ordinary thief, रोजमर्रा वाला चोर नहीं है वो, हरि सिंह जैसा नहीं है। He loved rare and expensive books, ठीक है, उसे रेयर और एक्सपेंसिव महंगी बुक्स का बहुत शौक है। तो वो हर साल क्या करता है, एक सेफ को चोरी करता है। He robbed a safe every year and एक सीक्रेट एजेंट के द्वारा वो बुक्स को मंगवाता है। Each year he plan carefully just what he would do. हर साल वो प्लानिंग करता है कि भाई इस साल मैं यहाँ चोरी करूंगा, इसके ये मैप्स है, ऐसे करना है वैसे करना है, तो हर चीज को वो प्रॉपरली प्लान करके फिर एग्जीक्यूट करता है। Next, how did Denby prepare for the robbery at Shotover Grange? बहुत सारे बच्चे के टाइम को लेके कंफ्यूज है बेटा, मैंने कम्युनिटी पोस्ट भी डाला था कि केवल कल हमारी क्लास रात में नौ बजे हुई थी, वरना हमारी क्लास साढ़े सात बजे ही होगी, ठीक है। तो रोजाना क्लास सेवन थर्टी पी एम पर ही होगी, संडे को छोड़ के, संडे को क्योंकि क्लास हमारी सुबह होती है, ठीक है। ओके, सो भाई डेनबी ने कैसे प्रिपेयर करा चोरी का? सो आप बोलोगे he studied the complete situation of the house, पूरा उसने पढ़ा कि इलेक्ट्रिक वायरिंग कहाँ से है, पार्ट्स, गार्डन्स, हर चीज के बारे में पढ़ा, फैमिली के बारे में इंफॉर्मेशन ली, है ना, सर्वेंट्स के बारे में इंफॉर्मेशन ली। एंड एक thing, he always kept his tools ready कि भाई जैसे ही मौका मिलेगा वैसे ही मैं चोरी कर लूंगा। Who robbed Shotover Grange? Actual में किसने चोरी करी? तो आप बोलोगे actually it was lady in red जिसने चोरी करी। पुलिस ने किसे अरेस्ट किया और क्यों? तो आप बोलोगे पुलिस अरेस्टेड डेनबी। क्यों? Because his fingerprints were found all over the room. भाई साहब ने एक्साइटमेंट में आके सारे ग्लव्स व्लव्स उतार के उनको दे दिए, है ना, पूरे के पूरे गहने, तो सारे फिंगरप्रिंट्स उनके मिल गए। Nobody believed him when he said that owner lady asked him to do. अब बाद में वो सबको बोल रहा है जो ओनर थी उसी ने बोला, बट नोबडी बिलीव्ड हिम क्योंकि एक्चुअल में वो ओनर थी ही नहीं। Next is Denby was interested in the books not in the painting. अब एक बार को जब वो चोरी कर रहा था उसको लगा यार मैं पेंटिंग्स रखना शुरू कर दूं, but then he was like नहीं नहीं बुक्स ही ठीक है। तो ऐसा क्यों हुआ? तो आप बोलोगे भाई क्योंकि उसका घर छोटा है, स्मॉल हाउस है, तो उसे लगा कि books were better in that small house, paintings के लिए वहां पर अप्रोप्रिएट जगह नहीं है। Horace sneezed, why did he do it? तो आप बोलोगे भाई डेलिबरेटली यानी कि जानबूझ के तो नहीं करा उसने, छींका जो था जानबूझ के नहीं करा, बल्कि उसे हे फीवर था, यानी कि एक सॉर्ट ऑफ एलर्जी थी उसको। So there was a big bowl of flowers, जैसी वो अंदर घुसा फ्लावर्स पड़े हुए थे ड्राइंग रूम में, जिसकी वजह से उसे छींक आ गई। ओके नेक्स्ट, अब आप बताओगे what went wrong when Denby robbed at Shotover Grange. जब डेनबी चोरी कर रहा था, सारी चीजें बढ़िया जा रही थी, तो आखिरकार गलती हुई कहां? तो आप बोलोगे भाई the lady in red came, एक औरत आई and announce that she was the owner, और उसने बोला कि वो उस घर की ओनर है। Now her appearance was such that he was fooled, वो लगी ऐसी रही थी भाई, इतनी कॉन्फिडेंट कि वो पागल बन गया। She asked him to open the safe. अब बातों बातों में उसने उससे तिजोरी भी खुलवा ली, गहने भी ले लिए, चली भी गई। And Horace left his fingerprints all over there and hence he was arrested. क्योंकि उसके फिंगरप्रिंट्स हमें हर जगह मिले एंड दैट्स द रीजन वो अरेस्ट हो गया। Next is describe the lady in red. जो लेडी इन रेड थी उसे डिस्क्राइब करो, तो उसका कोई नाम नहीं दे रखा कि वो कौन सी चोर थी, बस बोला उसे डिस्क्राइब करो। सो आप बोलोगे भाई यंग थी, बहुत ज्यादा स्मार्ट थी, ग्रेसफुल थी, रिसोर्सफुल थी, ये वर्ड्स याद कर लो, ठीक है। और उसने हॉरेस से बहुत अथॉरिटेटिव आवाज में बात करी थी जिससे कि लगे कि वही यहाँ की मालकिन है। बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट थी, ठीक है। एंड उसने केवल शॉर्ट ओवर ग्रेंज में चोरी नहीं करी, बट एक्चुअल में उसने डेनबी को भी कहीं ना कहीं लूट लिया। चलिए, why was Horace arrested when he had not stolen anything? तो ये मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया, एक बार आप लोग इसको रीड आउट कर लेना। And that's the end of footprints without feet. I hope कि अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा और आप ये क्वेश्चन आंसर्स कर लेते हो तो आपको कहीं ना कहीं 70% हेल्प मिल जाएगी और आपका जहाँ पर कम नंबर आने थे वहाँ थोड़े ज़्यादा ही आएंगे, ठीक है। So that's it for today guys. कल मैं आपसे मिलूंगी सेम टाइम 7:30 PM पर। आप बाकी बच्चों को भी इन्फॉर्म कर देना and I will see you guys tomorrow. So I hope आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी। Do let me know in the comment section and I will see you guys tomorrow. Bye bye, take care.